सो फाइनली स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। जैसे कि एग्जाम बहुत करीब है और मैंने सोचा कि क्यों ना एक बहुत ही कम समय में एक बहुत ही जबरदस्त वीडियो आपके सामने रखूं जो कि बहुत ही कम समय में आपकी biology की पूरी तैयारी हो सके। तो चलिए बिना देर किए हम लोग biology के पहले चैप्टर से लेकर के पूरे चैप्टर की हम लोग समाप्ति बहुत ही आसान भाषा में बहुत ही कम समय में मेन मेन जो टॉपिक है जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है उसी को हम लोग पढ़कर इस पूरे biology को समापन करते हैं। तो चलिए बिना देर किए हम लोग देखते हैं। जैसे कि आपके science के बुक के हिसाब से ये छठा लेसन है, लेकिन biology के हिसाब से ये पहला लेसन है, जिस पहले लेसन का नाम है jev prakram। बहुत ही जबरदस्त और इंपॉर्टेंट चैप्टर है और जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है ना, वही चीज को, वही टॉपिक को मैं आपको पढ़ाने के लिए कोशिश करूंगा। जैसे कि देख लीजिए jev prakram। तो सबसे पहले एक सवाल बनता है कि jev prakram क्या है। <clears throat> तो सबसे पहले एक सवाल बनता है कि jev prakram क्या है। तो चलिए हम लोग समझते हैं कि jev prakram क्या है। तो यहां पर देखिए मैं बहुत ही बारीकी से लिखा हूं, जीवन की वह सारी क्रियाएं, मतलब कि हम अपने लाइफ स्टाइल में बहुत सारी क्रियाकलाप करते हैं, सोना, उठना, बैठना, ठीक है ना, शादी विवाह करना, ठीक है ना, एक दूसरे की फीलिंग को समझना, एक दूसरे के प्रति दया दृष्टि रखना, ये अपने जीवन में बहुत सारी क्रियाएं करते हैं सुबह से लेकर के शाम तक। मतलब जब से आंखें हम खोलते हैं और शाम को, रात को जैसे ही हम लोग सोने के लिए जाते हैं, यानी आंखें जब तक खुली रहती है कुछ ना कुछ हम लोग अपनी क्रियाएं करते रहते हैं। तो वो सारी क्रियाएं जो मुख्य रूप से, अब उनमें से जो मुख्य रूप से, ठीक है ना, जिंदा रहने के लिए जरूरी है, मतलब कि हम सुबह से लेकर के बहुत सारे क्रियाकलाप को करते हैं अपने लाइफ स्टाइल में, अपने प्रैक्टिसिंग ऑफ लाइफ में बहुत सारे क्रियाकलाप को करते हैं। बट क्या आपको लगता है कि सारी क्रियाएं वो हमारे जिंदा रहने के लिए जरूरी है? नहीं, वो हमारे सारी क्रियाएं जो है ना वो जिंदा रहने के लिए जरूरी नहीं, लेकिन उनमें से कुछ ऐसे हैं क्रियाएं जो जिंदा रहने के लिए मुख्य रूप से जरूरी है। तो इसीलिए मैंने लिखा है जिंदा रहने के लिए और साथ ही अनुरक्षण का कार्य करता है, उसे jev prakram कहलाता है। मतलब इसको शॉर्टकट में हम कैसे कहेंगे, तो jev prakram क्या है, ये एक ऐसा क्रम है जो मुख्य रूप से हमारे जी-, जिंदा रहने के लिए, मतलब हम जीवन की बहुत सारी क्रियाएं करते हैं, लेकिन जिंदा रहने के लिए उन क्रियाओं में से मुख्य रूप से जो हमारे जीवन जिंदा रहने के लिए जो भूमिका निभाता है उसे हम लोग jev prakram कहते हैं, यानी लाइफ प्रोसेस कहते हैं। जैसे कि वो क्या है मुख्य तीन, तो देखिए श्वसन है, पोषण है और उत्सर्जन। क्या आपको पता है कि श्वसन के बिना हमारी जिंदगी जो है ना कि हमारी जो परिवरिश हो सकती है या हमारी जिन, हम जिंदा रह सकते हैं? नहीं रह सकते हैं। तो श्वसन बहुत जरूरी है। उसके बाद से पोषण, अगर श्वसन हो जाती है और पोषण नहीं होती फिर भी हम मर जाएंगे। उत्सर्जन, अच्छा मान लीजिए श्वसन पोषण हो ही जाए और उसका उत्सर्जन हो, जैसे मान लीजिए कि हम लोग खाते हैं और खाने के बाद हमारा जो डाइजेशन के थ्रू हमारा जो खाना का पूरा पचने की प्रक्रम संपन्न हो जाती है, तो क्या होता है एक समय के साथ उसका निष्कासन होता है जो वेस्ट मटेरियल होता है। तो अगर उसका उत-, मतलब उत्सर्जन नहीं हो, उसका निष्कासन नहीं हो, तो क्या आपको लगता है कि आप जीवित रह सकते हैं? नहीं। तो ये तीन चीजें हमें जिंदा रहने के लिए जरूरी है और यही तीन चीजें जो जिंदा रहने के लिए जरूरी है उसे jev prakram कहते हैं। चलिए बिना देर के अब हम लोग समझते हैं, ठीक है। तो ये तीनों चीजें हमें जिंदा रहने के लिए जरूरी है जो मुख्य रूप से हमारे जिंदा रहने के लिए और अनुरक्षण करने के लिए कार्य करता है। तो बताइए तो श्वसन क्या है? तो श्वसन के लिए भी हमने डेफिनेशन लिख दिया, हो सकता है कि आपके एग्जाम में दो नंबर के लिए ये क्वेश्चन पूछ दे। तो देखिए श्वसन किसे कहते हैं, तो वायुमंडल से ऑक्सीजन को ग्रहण करना। देखिए वायुमंडल में बहुत सारी गैसेज हैं। यहां से क्या कह रहा है कि वायुमंडल से ऑक्सीजन को ग्रहण करना तथा कोशिकीय आवश्यकता के अनुसार, यानी हमारे कोशिका को ऑक्सीजन की जरूरत होती है, तो कोशिकीय आवश्यकता के अनुसार खाद का विघटन यानी खाद का तोड़ना, ठीक है ना, तोड़कर उसका उपयोग ही श्वसन कहलाता है। समझ गए मेरी बात। अब आइए बात आती है कि फिर पोषण किसे कहते हैं। ये हमारे जिंदा रहने के लिए सेकंड इंपॉर्टेंट चीज है। पोषण किसे कहते हैं? तो जीवन संबंधी क्रियाओं को सुचारू रूप से चलाने हेतु पोषक तत्वों को ग्रहण कर उपयोग करना ही पोषण कहलाता है। या फिर इसको शॉर्टकट में जानते हैं कैसे भी कर सकते हैं, जैसे कि कह सकते हैं कि पोषण किसे कहते हैं, यानी खाने और पचाने के प्रक्रम को पोषण कहते हैं, ठीक है ना। System of having food and digestion by human effort that is called क्या चीज, न्यूट्रिशन कहते हैं, यानी पोषण कहते हैं। तो मतलब ये समझ ही गए। अब चलिए बात करते हैं कि पोषण, तो देखिए पोषण की दो विधियां हैं, एक होता है स्वपोषण और दूसरा होता है परपोषण। लेकिन मैंने स्वपोषण में उसी मतलब जीव जंतुओं को रखे हैं जो स्वपोषी कहलाते हैं। जैसे कि स्वपोषी इज कॉल्ड स्व, मत देखिए स्वपोषी मतलब यहां पर देखिएगा स्वपोषी किसे कहते हैं, जो अपना स्वयं का पालन पोषण कर ले, मतलब खुद ही भोजन बनाए और खुद ही अपना खान पान करके अपना वृद्धि और विकास कर ले, उसे स्वपोषी कहते हैं। जैसे कि इसका एक जीता जागता प्रमाण है हरे पेड़ पौधा, और जिसमें प्रकाश संश्लेषण होता है, यानी प्रकाश संश्लेषण एक प्रोसेस का नाम है जिस प्रोसेस के माध्यम से हरे पेड़ पौधे अपना भोजन बनाते हैं और अपना खुद का संश्लेषित कर अपना वृद्धि और विकास करते हैं, जिसे हम लोग प्रकाश संश्लेषण कहते हैं, ठीक है। तो ऐसे हरे पेड़ पौधे जो अपना प्रकाश संश्लेषण के थ्रू अपने भोजन का जो है ना बनाते हैं और बना करके अपने वृद्धि और विकास करते हैं, ऐसे हरे पेड़ पौधे को हम लोग स्वपोषी कहते हैं, ठीक है ना। और ऐसे पोषण की विधि को हम लोग स्वपोषण कहते हैं, ठीक है। ये बातें समझ में आ गई। और दूसरा जो है वो है परपोषण। तो परपोषण मतलब जो दूसरा कोई पोषे, समझ रहे हैं ना, दूसरा कोई पोषे, और ऐसे पोषण को हम लोग क्या कहते हैं, परपोषी। देखिए परपोषी में होता क्या ना कि ऐसा जीव जो दूसरे पर प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से आश्रित रह करके, ठीक है ना, अपने आप को पोषण मतलब क्या करे, मतलब अपना वृद्धि और विकास करे, अपना जीवन यापन जो है ना करे, तो ऐसे, ठीक है ना, पोषी को परपोषी कहते हैं। मतलब कि हरे पेड़ पौधा क्या था कि वो अपना भोजन स्वयं ही बना रहा था और स्वयं ही संश्लेषित कर अपना वृद्धि और विकास कर रहा था। लेकिन हम लोग क्या करते हैं ना, हम लोग हम लोग जितने भी मनुष्य हैं, ठीक है ना, या जितने भी और भी जीव जंतु हैं, जो दूसरे पर आश्रित रहते हैं, दूसरे पर निर्भर रहते हैं, डिपेंड रहते हैं, और रह करके वो क्या करते हैं ना, उसके बनाए हुए भोजन को, जैसे कि हम लोग क्या करते हैं ना, हम लोग स्वयं भोजन बना करके संश्लेषित नहीं करते हैं। जैसे कि धान हो गया, गेहूँ हो गया, तो गेहूँ को ले जाकर के भले ही हम मशीन के थ्रू हम लोग उसको पिसवाते हैं और उसके बाद से आटा निकाल करके उसे हम लोग रोटी बना करके खाते हैं, या धान को हम लोग चावल की प्राप्ति कर हमें उसे चावल दाल सब्जी वगैरह बना करके जो भी चीजें हैं, अन्न की उपज होती है, तो अन्न की जो उपज होती है ना, वो पेड़ पौधे पहले क्या करता है ना, अपना भोजन बना देता है, ठीक है ना, और अपना स्वयं बना करके संश्लेषित कर अपना वृद्धि और विकास करता है। लेकिन उन्हीं के बनाए हुए भोजन को हम लोग क्या करते हैं, यानी हम लोग रेडीमेड भोजन को हम लोग लेते हैं और फिर उसे बनाते हैं। तो हम लोग सोचते हैं क्या कि हम लोग हम लोग भी तो भोजन बनाकर करते हैं, हम लोग भी तो भोजन स्वयं बनाते हैं और स्वयं खाते हैं, लेकिन नहीं, there is nothing as such. ये आपकी भ्रम है और ये आपकी भूल है। हम लोग रेडीमेड यानी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से दूसरे पर आश्रित रहते हैं। पौधे भोजन बनाकर देगा तो हम लोग खाएंगे, ठीक है, तो हम लोग क्या हो गए, परपोषी हो गए, और ये पोषण की यही विधि हम लोग परपोषण कहलाता है। तो देखिए समस्त जंतु क्या हो जाएंगे, परपोषी कहलाएंगे, और इसमें प्रकाश संश्लेषण नहीं होता है। अब चलिए बहुत ही फास्ट लेकर के चल रहा हूं, एग्जाम बहुत करीब है, ठीक है ना, तो बिना देर किए हम लोग आगे समझते हैं। यहां देखिए परपोषण को भी हमने तीन हिस्सों में बांट दिया। पहला तो मृतजीवी पोषण और दूसरा परजीवी पोषण और तीसरा है प्राणी संपोषण। तो मृतजीवी पोषण क्या है? तो पोषण की वह विधि जिसमें जीव क्या करते हैं ना, सड़े गले पदार्थों से अपना भोजन की प्राप्ति करते हैं। नहीं समझा आपने? समझिए थोड़ा, मैं अगर फास्ट बोल रहा हूं ना तो यूट्यूब में एक ऐसा सिस्टम दिया हुआ है जो बिल्कुल स्लो कर सकते हैं आप, और करके आप हमारी बातों को बढ़िया से समझ सकते हैं और इस कंसेप्ट को समझ करके आप एग्जाम में जाकर के ऐसा ही आंसर लिख सकते हैं। देखिए मृत जीवी पोषण, देखिए परपोषण में यानी जो परपोषी होते हैं ना, परपोषी जो होते हैं जिसमें परपोषण की एक फैकल्टी है, जैसे कि परपोषी तो हमने समझा ही दिया, अब इसको मैं रिपीट नहीं करना चाहता हूं, अगर मतलब सुनना दोबारा चाहते हैं तो वीडियो को थोड़ा सा बैक करके फिर सुन लीजिए। देखिए परपोषी में जो परपोषण होता है ना, तो इस परपोषण के हमने तीन विधि यहां पर लिखे हैं, तीन विधि को मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। पहला यह है कि मृत जीवी पोषण, तो इसमें जो जीव जंतु होते हैं ना, इस कैटेगरी के अंदर जो जीव जंतु आते हैं ना, इनकी जो पोषण की प्राप्ति होती है, इनकी पोषण की प्राप्ति किसी सड़े गले पदार्थों से होती है, यानी जो चीजें मर गया, जो चीजें सड़ गया, ठीक है ना, तो वहां से इनकी पोषण मिलती है, ठीक है ना। जैसे कि कवक हो गए, बैक्टीरिया हो गए, या फिर कुछ प्रोटोजोआ भी हो सकते हैं। और इसको हम लोग क्या कहते हैं, अपघटक भी कहते हैं। अपघटक क्यों कहते हैं? कहीं ना कहीं से ये हमारे वातावरण को सफाई करने का भी काम कर रहे हैं। अच्छा मान लीजिए केला आपने खाया, केला के अंदर वाली मटेरियल तो आप निकाल कर खा गए, लेकिन जो केले के छिलके को आप फेंक देते हो, दो चार दिन बाद आप देखते हो कि केला का छिलका गायब है, तो क्या आपको लगता है कि मतलब वो कहाँ गया? तो आपके दिमाग में ये क्वेश्चन बैठता होगा कि आखिर वो केले के छिलके दो चार दिन के बाद कहाँ गायब हो गए। कहीं ना कहीं से ये बैक्टीरिया और कवक वगैरह ये सब जितने भी मृत जीवी पोषण के अंतर्गत जितने भी जीव जंतु आते हैं ना, वो कहीं ना कहीं से उस चीज को खा पचा के बराबर कर देते हैं और हमारे वातावरण की एक सफाईकर्ता के रूप में काम करते हैं। इसलिए हम इसे कह सकते हैं कि यह एक अपघटक भी है। लेकिन परजीवी पोषण की बात अगर करें तो परजीवी में भी कवक, जीवाणु और कुछ पौधे भी आ जाते हैं, जैसे कि अमरबेल, जो कहीं ना कहीं से मतलब यहाँ पर भी दूसरे कोई पोषने का मतलब समझिए तो सेंस में हम लोग इसका डिफिनेशन दे सकते हैं, जिस तरीके से ये परपोषी का हमने डिफिनेशन समझाया था उसी तरीके से। तो परजीवी में क्या होता है ना कि ऐसा जीव जो दूसरे जीव पर आश्रित रहते हैं, जैसे कि पौधे में ही ले लीजिए तो पौधा, हरे पेड़ पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं और स्वयं संश्लेषित कर अपना वृद्धि और विकास करते हैं। लेकिन अमरबेल एक ऐसा पौधा है ना जो हरा नहीं होता है, ठीक है ना, उसके जो पत्तियां की कलर होती है वो दूसरे कलर की होती है। चूंकि हरा होगा तो क्लोरोफिल होगा, और जब क्लोरोफिल होगी तो प्रकाश संश्लेषण की घटना होगी, और जब प्रकाश संश्लेषण की घटना होगी तो अपना भोजन स्वयं बना करके संश्लेषित अपना वृद्धि और विकास करेगा। लेकिन यहाँ पर अमरबेल के साथ ऐसी घटना नहीं होती, जबकि ये भी एक पौधा है। लेकिन ये अमरबेल, ये अमरबेल ये एक ऐसा पौधा है जो दूसरे पौधों पर आश्रित रहता है, यानी उसके पौध, ये जो पौधा होता है ना, ये दूसरे पौधे पर जाकर के एक छावनी की तरह छाप लेता है और उसके बनाए हुए भोजन को ये क्या करता है, अमरबेल उसको संश्लेषित करता है और अपना वृद्धि और विकास करता है। उस तरीके से कवक और जीवाणु भी होते हैं जो दूसरे जीव जंतु पर निर्भर रहते हैं। अच्छा देखिए, भैंस वगैरह आप चरते हुए देखे होंगे, घास के मैदान में जब भैंस चरती है ना तो वहां पर क्या होता है ना कि देखिएगा बगुला जो होता है ना भैंस के पीठ पर बैठा रहता है। जानते हैं क्यों? उसमें जो परजीवी, जो कीट होते हैं ना छोटे छोटे, जो भैंस के चमड़े पर रहते हैं, जो उसके बालों में होते हैं, वो बगुला क्या करता है, उस कीट को खा जाता है। अब देखिए क्या होता है ना कि भैंस के, भैंस भी एक ऐसा जंतु है जिसके ऊपर एक कहीं ना कहीं से एक परजीवी माने एक कीट जो है ना उस पर बैठा हुआ है, जो उसको भी कहीं ना कहीं से उसके खून को, उसके ब्लड को सक कर रहा है, यानी चूस रही है, कहीं ना कहीं से उसको नुकसान पहुंचा रही है। तो वो भी क्या कर रही है, अस्थायी या अस्थायी रूप से उस पर निर्भर है कि भैंस के चमड़े के ऊपर या उसके बालों में रह करके और बढ़िया से अपना जो है ना अपना पोषण की प्राप्ति कर रहा, कर रही थी वो कीट। लेकिन हुआ ये कि बगुला गया और जा करके उस कीट को पकड़ करके खा गया। तो कहीं ना कहीं से एक जीव दूसरे जीव पर अस्थायी या अस्थायी से निर्भर है कि नहीं है। तो इसी जीव को जो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से या अस्थायी या अस्थायी रूप से एक दूसरे, एक जीव दूसरे जीव पर निर्भर रहते हैं, ऐसे जीव को हम लोग परजीवी कहते हैं और पोषण की यह विधि परजीवी पोषण कहलाती है। और कुछ और भी जैसे कई जंतु है, जैसे कि गोलकृमि, हुकवर्म, टेपवर्म इत्यादि, ये सब मलेरिया के परजीवी हैं। तो कहीं ना कहीं से ये मलेरिया के अंतर्गत आने वाले ये एक हैं जो कहीं ना कहीं से परजीवी के अंतर्गत रखते हैं और पोषण की यही विधि परजीवी पोषण कहलाती है। अब बात करते हैं प्राणी संपोषण। तो प्राणी संपोषण से ही डायरेक्ट आपको समझ में आ जानी चाहिए। प्राणी सम मतलब कि यानी प्राणी के समान भोजन करने की विधि को हम लोग प्राणी संपोषण कहते हैं। जैसे कि हम लोग जिस तरीके से भोजन करते हैं, और भी जीव जंतु हैं जो वो भी हम ही लोग की तरह भोजन करते हैं, तो ऐसे भोजन करने की विधि को प्राणी संपोषण कहते हैं, जैसे कि अमीबा, मेढक, मनुष्य इत्यादि ये सब। तो चलिए बिना देर के हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को भी देख लेते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा पौधों में पोषण। पौधों में पोषण प्रकाश संश्लेषण के द्वारा होता है। तो बात आती है कि प्रकाश संश्लेषण क्या है। तो प्रकाश संश्लेषण एक प्रोसेस का नाम है, जैसे कि मैंने थोड़ी देर पहले वीडियो में यही डिस्कस कर रहा था कि प्रकाश संश्लेषण जो होता है ना, जिसको इंग्लिश में कहते हैं फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण एक प्रोसेस का नाम है जिस प्रोसेस के माध्यम से पौधे अपना भोजन बनाते हैं और स्वयं संश्लेषित कर अपना वृद्धि और विकास करते हैं। जैसे कि वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड और जमीन से यानी पृथ्वी से एच टू ओ यानी मिनरल के रूप में एच टू ओ लेना, सनलाइट की उपस्थिति में और जो, अ, क्लोरोफिल की उपस्थिति में जो ये अपना भोजन बनाते हैं, तो भोजन बनाने की इस प्रोसेस को ही हम लोग फोटोसिंथेसिस कहते हैं। फिर से आप सुन लीजिए, प्रकाश संश्लेषण क्या है। वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड, सूर्य से सूर्य का प्रकाश और पृथ्वी से हम जल लेकर के, सॉरी हम नहीं मतलब पौधे, पौधे जल लेकर के अपना भोजन संपन्न करते हैं यानी बनाते हैं। भोजन बनाने की यह प्रक्रिया प्रकाश संश्लेषण कहलाती है। और भोजन जब बनाते हैं तो सबसे पहले ग्लूकोज के रूप में सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स यानी ग्लूकोज का अगर फार्मूला अगर आपसे पूछ दे तो आप बता सकते हैं सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, ये पहले प्रोड्यूस करते हैं। फिर साथ में इतना ही नहीं ऑक्सीजन भी देते हैं और फिर थोड़ी सी वाष्प के रूप में जल भी निर्माण करते हैं। तो ये रहा आपका फोटोसिंथेसिस का एक समीकरण के द्वारा मैंने आपको जो समझा दिया। अब यहाँ पर क्या है, फोटोसिंथेसिस जो होता है, जो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा पौधे अपना भोजन बनाते हैं और संश्लेषित कर अपना वृद्धि और विकास करते हैं। तो प्रकाश संश्लेषण कहाँ होता है, अगर आपसे पूछ दे एग्जाम में कि प्रकाश संश्लेषण का जो घटना है वो पौधों के किस भाग में होता है, तो आप बताएंगे उसका स्थान है पौधों के पत्तियों में। क्योंकि पत्तियों में क्या होता है ना कि पत्तियों में क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। पत्तियों में क्या पाया जाता है, क्लोरोप्लास्ट। और क्लोरोप्लास्ट में ही क्या होता है, क्लोरोफिल होता है, जिसको हरा रंग वर्णक कहते हैं, यानी कि इन्हीं कारण से पत्तियां हरा होती है, तो क्लोरोफिल होता है, ठीक है ना। और पत्तियों का जो प्रकाश संश्लेषी अंग होता है, जो पत्तियों का जो प्रकाश संश्लेषी अंग तथा हरित लवकों का प्रकाश संश्लेषी अंग कहते हैं। नहीं समझा, फिर से समझिए। पत्तियों को जो है ना, पत्तियों को प्रकाश संश्लेषी अंग, यानी इन पूरे पत्तियों को हम लोग क्या कहते हैं, प्रकाश संश्लेषी अंग कहते हैं। यानी पौधों के किस भाग को प्रकाश संश्लेषी अंग कहते हैं, तो आप कहेंगे पूरे पत्तियों को, जहां पर फोटोसिंथेसिस की घटना होती है। यानी पौधों के जिस भाग में प्रकाश संश्लेषण की घटना होती है, यानी पत्तियों को ही हम प्रकाश संश्लेषी अंग कहते हैं। और हरित लवकों को, हरित लवकों यानी क्लोरोफिल को, ठीक है ना, हरित लवकों को हम क्या कहते हैं, प्रकाश संश्लेषी अंगक कहते हैं, ठीक है ना। तो प्रकाश संश्लेषी अंग और अंगक में आप अंतर समझ गए। अब यहां पर देख लीजिए कि जैसे कि अगर आपसे पूछ दे एग्जाम में कि पौधों में पोषण कर, सॉरी, पौधों में जो पोषण होता है वो किसके द्वारा होता है, तो आप बता सकते हैं कि पौधों में पोषण प्रकाश संश्लेषण के द्वारा होता है। फिर अगर आपसे पूछ दे कि प्रकाश संश्लेषण किसे कहते हैं, तो आप बता सकते हैं प्रकाश संश्लेषण एक प्रोसेस का नाम है, एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा पौधे अपना भोजन बनाते हैं और स्वयं संश्लेषित कर अपना वृद्धि और विकास करते हैं, ठीक है ना। इसे हम लोग प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। और फिर पूछ दे कि प्रकाश संश्लेषण का स्थान पौधों के किस भाग में होता है, तो आप बताएंगे कि प्रकाश संश्लेषण का स्थान पौधों के पत्तियों में होता है, ठीक है। तो यहां तक आप समझ गए। अब अगला जो टॉपिक है वो है कि अमीबा, जो कि बहुत ही सिंपल संरचना के जीव हैं और इसे एक कोशिकीय जीव के नाम से भी हम लोग जानते हैं। देखिए जो जटिल संरचना के जीव होते हैं ना, उनमें जटिल तरीके से जो भोजन का पाचन हो, सॉरी, भोजन का पाचन होता है, ठीक है ना। लेकिन जो सामान्य संरचना के जीव होते हैं ना, उनमें जो भोजन का पाचन होता है ना, वो बहुत ही सामान्य तरीके से होता है। उनमें बहुत ज्यादा झोल झाल नहीं रहता है, बहुत ज्यादा जो है ना, आ, मतलब दिक्कतें नहीं आती है, बहुत ज्यादा समस्याएं नहीं देखने को मिलता है। लेकिन जो जटिल संरचना के, जैसे कि हम लोग हैं, हम लोग क्या करते हैं ना कि हम लोग जब हम लोग के अंदर, हम लोग के शरीर में जो भोजन का पाचन होता है ना, उनमें बहुत सारी प्रोसेस है और उन बहुत सारी प्रोसेस को जो है ना गुजरते हुए भोजन का जो है ना पाचन होता है। लेकिन अमीबा एक कोशिकीय जीव है, बहुत ही सामान्य संरचना के जीव है, ठीक है ना, इसलिए इसमें सामान्य तरीके से भोजन का पाचन होता है। अमीबा में जो पोषण होता है ना, वो तीन चरणों में संपन्न होता है। जैसे कि पहले अंतर्ग्रहण हो जाएगा, यानी पहले भोजन को ले लेगा, फिर पाचन होगा और फिर बहिष्करण हो जाएगा। देखिए बहुत आसान है। देखिए ये अमीबा है, ठीक है ना, जिनका आकार मतलब एक तरीके से नहीं रह सकता, अस्थायी नहीं रह सकता, इनका आकार बदलते रहता है और जैसे ही बड़ा होते हैं दो हिस्सों में टूट जाते हैं। इसमें जो है ना ये एक कोशिकीय जीव है और कहीं ना कहीं से इसमें असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। तो यहाँ पर देखिए बीच वाला केंद्रक हो गया और ये वाला जो हिस्सा है, मतलब इसका कोई भी हिस्सा ये ले लीजिए, ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा है जो भी, ठीक है ना, थोड़ा सा फोल्ड वाला है हिस्सा, इसको हम लोग ये कहते हैं इसको कुटपाद। जैसे हम लोग अपने मुंह को मुख गुहिका कहते हैं, उस तरीके से अमीबा का ये जो सिंपल संरचना के जो जीव है ना, इनका जो ये फोल्ड यानी मुड़ा हुआ जो संरचना है, इसको हम लोग कुटपाद कहते हैं। इसको हम लोग अपन भाषा में मुंह कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? मुंह कह सकते हैं। लेकिन जब इनको अपना भोजन की प्राप्ति करना होता है ना, तो अपने कुटपाद को खोलते हैं, मतलब अपनी संरचना को ऐसे बनाते हैं कि वो जो है ना खाद बड़ा ही आसानी से इसमें कैप्चर हो जाए। मतलब यहाँ पर जो खाद है ना, इसको कैप्चर कर लेते हैं, अपने मुंह को खोल करके इस खाद कण को क्या कर लेते हैं, कैप्चर कर लेते हैं। और दूसरी दफा में तो देखिए कैप्चर करने की यानी अपने कुटपाद के माध्यम से खाद कणों को पकड़ने की क्रिया अंतर्ग्रहण कहलाती है। और जैसे ही इसके अंदर चला गया, यानी अमीबा के अंदर जैसे ही चला गया, तो इस जिस जगह पर जाकर के खाद रुक जाता है उसको भोजन रसदानी कहते हैं, जिसे फूड वैक्यूल कहते हैं इंग्लिश में। और यहाँ पर बड़े ही आसानी से इस खाद्य कण से ये अपना जो है ना पोषक को सक कर लेते हैं, चूस लेते हैं और फिर जो वेस्ट मटेरियल के रूप में बच जाता है उसको फिर उसी कूटपाद के माध्यम से, उसी मुंह के माध्यम से, ठीक है ना, वो अपना मुंह खोलते हैं और उसका बहिष्करण कर देते हैं। तो देख लिया ना कि अमीबा में जो पोषण होता है, अमीबा में जो भोजन का पाचन होता है कितना सिंपल तरीके से होता है, बहुत ही आसान है। पहली दफा में अंतर्ग्रहण किया, दूसरी दफा में पाचन किया और तीसरी दफा में निकाल के बाहर कर दिया, यानी बहिष्करण कर दिया। लेकिन हम लोगों में देखिए क्या है, हम लोगों में खाने के लिए मुंह अलग है और निकालने के लिए यानी अपने वेस्ट मटेरियल को निकालने के लिए अंग अलग है। लेकिन यहां पर क्या है कि यहां पर जिस मुंह से, जिस कूटपाद से भोजन का ग्रहण कर रहा है उसी कूटपाद और उसी मुंह से भोजन का बहिष्करण भी कर रहा है। यानी कि ये बहुत ही सिंपल संरचना के जीव है, लेकिन हम लोग हैं जटिल संरचना के, तो हम लोगों में बहुत ज्यादा तामझाम है। तो ये रहा अमीबा में पोषण का विधि, जो कि बहुत ही आसान है। आपको एग्जाम में अगर ये पूछ लेता है तो आप बहुत ही आसान तरीके से इसी तरीके से समझा दीजिएगा और लिख लीजिएगा और ये संरचना बना करके दिखा दीजिएगा। तो I hope कि यहां तक आपको समझ में आ गया। अब चलिए नेक्स्ट टॉपिक को देख लेते हैं। तो चलिए बिना देर के हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को भी समझ लेते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हमारा है मनुष्य में पोषण। मतलब पोषण जो है ना मनुष्य में भी जो होता है वो बहुत ही जटिल तरीके से होता है। जैसे इसमें आहार नाल के द्वारा जो हमारा पोषण होता है, इसमें आहार नाल में विशेष अंग पाए जाते हैं, जिस विशेष अंग के माध्यम से भोजन का जो है ना एक जगह से दूसरे जगह जाना होता है और फिर उसके बाद से वो बहुत ही अच्छे ढंग से पचता है। ठीक है, यहाँ देखिए आहार नाल में ये सारे अंग हैं। ठीक है ना, आहार नाल में एक ऐसा नाल जिसमें आहार का जो है ना प्रवेश होता है और वो आहार उसी नाल के माध्यम से जाता है जिसे हम लोग आहार नाल कहते हैं। ठीक है ना, और उसमें आहार नाल के साथ मतलब उस नाल में जो आहार जाता है उस नाल में बहुत सारे पाचक एंजाइम भी, यानी जो पचाने के लिए कुछ एंजाइम जो रस के रूप में निकलते हैं वो भी उसमें शामिल होते हैं, तब जाकर के भोजन जो है ना अच्छे तरीके से पच जाता है। आहार नाल की बात करें तो यह एक कुंडलित रचना होती है। ठीक है ना, मतलब बिल्कुल जो है ना क्वाइल आकार की होती है, क्वाइल्ड स्ट्रक्चर की होती है। ठीक है ना, जिसकी लंबाई आठ से दस मीटर तक लगभग होती है। ठीक है ना, आठ मीटर, आठ से दस मीटर तक होती है। बात करते हैं कि आहार नाल में कौन कौन से अंग शामिल होते हैं। तो देखिए मुख गुहा होते हैं, ग्रासनली होते हैं, आमाशय होते हैं, छोटी आंत होती है, बड़ी आंत होती है, मलद्वार होते हैं और गुदा द्वार होते हैं। मतलब इतने सारे अंग हैं जो आहार नाल में शामिल होते हैं। मतलब आहार नाल के ये सारे अंग है जिस अंग के माध्यम से आहार जो है ना एक दूसरे से होते हुए बाहर निकलता है। मतलब कि आहार जो है ना जिस नाल के माध्यम से एक जगह से दूसरे जगह, दूसरे से तीसरे जगह होते हुए बाहर निकलता है, ऐसे नाल को आहार नाल कहते हैं। ठीक है ना, यानी या ऐसे भी हम लोग कह सकते हैं कि ऐसा नाल जिसके माध्यम से आहार का जो है ना आना जाना होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, आहार नाल कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर बात करते हैं, एकदम बिल्कुल आराम से समझना है, बहुत ही मतलब सेंसिटिव टॉपिक है जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए सबसे पहले जो आहार होता है ना, जो हम लोग भोजन, आहार मतलब भोजन, जब हम लोग भोजन करते हैं ना तो हम लोग सबसे पहले भोजन को अपने मुख गुहिका के अंदर डालते हैं, अपने मुंह के अंदर डालते हैं। तो सबसे पहले मुख गुहा के अंदर डालते हैं ना, तो उसमें हमें उस मुख गुहा में हमने क्या क्या स्टडी करना होता है, मैं एक्सटर्नल बातें समझा रहा हूं, ऐसा नहीं कि जल्दी जल्दी मैं कुछ भी कह करके निकल जाऊं, नहीं, आप इत्मीनान से समझिए, थोड़ा सा ये समय लगेगा लेकिन कंसेप्ट अच्छा मैं दे रहा हूं। सबसे पहले मुख गुहा में भोजन जाता है तो मुख गुहा के अंदर बत्तीस दांत होते हैं। कितने? बत्तीस दांत, मतलब एक युवा का बत्तीस दांत होता है, मैं बच्चों की बात नहीं बोल रहा हूं, ठीक है ना, एक युवा जिसकी बत्तीस दांत होते हैं। अब बत्तीस दांत जो होता है ना, जो दांत, उस दांत का अगर एक एग्जांपल ले लूं, जैसे एक दांत अगर ले लूं, ठीक है ना, तो एक दांत की संरचना ऐसे बनाए, बना सकते हैं। और एक दांत का सिर्फ अगर हम कंसेप्ट देना चाहें तो मैं बता सकता हूं, जो दांत होता है ना वो बहुत ही जटिल हड्डी का बना होता है, जिसकी ऊपरी परत एक इनेमल जो है ना एक इनेमल जो होता है ना हड्डी, जिसकी संरचना से इसको पूरी तरीके से ढका हुआ रहता है, ठीक है ना। ये इनेमल जो होता है ना, ये इनेमल ये बहुत ही मजबूत किस्म के हड्डी होते हैं जो दांतों को सुरक्षा प्रदान करते हैं। इसके सबसे ऊपरी भाग को हम लोग शीरा कहते हैं, ठीक है ना, क्या कहते हैं, शीरा कहते हैं। और इसके बीच वाले भाग को हम लोग ग्रीवा कहते हैं या फिर गर्दन कहते हैं, ठीक है ना, यहां समझिएगा बारीकी से। और इसको सबसे नीचे वाले भाग को जड़ कहते हैं, ठीक है। अच्छा, यहां पर एक पल्प कैविटी होता है, मतलब बहुत ही गुदादार मतलब संरचना होती है, जहां से मतलब हम हो या फिर बच्चे हों कोई भी, जब हम लोग क्या होता है ना कि जैसे कि हम लोग दूध या दूध से बनी हुई जो भी प्रोडक्ट हम लोग खाते हैं ना, तो इसमें आकर के ट्रैप हो जाता है, मतलब फंस जाता है। जब फंस जाता है ना तो इसमें बैक्टीरिया का प्रजनन होना शुरू हो जाता है और उसके बाद से दंत अस्थि क्षय होने लगता है, मतलब बोले तो दंत क्षय होने लगता है। दंत क्षय होने का कारण यही होता है कि इस पल्प कैविटी के अंदर हम दूध या दूध से बने हुए जो भी प्रोडक्ट खाते हैं इसमें जाकर के जमा हो जाते हैं और इसमें बैक्टीरिया का प्रजनन होना लगातार शुरू हो जाती है और ये पूरी तरीके से खोखला कर देता है, जिससे हमें दंत अस्थि क्षय हो जाती है और हमें दंत क्षय प्रॉब्लम हो जाती है। तो चलिए ये एक कंसेप्ट आपने समझ लिया। अब मैं इसको हटाता हूं, मतलब इस चीज को अब कैंसिल कीजिए। अब दांत के चार प्रकार को समझते हैं, ठीक है ना। देखिए दांत के जो चार प्रकार होते हैं ना, वो पहला होता है कृंतक। कृंतक यानी कि जो आगे वाला हिस्सा होता है, कृंतक जो होता है ना वो काटने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। फिर उसके बाद से एक जो है ना नुकीले आकार का, ठीक है ना, होता है जिसको हम लोग रदनक कहते हैं। इस नुकीले आकार जो रदनक होता है ना, इस रदनक से हम लोग किसी भी, ठीक है ना, जैसे मीट मांस मछली वगैरह खाते हैं लोग हम लोग, तो उसे चीरने फाड़ने का काम आता है, यानी कि ऐसा दांत जिसे चीरने फाड़ने का काम है उसे रदनक कहते हैं। उसके बाद से होता है अग्रचर्वणक, ठीक है ना। अग्रचर्वणक से क्या होता है, हम लोग किसी भी चीज को जब खाते हैं ना तो उसको पीसना शुरू कर देते हैं, मतलब थूरना शुरू कर देते हैं। तो जब एक बहुत ही बड़ा मतलब जो ठोस पदार्थ को हम लोग अपने मुंह के अंदर लेने के बाद उसको थूर थूर कर छोटा कर देते हैं तो अग्रचर्वणक की सहायता से करते हैं। लेकिन और भी महीन यानी पूरी तरीके से पेस्टी बनाने के लिए हम चर्वणक के पास भेज देते हैं, जो पूरी तरीके से पेस्टी बन जाता है। लेकिन इतना ही तक ये समाप्त नहीं होगा, आगे बढ़िए। उसमें मांसल संरचना की जीभ होती है जो कहीं ना कहीं से उस मांसल संरचना की जो जीभ है ना, भोजन को जो हम लोग मुख गुहिका के अंदर रखते हैं तो दांत तो उसे थूर कर या उसे तोड़ करके छोटे छोटे करने में तो सहायक होता ही है, साथ ही मांसल संरचना का जो जीभ होता है वो भी उलट फेट करने में सहायक होता है। अब देखिए मांसल संरचना के बारे में अगर बात करें तो मांसल संरचना का जो जीभ होता है ना, इसमें भी कुछ स्वाद कलियां होती है। जैसे सबसे आगे वाला हिस्सा होता है ना, इसको इसे हमें मीठा का आभास होता है और इसके ठीक ऊपर ही थोड़ा सा मतलब अगर डॉट डॉट में जो दिखाने की कोशिश की, यहाँ से नमकीन का आभास होता है। फिर उसके बाद से ये जो जीभ का साइड वाला हिस्सा होता है ना, ये खट्टा का आभास होता है और सबसे लास्ट में जो हलक होता है जहां पर टॉन्सिल होता है, वहां पर सबसे लास्ट वाले हिस्सा जो होता है ना, वहां से कड़वा का आभास होता है। तो ये है मांसल संरचना का जीभ। जो मांसल संरचना का जीभ हम इसे इसलिए कहते हैं क्योंकि वो घूमने और पूरा मूव करने के लिए फ्री रहता है, इसलिए मांसल संरचना का जीभ बना होता है जो घूमने के लिए बहुत ही आसान होता है। और इसमें कुछ स्वाद के लिए जो है हमने आपको समझा दिया। अब देखिए होता क्या, जब मुख गुहा के अंदर जब हम लोग भोजन को रखते हैं ना, तो इस मुख गुहा में, ठीक है ना, मुख में पाचक रस का भी निर्माण होता है जो पचाने के लिए। अच्छा पाचक रस किसे कहते हैं? जो पचाने, ऐसा रस जो पचाने के लिए, ठीक है ना, बना हो, ठीक है ना, तो पाचक रस कहते हैं। अब पाचक रस देखिए इस मुंह के अंदर ना लार निकलता है, लिक्विड के फॉर्म में लार निकलता है। वो लार तीन जोड़े में निकलती है, पैरोटिड, सबमैंडिबुलर और सबलिंगुअल। जैसे कि इसको समझ, समझने के लिए आसान भाषा में समझ सकते हैं, लाइसोजाइम, टाइलिन और म्यूकस। अच्छा देखिए ये तीनों मिलकर के जानते हैं क्या करते हैं, जो भोजन के साथ अगर थोड़ा बहुत अगर बेकार की चीजें, जैसे कि कुछ मतलब भोजन के साथ अगर कुछ जैसे बैक्टीरिया या कुछ भी इन्फेक्शन करने वाली चीजें अगर हम लोग खा लेते हैं जिससे हम लोग इन्फेक्टेड हो जाते हैं, ये जो है ना लार उसको मारने या फिर उसको पूरी तरीके से ध्वस्त करने का काम करता है। जैसे कि छोटे बच्चे का देखिएगा जो लार निकलता है ना, वो क्या करता है ना कि कुछ भी मुंह में लेकर के खा लेता है या कुछ भी डंडा वगैरह लेकर के मुंह में लगा लेता है। अब जरा सोचिए कि वो डंडा में क्या क्या लगा हुआ है, ठीक है ना, डस्ट वगैरह लगा हुआ है, लेकिन उस डस्ट से वो बच्चा चाहे तो इन्फेक्शन हो सकती थी, लेकिन सोचिए प्राकृतिक ने लार को बनाया है जो कहीं ना कहीं से ये तीन जोड़ी जो है ना लार ग्रंथियां जो होती है ना, वो कहीं ना कहीं से उस लकड़ी में मौजूद जो डस्ट होता है और उस डस्ट में मौजूद जो छोटे छोटे कीड़े होते हैं या बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने की जो खतरा होती है, उस चीज़ को वो लार जो है ना पूरी तरीके से ध्वस्त और खत्म कर देता है, ठीक है ना। तो इसे एक फायदा है और कहीं ना कहीं से ये लार भोजन को जो है ना पूरा पेस्टी बनाने में भी मदद करता है। लेकिन बात करते हैं कि जब भोजन मुख गुहिका में रहता है तो मुख गुहिका के आगे भी बढ़ता है क्या? तो बिल्कुल बढ़ता है। देखिए जब मुख गुहिका से आगे बढ़ता है, यानी मुख गुहिका से आगे बढ़ेगा तो ग्रासनली में आएगा। कहाँ आएगा? ग्रासनली में आएगा, ठीक है ना। ये है ग्रासनली, ग्रासनली में आएगा। अच्छा देखिए ग्रासनली में जैसे ही प्रवेश करता है तो जो लार होता है ना, वो लार वो कहीं ना कहीं से भोजन के साथ ग्रासनली में पहुंचता है, तो कहीं ना कहीं से इस ग्रासनली के अंदर, कहीं ना कहीं से इस ग्रासनली के अंदर क्रमाकुंचन की घटना होती है। देखिए मैं लिख दिया हूं बहुत ज्यादा, तो इसे घबराना नहीं है, बस कंसेप्ट को समझना है। ग्रासनली के अंदर क्रमाकुंचन की घटना होती है। अच्छा क्रमाकुंचन किसे कहते हैं? देखिए ये जो ग्रास नली है ना, ये जो मान लीजिए कि ग्रास नली है, तो भोजन जैसे ही इसमें जाएगा ना तो इसमें सिकुड़न और फैलन की घटना होगी। मतलब जैसे ही लार के साथ भोजन मतलब टूट करके और पेस्टी बन करके जैसे ही इस ग्रास नली में प्रवेश करता है ना, तो ये बिल्कुल जो है ना एकदम ये जो है ना पाइप की तरह होता है और बिल्कुल इस तरह पकड़ा रहता है, ठीक है ना, एक में एक चिपका हुआ रहता है। लेकिन जैसे ही भोजन जाता है ना तो ये फैलता है, फिर यहाँ से भोजन थोड़ा सा आगे बढ़ेगा, क्योंकि लार के साथ आ रहा है तो चिपचिपा बन करके ही जाएगा, तो जैसे ही आगे बढ़ता है ना फिर ये बंद हो जाता है और ये वाला जो होता है ना फिर यहाँ पर आकर के दूसरी जगह फूल जाता है। मतलब सिकुड़न, देखिए यहाँ पर सिकुड़ गया, फिर यहाँ पर फैल गया, यहाँ पर फिर सिकुड़ेगा, फिर फैलेगा, सिकुड़ेगा, फैलेगा, यानी इसी सिकुड़न और फैलन की घटना को हम लोग क्या कहते हैं? क्रमाकुंचन कहते हैं। मतलब <clears throat> भोजन क्या हुआ, क्रमाकुंचन की घटना को फेस करते हुए आगे बढ़ रहा है। अब क्रमाकुंचन की घटना जैसे ही हो जाती है, मतलब होना ये कहने का मतलब है कि ये हमारे हाथ में नहीं होता है, मतलब ये प्रकृति ने खुद ही ऐसा बनाया है कि जब भोजन जाता है ना, मतलब कि इसमें एक ऐसा मतलब घटना होती है जो सिकुड़न और फैलन होती है, जिसको हम लोग क्रमाकुंचन कहते हैं। अब उसके बाद से भोजन जो है ना आगे बढ़ती है, भोजन जब आगे बढ़ेगा तो अमाशय में जाएगा, जब अमाशय में जाएगा, यहाँ से अमाशय में जाएगा, देख लीजिए अमाशय में जाएगा भोजन, अमाशय में जब जाएगा तो अमाशय में भी क्या होता है ना कि अमाशय को मैं यहाँ दिखाने की कोशिश किया हूँ, अमाशय के भी तीन पार्ट होते हैं। जैसे कि इसको हम जी आकार में रखते हैं, अमाशय को जी आकार में रखते हैं, लेकिन देखिए ये इस तरीके से है कि नहीं है, तो जी आकार में है, तो इसको हम लोग पहले तो एक कंसेप्ट समझ लिए कि आमाशय का आकार जी आकार का होता है। लेकिन इसका जो आमाशय जो होता है ना, वो आमाशय में तो भोजन चला गया, लेकिन इसमें तीन पार्ट होते हैं। पहला पार्ट को हम लोग कार्डियक कहते हैं, जहां से एचसीएल का निर्माण होता है। अच्छा एचसीएल का निर्माण क्यों होगा जरा बताइए तो। एचसीएल का निर्माण इसलिए होगा क्योंकि भोजन के साथ आए जो बैक्टीरिया होती है, अच्छा मान लीजिए कि लार जो है ना, लार अब कैपेसिटी के अनुसार मान लीजिए कि थोड़ी बहुत इन्फेक्शन वाली चीजें अगर बच्चा खा लिया, या हम लोग भी अगर मान लीजिए कि ऐसा ही बिना हाथ धोए हम लोग खा लिए, उसके साथ छोटा छोटा मान लीजिए कि सपोज मान लीजिए कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने की थोड़ी सी खतरा है, जिसे हम लोग खाएं और लार उसे नहीं मार पाया। कभी तो ऐसा होता है कि हम लोग बहुत ज्यादा देर तक नहीं चबाते हैं भोजन को और डायरेक्ट निगल लेते हैं, तो सपोज मान लीजिए कि खा लिया और वो लार उतना ही देर में नहीं मार पाया, तो एचसीएल के पास जाता है और एचसीएल पहले ही दफा में होता है, यहाँ पर देखिए पहले ऊपरीगामी में ही होता है, यानी पहले ही ये पहला ही भाग कार्डियक होता है और इसी कार्डियक वाले हिस्सा में एचसीएल का निर्माण होता है, यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। ये एक ऐसा अम्ल है ना जिसको निकाल करके अगर आप चमड़े पर रखेंगे ना तो चमड़ा को जला सकता है। जरा सोचिए कि कितना खतरनाक एसिड होता है। अब ये क्या कर रहा है ना कि इंतजार करता है, अच्छा लार नहीं मार पाया ना तू वहां से ना बच गया, अब तू यहां आ। जैसे ही ग्रास नली से अमाशय में, अमाशय के सबसे ऊपरी भाग कार्डियक वाली पार्ट में पहुंचता है भोजन, और उसके साथ अगर बैक्टीरिया अगर पहुंचता है या कोई इफेक्ट करने वाली मतलब, बैक्टीरिया या फिर वायरस या कुछ भी, मतलब एनी भी, मतलब कोई भी परजीवी, मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म की कोई भी प्रजाति अगर भोजन के साथ पहुंच गया जो हमें इन्फेक्शन पहुंचाना चाहता है, वो हमें इन्फेक्टेड करना चाहता है, एचसीएल किसी भी परिस्थिति में छोड़ता नहीं है। एचसीएल यानी लार ना छोड़ दिया, लार उतना जल्दी में उस इन्फेक्शन को नहीं काट पाया, उस इन्फेक्शन को नहीं खत्म कर पाया, लेकिन जैसे ही ये आमाशय के ऊपरी भाग कार्डियक में भोजन पहुंचता है, यानी ग्रासनली से आमाशय में जैसे ही प्रवेश करता है, यहाँ पर एचसीएल का निर्माण हुआ रहता है और कहीं ना कहीं से ये एचसीएल भोजन के साथ आए बैक्टीरिया को पूरी तरीके से मार देता है और खत्म कर देता है, और इससे हम क्या करते हैं, बच जाते हैं और हम इस बैक्टीरिया से इन्फेक्ट नहीं हो पाते हैं, कहीं ना कहीं से हम लोग इन्फेक्टेड नहीं हो पाते हैं, ठीक है ना। तो कार्डियक में एचसीएल का निर्माण होता है जो भोजन के साथ आए बैक्टीरिया को नष्ट कर देता है। लेकिन जैसे ही ये दूसरी वाली हिस्सा में पहुंचता है तो भोजन यहाँ पर क्या होता है ना, यहाँ पर देखिए विलिनुमा लाइक संरचना, मतलब उंगलिकार संरचना होती है जहां पर भोजन आकर के होल्ड होता है यानी रुकता है। और उसके बाद से यहाँ पर तीसरा जो पार्ट होता है ना वो पाइलोरिक होता है, यानी पहला पार्ट हो गया कार्डियक, दूसरा हो गया फंडिक और तीसरा हो गया पाइलोरिक। पाइलोरिक भाग में जब भोजन जाता है, यहाँ पर देखिए भोजन कुछ देर तक होल्ड होता है, मतलब रुकता है, मतलब चार दो चार घंटा के लिए यहाँ पर भोजन रुकता है। फिर भोजन पूरी तरीके से टूट करके फूट करके पूरी तरीके से जो है ना आ, मतलब पूरी तरीके से पेस्टी बन करके, ठीक है ना, क्या होता है, भोजन एकदम गीला बन करके, ठीक है ना, ये पाइलोरिक में पहुंचता है। पाइलोरिक में जठर रस बोले तो रेनिन और पेप्सिन का निर्माण होता है। रेनिन क्या करता है, दूध से दही में बदलने का, अगर हम लोग दूध खाते हैं तो उसको दही में बदलने का काम करता है, दूध पर काम करता है, ठीक है ना। और पेप्सिन जो है ना प्रोटीन को पेप्टोन में बदलने का काम करता है। मतलब यही है आमाशय का कंसेप्ट। मतलब अगर इसको पूरा अच्छा तरीके से समझाने की कोशिश करेंगे तो डेढ़ दो घंटा का यही वीडियो हो जाएगा, लेकिन हमको तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एकदम क्रैश कोर्स की तरह, मतलब ध्यान में रखते हुए आपको बहुत कम समय में ज्यादा समझाना है। तो चलिए बिना बकवास के हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो ये हो गया आमाशय का पार्ट, जो भोजन यहाँ पर आता है और पूरी तरीके से टूट फूट कर और बिल्कुल पेस्टी अवस्था में बन जाता है। अच्छा एक बात तो यहाँ पर एक क्वेश्चन बनती है कि जब एचसीएल जो होता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, जब उसको निकाल करके चमड़े पर रख दो तो चमड़ा को जला सकता है, तो फिर ये आमाशय की दीवार को, आमाशय की जो चमड़ा है, जो थैलेनुमा संरचना है, इस चमड़े को क्यों नहीं जला पाता है, इस कोशिका को क्यों नहीं जला पाता है? रीजन इज दैट कि इस ये जो चमड़ा होता है ना, इस चमड़े के अंदर म्यूकोसा पाया जाता है, श्लेष्मा पाया जाता है, जो कहीं ना कहीं से एचसीएल के साथ अभिक्रिया करके उसको न्यूट्रलाइज कर देता है और कहीं ना कहीं से ये चमड़ा बहुत ही हिफाजत और बहुत ही सुरक्षित बच जाता है, समझ रहे हैं ना। और जो श्लेष्मा होता है ना, जो म्यूकोसा, वो क्षारीय प्रकृति का होता है। तो आप तो केमिस्ट्री में पढ़े ही होंगे या मैं बताया भी हूं कि जैसे कि जब भी कभी अम्ल और क्षार, यानी एक प्रबल अम्ल और एक प्रबल क्षार आपस में मिलता है ना, तो लवण तथा जल का, यानी वहां पर न्यूट्रलाइजेशन की मामला आ जाती है और वो लवण तथा जल बन जाता है। तो जब ये पूरी तरीके से अम्ल है और यहाँ पर ये श्लेष्मा है, तो जब जब अम्ल श्लेष्मा से टकराएगा और अभिक्रिया करेगा तब तब वहां पर न्यूट्रलाइजेशन की घटना होगी और वो चमड़ा पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो यहाँ तक हो गई है, आमाशय में भोजन पहुंच गया, यानी आमाशय में भोजन पहुंच गया। अब आमाशय के बाद जानते हैं क्या होता है, भोजन छोटी आंत में पहुंचता है। छोटी आंत की लंबाई की बात करें तो छह मीटर होता है और इसका आकार सी आकार का होता है। देखिए छह मीटर का होता है, सी आकार का होता है। छोटी आंत में जब भोजन पहुंचता है तो छोटी आंत का भी तीन पार्ट होते हैं, एक होता है ग्रहणी जिसमें भोजन को ग्रहण किया जाता है, और दूसरा जेजुनम और तीसरा है इलियम। देखिए भोजन का पूर्ण पाचन यहाँ पर छोटी आंत में हो जाता है, लेकिन जैसे ही भोजन का जो है ना छोटी आंत में, अच्छा देखिए छोटी आंत में विली लाइक स्ट्रक्चर भी होता है, उंगलीनुमा संरचना होती है, ठीक है, बिल्कुल घास की तरह अंदर अंदर निकला रहता है, जो भोजन धीरे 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 करके जाता है। अच्छा कोशिका के बारे में आप पढ़े होंगे कि कोशिका में जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है ना, वो एनर्जी को स्टोर करने का काम करता है, यानी कि छोटी आंत में ही भोजन से सारे पोषक तत्व जो एनर्जी के रूप में आता है, ठीक है ना, उससे सारे पोषक तत्वों की प्राप्ति हो जाती है छोटी आंत में ही, और छोटी आंत से ही दो नलिकाएं, ठीक है ना, बीच से दो नलिकाएं निकली हुई रहती है, जो एक पित्त पित्ताशय से जुड़ा रहता है और एक अग्नाशय से जुड़ा रहता है। और ये पित्त पित्ताशय से और अग्नाशय, अग्नाशय से यानी पेंक्रियाज से जुड़ करके, ठीक है ना, ये छोटी आंत में भी छोटी आंत रस जो है ना, छोटी आंत में भी आंत रस का निर्माण होता है। आंत रस को हम डायरेक्ट मतलब आंत रस ही कह सकते हैं। और छोटी आंत में ही जो है ना पूरी तरीके से भोजन का पाचन हो जाता है। मतलब छोटी आंत में आंत रस का, छोटी आंत का ही रस का स्राव होता है। प्लस इसी छोटी आंत में, इसी छोटी आंत में यहाँ पर कहीं ना कहीं से दो नलिकाएं निकलती है, जो एक लीवर से जुड़ा हुआ रहता है यानी यकृत से, और दूसरा पेंक्रियाज से, ठीक है ना, पेंक्रियाज से जुड़ा होता है। पेंक्रियाज से पेंक्रियोटिक जूस का निर्माण होता है और लीवर से बाइल जूस का निर्माण होता है, जो बाइल जूस क्षारीय प्रकृति का होता है। और ये कहीं ना कहीं से भोजन जो अम्लीय रूप में यहाँ पर छोटी आंत में अम्लीय रूप में पहुंचता भी है तो कहीं ना कहीं से ये क्षारीय निकल, निकलता है, जो लीवर से जो क्षारीय प्रकृति के जो द्रव निकलता है वो अम्ल और क्षार मिलकर के फिर यहाँ पर न्यूट्रलाइजेशन की घटना होती है, जिससे हमारा जो है ना ये छोटी आंत एसिडिक नहीं हो पाता है और आराम से हम बहुत ही कंफर्टेबल फील करते हैं। जरा सोचिए कि अगर आपका लीवर खराब है तो कहीं ना कहीं से क्षारीय द्रव की उत्पत्ति नहीं होगी और भोजन आमाशय से जब छोटी आंत में पहुंचेगा तो हमारा पूरा जो है ना छोटी आंत अम्लीय हो जाएगा और हमें खट्टी खट्टी डकारें भी आने लगेंगी और कहीं ना कहीं से हमारा पेट भी पूरी तरीके से अम्लीय हो जाएगा और यहाँ से भी खट्टी डकार की महसूस होगी और पूरी तरीके से हमारा ब्लड भी धीरे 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 अम्लीय होता जाएगा और एक समय के साथ हमारा पूरा ब्लड जब अम्लीय हो जाएगा, पूरा एसिडिक हो जाएगा तो हमारी मृत्यु तक भी हो जाएगी। तो इसलिए यहाँ पर जो भी प्रकृति ने जो भी अंग का निर्माण किया और जिस अंग से पाचक रस का निर्माण हो रहा है, ये कहीं ना कहीं से हमारे भोजन पाचन करने के लिए ही मदद साबित होता है। तो ये हो गई बात। अब यहाँ पर छोटी आंत में ये तीन भाग पड़ लिया, फिर उसके बाद से छोटी आंत में पूर्ण पाचन हो जाता है। क्या हो जाता है? पूर्ण पाचन हो जाता है। मैं बहुत शॉर्टकट में समझा। उसके बाद से भोजन पहुंचता है बड़ी आंत में। बड़ी आंत की लंबाई डेढ़ मीटर होती है और इसके दो पार्ट होते हैं, कोलन और मलाशय। तो देखिए मलाशय और रेक्टम तो सबसे नीचे वाला भाग हो गया, लेकिन जो कोलन होता है ना, कोलन के भी कुछ भाग होते हैं, तीन भाग होते हैं। पहला यहाँ देखिए, पहला बात की छोटी आंत से बड़ी आंत के बीच में एक ज्वाइंट होता है जिसको सिक्कम कहते हैं। क्या कहते हैं? सिक्कम कहते हैं, ठीक है ना, सिक्कम कहते हैं बाबू। उसके बाद से यहाँ जो जैसे ही यहाँ से ज्वाइंट होकर के ऊपर की तरफ जाता है, जिसको ऊपरीगामी कोलन कहते हैं। जब आप फिगर बनाइएगा ना तो इसी तरीके से बनाइएगा, ऊपरीगामी कोलन कहते हैं। और जैसे ही इस तरीके से मतलब हो जाता है, अनुप्रस्थ हो जाता है, मानी बिल्कुल समानांतर हो जाते हैं, आमने सामने हो जाते हैं ऊपर नीचे के, तो इसको हम लोग कहते हैं अनुप्रस्थ कोलन, ठीक है ना। यानी कि अगर यहाँ पर ऊपर चढ़ रहा है तो ऊपरीगामी कोलन, और सीधा हो गया तो अनुप्रस्थ कोलन, और जैसे ही यहाँ पर ढलने लगा तो इसको हम लोग कहेंगे अधोगामी कोलन, ठीक है। ये हो गया आपका छोटी आंत, ये हो गया आपका जो ये कुंडलीनुमा संरचना टाइप का जो दिखाने की कोशिश की, ये हो गया आपका बड़ी आंत। छोटी आंत और बड़ी आंत की लंबाई ऑलरेडी मैं बता दिया हूँ। यहाँ पर देखिए ये ऊपर चढ़ रहा है तो ऊपरीगामी कोलन, यहाँ पर सीधा हो गया तो अनुप्रस्थ कोलन, और यहाँ पर आकर के थोड़ा सा ढला हो गया, मैंने ढल गया तो अधोगामी कोलन। अच्छा, अधोगामी कोलन का जो मुंह है ना, इसका मुख है, ये मल द्वार में खुलता है, ठीक है ना, मलाशय में खुलता है, मलाशय का या रेक्टम का, ये मलाशय और रेक्टम मतलब ये इसको पूरा क्राइटेरिया को मलाशय या रेक्टम कह सकते हैं। अच्छा देखिए ये जो मल द्वार होता है ना, ये मल द्वार ये ऐसा द्वार होता है जहां पर मल जमा होता है और उसके बाद से गुदा द्वार से होते हुए बाहर निकल जाता है।
तो चलिए बिना देर के हम लोग नेक्स्ट टॉपिक भी देख लेते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा श्वसन तंत्र। जी हाँ, मानव में श्वसन तंत्र कैसे होता है? तो मानव में श्वसन तंत्र फेफड़ों के द्वारा होता है। हम लोग मछली नहीं है कि गिल्स के द्वारा होगा, यानी गलफड़ के द्वारा होगा। हम लोग का मुख्य अंग है फेफड़ा और इन्हीं फेफड़ों से हम लोग सारा खेल खेलते हैं श्वसन की प्रक्रिया का। तो आइए देखते हैं श्वसन तंत्र में श्वसन अंग होते हैं। मतलब श्वसन अंग किसे कहते हैं भाई? एक ऐसा अंग जिसके माध्यम से श्वसन का क्रिया प्रक्रिया संपन्न हो रहा हो उसे श्वसन अंग कहते हैं। श्वसन अंग जैसे कि इसमें शामिल है नासा छिद्र, स्वर यंत्र जिसको लैरिंग्स कहते हैं, श्वास नली या ट्रेकिया कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, और फेफड़ा। ये जो है ना, ये मुख्य रूप से श्वसन अंग कहलाते हैं जिनके माध्यम से ऑक्सीजन का आना और कार्बन डाइऑक्साइड का बाहर निकलना होता है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने फिगर बनाया है और फिगर के माध्यम से ही कंसेप्ट को समझ लेना है और फिर उसके बाद से आपको एग्जाम में लिख देना है। मतलब कि यहाँ पर देखिए, ये हमारा जो ये नाक है ना, नाक, इसको हम लोग नजल कैविटी कहते हैं, नाक गुहिका कहते हैं, और इसमें इस नलिका को नासावेशम कहते हैं, यानी कि हम इस नजल कैविटी की नलिका को हम लोग नासावेशम कहते हैं, और इन्हीं से ऑक्सीजन का इनहेल होना और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सहेल होना, ये दोनों प्रक्रियाएं चलती है। यहाँ पर देखिए, नासावेशम से जब ऑक्सीजन प्रवेश करता है या फिर इसी नासावेशम से कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है, तो सबसे पहले हम लोग समझें कि जब ऑक्सीजन जाता है तो कहाँ पहुंचता है। देखिए यहाँ पर <clears throat> यहाँ पर होता है एपिग्लोटिस, जहाँ से नजल कैविटी की जो कनेक्शन जाकर के यहाँ पर रुकती है, और प्लस हमारी जो बकल कैविटी होती है यहाँ से मुख गुहिका की, यहाँ की, यहाँ की भी जो कनेक्शन होती है यहीं पर आकर रुकती है। लेकिन यहाँ पर होता है एक ऐसा ऑर्गन जिसका नाम है एपिग्लोटिस, जो कि बहुत ही अच्छे चौकीदारी का काम करता है। जैसे कि आप ट्रैफिक पुलिस को देखे होंगे, जब चार रास्ते होते हैं ना और एक चौमुहा होता है जहाँ पर वो खड़े होते हैं, और खड़ा होकर के मतलब कि एक बार में सभी गाड़ियाँ को वो पार कराता है। कैसे? तो बड़ा ही तरीका से चौराहे पर खड़ा हो जाता है और सीटी मार करके आने वाली दो तीन रास्तों से गाड़ियों को रोक देता है और एक रास्ते को खोल देता है और बोलता है कि तुम चले जाओ। जैसे ही वो पूरी गाड़ी चली जाती है तो फिर इस रास्ते को बंद करके और बोलता है कि तुम अब जाओ। मतलब इस तरीका से आने जाने की प्रवृत्ति वो उसके अंदर ये चीज़ें होती हैं कि मतलब बहुत ही रूल और रेगुलेशन से जो है ना एक चौकीदार ये गाड़ियों को रोक करके दूसरे गाड़ियों को पार कराता है। इन द सेम वे कि ये भी एपिग्लोटिस जो होता है ना, ये एपिग्लोटिस जब हम लोग श्वसन की प्रक्रिया करते हैं ना तो एपिग्लोटिस ग्रास नली की जो नलिका होती है ना, जहाँ से बकल कैविटी का कनेक्शन होता है उसको बंद कर देता है, और श्वास नलिका जो ट्रेकिया वाला जो इसका कनेक्शन है जो हमारे नासावेशम से, इसका जो है ना कनेक्शन को ऑन कर देता है, यानी खोल देता है, और हम आसानी से ऑक्सीजन को ग्रहण करते हैं और वो ऑक्सीजन, ठीक है ना, नासावेशम से, ठीक है ना, नासा कपाट तक यानी कि अंदर तक जाता है, और उसके बाद से हम लोग का वो ऑक्सीजन ट्रेकिया तक पहुंचता है। और देखिए ट्रेकिया तक पहुंचता है, लेकिन जब हम लोग खाना खाते हैं ना, खाना खाते हैं तो खाना खाने के दौरान इस जो नासावेशम का ट्रेकिया से जो कनेक्शन रहता है उसको बंद कर देता है और ग्रास नली का कनेक्शन ऑन कर देता है, जिससे हमारा सॉलिड भोजन आसानी से ग्रास नली के माध्यम से आमाशय तक जाता है। तो खैर यहाँ पर वो चीज़ मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ, मैं ये चीज़ पढ़ा रहा हूँ कि जब ऑक्सीजन जाता है तो कहाँ जाता है, ट्रेकिया में जाता है। देखिए जो बता रहे हैं, जो ऑक्सीजन जिस रास्ते से जाता है ना उस पाइप को हम लोग क्या कहते हैं, उस पाइप को हम लोग लैरिंग्स कहते हैं, स्वर यंत्र कहते हैं, ट्रेकिया कहते हैं, ठीक है ना, श्वास नली कहते हैं, श्वास नली कहते हैं। और ये जो चूड़ीनुमा संरचना जो बना होता है ना, चूड़ीनुमा संरचना, अच्छा चूड़ीनुमा संरचना क्यों बना रहता है? चूड़ीनुमा संरचना बनने का सिर्फ और सिर्फ एक ही रीजन है कि जो आगे का चूड़ीनुमा संरचना, यहाँ पर आप छू करके देखिएगा, यहाँ पर बहुत ही मुलायम हड्डी आपको फील होगा, वो चूड़ीनुमा संरचना का बना होता है जिसको हम लोग ट्रेकिया कहते हैं, और जिसकी ये जो हाइट होती है ना ग्यारह सीएम और इसका ब्यास जो होता है ना सोलह एम एम का होता है। मालूम है ये क्यों बना रहता है चूड़ीनुमा संरचना? ताकि जब हम लोग ऑक्सीजन लेंगे और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ेंगे तो इनको आने जाने में कोई रुकावट पैदा नहीं होगी। अन्यथा अगर ये ट्रेकिया नहीं बना होता तो हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं तो ऑक्सीजन तो गलती से चला भी जाता, लेकिन अगर कार्बन डाइऑक्साइड बाहर नहीं निकलता या फिर ऑक्सीजन जाता ही नहीं तो फिर हम लोग वहीं पर रुक जाते हैं और ये रुकने के बाद या पिचकने के बाद हमारी मौत भी हो सकती है। तो इसलिए ये उठा हुआ होता है और इस चीज़ को पिचकने नहीं देता है, जिसके कारण ट्रेकिया का निर्माण हुआ है। तो ये बातें आपको समझ में आ गई। अब यहाँ देखिए, नासा छिद्र से होते हुए, यानी नासा वेसम से नासा छिद्र से होते हुए नासा कपाट और नासा कपाट से हम हमारी ऑक्सीजन ट्रेकिया से होते हुए कहाँ पहुंचता है, तो देखिए यहाँ से जब थोड़ा सा आगे ऑक्सीजन पहुंचता है यहाँ, तो ये वाली जो दिख रहा है ना, ये वाली, ये वाली जो सीरा दिख रहा है, इसको हम लोग कहते हैं ब्रोंकस। क्या कहते हैं? ब्रोंकस। यानी कि ऑक्सीजन ट्रेकिया से होते हुए ब्रोंकस तक पहुंचता है और ब्रोंकस से फिर एक पतली टहनी की तरह जो दिखाई दे रहा है ना, जिसको ब्रोंकियोलस कहते हैं। ब्रोंकियोलस क्या कहते हैं? ब्रोंकियोलस। यानी ऑक्सीजन अब कहाँ पहुंच गया? ब्रोंकियोलस तक पहुंच गया। ये सब प्रोसेस है ऑक्सीजन को किस रास्ते से होते हुए जाना, इस रास्ते को बस याद रखना। देखिए नासा वेसम, नासा वेसम से नासा कपाट, नासा कपाट से ट्रेकिया, ट्रेकिया से आ गया ब्रोंकस और ब्रोंकस से आ गया कहाँ? ब्रोंकियोलस में आ गया। यानी कि अब ये पतली टहनिया में, अब ये जो गुच्छा गुच्छा दिखाई दे रहा है ना, जिसको वायु कोष्ठिका बोलते हैं, इसी में वायु आकर के ट्रैप हो जाता है, यानी कि फंस जाता है। और जब फंस जाता है ना, तो अब यहाँ से ही सारा खेल शुरू होता है। यहाँ से जो कि यहाँ पर इसके इर्द गिर्द में जो रुधिर होता है, रुधिर मतलब रक्त, जो ब्लड होता है ना, इन्हीं ब्लड के माध्यम से ब्लड में वायु का जो है ना मिलन होती है और फिर उसी ब्लड से फिर ऑक्सी, कार्बन डाइऑक्साइड का फिर इस फेफड़े के अंदर वायु प्रकोष्ठ के माध्यम से ब्रोंकियोलस और ब्रोंकस से होते हुए, ठीक है ना, ट्रेकिया से होते हुए नजल कैविटी के माध्यम से फिर बाहर निकलता है। तो देखिए क्या होता है, वायु क्या हुआ, नासा वेसम से ट्रेकिया में गया, ट्रेकिया से ब्रोंकस, ब्रोंकस से ब्रोंकियोलस और उसके बाद से वायु प्रकोष्ठ में आकर के वायु ट्रैप होकर के रुका हुआ है। अब जैसे ही वायु जाता है, जैसे लेते हैं हम लोग श्वसन करते हैं, तो हमारा ये जो है ना, ये सीना जो है ना चौड़ा हो जाता है। सीना चौड़ा होने का अर्थ है कि हमारे फेफड़े में वायु चली गई है और जब वायु चली जाती है ना तो फेफड़ा फूल जाता है और जैसे ही फिर वायु को छोड़ते हैं, यानी कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं, ठीक है ना, तो ये सिकुड़ जाता है, मतलब इसमें सिकुड़न और फैलन की घटना होती है। अच्छा, ये जो डायफ्राम होता है ना, डायफ्राम, यही डायफ्राम जैसे हम लोग जैसे ले लेते हैं तो ये डायफ्राम जो है ना नीचे की तरफ चल जाता है, लेकिन फिर अब हमें छोड़ा, छोड़ने के लिए मेहनत नहीं करना पड़ता है। यही डायफ्राम क्या करता है, डायफ्राम का काम ही है, फिर उसके बाद जैसे नीचे गया तो फिर ऊपर कर देगा, अपने से निकल जाता है। यानी डायफ्राम का काम है अप डाउन कराना, ठीक है ना। अच्छा, ये जो दिख रहा है ना ये पार्ट, इसको बोलते हैं पेराइटल प्लूरा, ठीक है ना, ये पेराइटल प्लूरा होता है जो इसके मतलब रक्षक का काम करता है। चलिए, अच्छा ये वाला जो एरिया होता है ना, ये वाला एरिया, यहीं पर हृदय का स्थान होता है। अच्छा, ये वाला तो हो गया फेफड़ा। चलिए, ये बातें समझ में आ गई। मतलब ऑक्सीजन जब वायु कोष्ठिका तक जाता है तो रुधिर होता है। अब इसको पूरा बढ़िया से समझना है कि अब रुधिर के बाद क्या होता है। देखिए यहाँ पर सबसे पहला बात ये समझ लीजिए कि श्वसन और श्वासोच्छ्वास ये दोनों में अंतर होता है। देखिए श्वसन का मतलब हुआ कि वायुमंडल से श्वसन, देखिए वायुमंडल से, देखिए अगर बात आ जाए कि श्वसन किसे कहते हैं और श्वासोच्छ्वास किसे कहते हैं, तो दोनों में बस थोड़ा सा का अंतर है। श्वसन का अर्थ है वायुमंडल से ऑक्सीजन को ग्रहण करना, ठीक है ना, इसे हम श्वसन कहते हैं। लेकिन श्वासोच्छ्वास का मतलब होता है कि वायुमंडल से ऑक्सीजन ग्रहण कर फिर उसके बाद से हमारे ब्लड में मिलता है और फिर कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलता है। तो जो हम वायुमंडल से ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं तो ग्रहण करने की प्रक्रिया प्रश्वास कहते हैं। लेकिन ग्रहण करने के बाद जब हमारा वायु ब्लड के साथ मिल जाता है और मिलने के बाद जब वो कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में बाहर निकलता है उसको उच्छ्वास कहते हैं। और प्रश्वास और उच्छ्वास ये दोनों मिलकर के श्वासोच्छ्वास का निर्माण करते हैं। मतलब अब आपको समझ में आ गया होगा कि श्वासोच्छ्वास किसे कहते हैं, यानी कि ऑक्सीजन का इनहेल करना और कार्बन डाइऑक्साइड के बाहर निकलना, ये दोनों की प्रक्रिया जब एक साथ होती है ना, जिसे हम लोग श्वासोच्छ्वास कहते हैं। अब चलिए यहाँ पर देख लीजिए, अब यहाँ पर क्या हो रहा है, ऑक्सीजन आ रहा है, ये है फेफड़ा, ये क्या है, ये है फेफड़ा।
देखिए ये फेफड़ा में एंट्री किया, मतलब जिस तरीके से मैंने बताया उसी तरीके से, बस ये शॉर्टकट समझ लीजिए। ये ऑक्सीजन फेफड़े में गया, जब फेफड़ा में गया, यहाँ पर फेफड़ा में लिख भी दिया हूँ, जब ऑक्सीजन फेफड़े में गया तो मान लीजिए ये रुधिर परिवहन कराने का यहाँ पर हम दिखा दिए, ये है आपका ऊतक कोशिका, मतलब यही समझ लीजिए ये रुधिर परिवहन यहाँ पर हो रहा है। जैसे ही ये आता है तो ऑक्सीजन क्या आता है, रुधिर में हीमोग्लोबिन के द्वारा O2 का ग्रहण होता है, यानी ऑक्सीजन का ग्रहण हो गया, मतलब इस रुधिर में ऑक्सीजन का ग्रहण हो गया। अब यहाँ पर देखिए, अब उसके बाद से क्या, रुधिर द्वारा O2 का परिवहन होता है। अब वहां से थोड़ा सा और आगे बढ़ता है और बढ़ता है तब जाकर के हमारे ऊतक में या कोशिका के अंदर, ठीक है ना, वहां से पहुंच जाता है हमारे टिश्यू के अंदर, हमारे सेल के अंदर, और तब उसके बाद से ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होता है। यानी ग्लूकोज में, ग्लूकोज का ऑक्सीकरण कब होता है, जब ऑक्सीजन का संयोग होता है, तो हम लोग कहते हैं कि ग्लूकोज का ऑक्सीकरण हो रहा है, ठीक है ना। अच्छा, आपसे पूछ भी सकता है एग्जाम में कि जो भोजन का, खैर छोड़िए वो वो चीज़ छोड़िए क्योंकि वो बहुत लंबा हो जाएगा, मतलब यहीं से देख लीजिए। रुधिर क्या होता है, रुधिर द्वारा, ठीक है ना, ऑक्सीजन का परिवहन होता है और ये ऑक्सीजन रुधिर के द्वारा, ठीक है ना, ऊतक तक पहुंचता है, कोशिका तक पहुंचता है, और यहाँ पर ग्लूकोज का क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है। यानी ग्लूकोज में ऑक्सीजन का संयोग ही ऑक्सीकरण कहलाता है, ग्लूकोज का ऑक्सीकरण। और ग्लूकोज में ऑक्सीजन जुड़ रहा है तो ग्लूकोज का ऑक्सीकरण, ठीक है ना। अगर हाइड्रोजन में ऑक्सीजन जुड़ रहा है तो हाइड्रोजन का ऑक्सीकरण, सोडियम में ऑक्सीजन का जुड़ना सोडियम का ऑक्सीकरण, ठीक है ना। इसी तरीके से यहाँ पर ग्लूकोज का ऑक्सीजन का जुड़ना, क्योंकि हम केमिस्ट्री अभी नहीं पढ़ा रहे हैं, अभी फिलहाल बायोलॉजी पढ़ा रहे हैं, तो शॉर्टकट समझिए। अब यहाँ से क्या हुआ, अब यहाँ से ऊतक से फिर देखिए रुधिर परिवहन कैसे होता है। अब यहाँ से ऊतक या कोशिका, यहाँ से रुधिर से, ठीक है ना, रुधिर में कार्बन डाइऑक्साइड होता है, ठीक है ना, जो कार्बन डाइऑक्साइड के पर, चूंकि क्या होता है ना कि ऑक्सीजन जब रुधिर के साथ जाकर के मिलता है ना, तो ऑक्सीजन रुधिर आपस में मिल करके और फिर वहां से क्या हो जाता है ना कि ब्लड को तो शुद्ध हो ही गया, ठीक है ना, ब्लड जब शुद्ध हो जाता है ना ऑक्सीजन मिलने के बाद, तो फिर वो क्या होता है ना कि बाकी जो अशुद्ध ब्लड होता है ना वो कार्बन डाइऑक्साइड के, अब वहाँ से जो कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण होता है तो यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड रुधिर में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रसरण होना शुरू हो जाता है, यानी कि यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है, फिर रुधिर द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन हो जाता है। जिस तरीके से वायु का परिवहन हो रहा था उसी तरीके से रुधिर का परिवहन होता है। फिर रुधिर का जब रुधिर द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन होता है तो फिर ये क्या होता है, जिस रास्ते से आया था फिर इधर से दूसरे रास्ते पकड़ करके फिर वहीं तक पहुंचता है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड फिर फेफड़े तक जाता है, ठीक है ना। और जैसे ही फेफड़े तक जाता है तो वायु प्रकोष्ठ में फिर चला जाता है, और वायु प्रकोष्ठ से ब्रोंकियोलस में, फिर ब्रोंकस में, और फिर उसके बाद से ट्रेकिया से होते हुए फिर क्या हो जाता है, यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड फिर निकल जाता है। मतलब कुल मिला जुला करके यहाँ पर यही समझना था कि यहाँ पर हो रहा है रुधिर परिवहन। क्या हो रहा है, रुधिर परिवहन। रुधिर परिवहन का मतलब क्या हुआ, ब्लड के साथ ऑक्सीजन का परिवहन हो रहा है। यहाँ पर हो ये रहा है कि ऑक्सीजन जो है ना रुधिर में जाकर के मिल रहा है, यहाँ पर ऑक्सीजन रुधिर में आकर के मिल रहा है, फिर इसी रुधिर से कार्बन डाइऑक्साइड का फेफड़ों में जाकर के नासा कपाट और नासा कपाट से नासा द्वार के माध्यम से बाहर निकल रहा है। क्या चीज, कार्बन डाइऑक्साइड। और कार्बन डाइऑक्साइड क्यों मिल गया, क्योंकि शरीर में जब भोजन का पाचन होता है और ब्लड से ये जितने भी एक वेस्ट मटेरियल ही समझ लीजिए, माने ऑक्सीजन के साथ एक वेस्ट मटेरियल आकर के जुड़ जाता है, ठीक है ना, और वहीं कार्बन और प्लस ऑक्सीजन मिलकर कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण कर वो बाहर निकल जाता है। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है ह्यूमन हार्ट बोले तो मानव हृदय। आखिर ये मानव हृदय है क्या? मानव हृदय एक पंपिंग स्टेशन है। पंपिंग स्टेशन ये कैसा स्टेशन है भाई? जहां पर ब्लड का पंपिंग होता है, बोले तो ब्लड शुद्ध होने के लिए जाता है और हमारे फिर पूरे ब्लड हमारे इन्हीं हृदय के माध्यम से हमारे पूरे शुद्ध ब्लड हमारे शरीर में फैलता है। मतलब कि ब्लड शुद्ध होने के लिए जाना या फिर ब्लड हमारे पूरे शरीर में फैलना इन्हीं जंक्शन के माध्यम से होता है, जिस जंक्शन का नाम है ह्यूमन हार्ट। मतलब यहाँ पर कोई ट्रेन आती जाती नहीं है और यहाँ पर कोई ट्रेन रुकती नहीं है। यहाँ पर ट्रेन के जगह पर आप ब्लड समझ लीजिए। मतलब ये एक ऐसा जंक्शन है जहाँ पर ब्लड आती है और फिर यहाँ से शुद्ध होने के लिए जाती है और फिर यहाँ से शुद्ध ब्लड आकर के हमारे पूरे शरीर में फैलती है। ये एक ऐसा स्टेशन है, ऐसा जंक्शन है, ठीक है। तो ह्यूमन हार्ट, मानव हृदय, यहाँ पर देखिए हम फिगर बना दिया है, बहुत ही आसान भाषा में समझाने के लिए बहुत ही आसान है। देखिए सबसे पहले इसके बारे में समझ ले, मानव हृदय जो होता है ना अत्यंत कोमल और मांसल संरचना के होते हैं, ठीक है ना। अगर इसके स्थान बताएं कि ये स्थान कहाँ पर मतलब स्थित है, तो पसलियों के बीच में, मतलब कि जैसे कि थोड़ी देर पहले मैंने लंग्स के बारे में पढ़ा रहा था तो मैंने बताया था कि ह्यूमन हार्ट कहाँ रहता है, ठीक है ना। इसके कार्य की बात करें तो ब्लड पंपिंग है, मतलब ब्लड को पंप करता है, ठीक है ना। आकार की बात करें तो ये तिकोना होता है, यानी त्रिकोणी होता है और बाईं ओर थोड़ा झुका होता है, ठीक है ना। एक मिनट में बहत्तर से अस्सी बार धड़कना, मतलब कि चार हज़ार आठ सौ प्रति घंटा के हिसाब से ये धड़कता है। अगर हार्ट की वेट की बात करें तो नब्बे से लेकर के छह सौ बहत्तर ग्राम औसतन माना जाता है, मतलब बच्चा से लेकर के युवा तक के बीच के हम औसत बता रहे हैं। अब यहाँ पर फिगर के माध्यम से इस कंसेप्ट को थोड़ा समझ लीजिए। देखिए ये है हार्ट और इसको इस साइड वाले को कहेंगे दायां और इस साइड वाले को कहेंगे बायां। अब देखिए होता क्या है, ये है महाशिरा, ठीक है ना, मतलब वेना कावा, जो कि हमारे शरीर में जितने भी ब्लड है, ठीक है ना, हमारे शरीर में चारों तरफ ब्लड है। ये ब्लड क्या होता है ना कि बिना ऑक्सीजन के, मतलब कि बोले तो अशुद्ध ब्लड है, जो पूरे जो नीले, नीले कलर के होते हैं। क्या होते हैं? नीले कलर के, यानी अशुद्ध ब्लड क्या हो जाएंगे? नीले कलर के हो जाएंगे। अब ये क्या है ना कि बिना ऑक्सीजन के, without oxygen blood blue colour के हैं और ये हमारे पूरे शरीर में है, तो वो ब्लू कलर के बिना ऑक्सीजन के अशुद्ध ब्लड क्या होते हैं ना, इस रास्ते से जाते हैं। इस रास्ते को वेना कावा वे बोलते हैं। अब यहाँ से जाते हैं तो सबसे पहले ये विदाउट ऑक्सीजनेटेड ब्लड, यानी बिना ऑक्सीजन के ये ब्लड सबसे पहले कहाँ जाते हैं? दायां अलिंद में, यानी ये वाला एरिया जो है ना ये दायां अलिंद होता है। सबसे पहले ब्लड दायां अलिंद में जाता है और यहाँ पर एक वाल्व लगा रहता है, मतलब एक दरवाजा होता है, मतलब किसी भी घर में जाइएगा तो आपको दरवाजा मिलेगा, फिर वो दरवाजा खोल करके जाना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर क्या है ना कि यहाँ पर भी एक दरवाजा है, जिस दरवाजा का नाम है हार्ट में वाल्व, और ये वाल्व जो है ना खुलता है, मतलब देख रहे हैं ना इस तरीके से खुला हुआ है, मतलब कि जैसे ही जाएगा ये दरवाजा खुलेगा और खुलने के बाद फिर क्या आपको लगता है कि ये वापस बंद हो पाएगा, सॉरी ये वापस फिर खुल पाएगा? नहीं खुल पाएगा। मतलब ये जब उल्टा इस तरीके से है तो जाहिर सी बात है कि जब ब्लड नीचे जाएगा तो ये उल्टा जब इस तरीके से होगा तो ये बंद ही होगा, मतलब यहाँ से सिर्फ आने का है, जाने का नहीं, ठीक है ना। तो यहाँ से क्या हुआ, वाल्व के माध्यम से यहाँ पर कहाँ आ गया, यहाँ पर आ गया दायां नीले में, यानी दायां अलिंद से, यानी कि अशुद्ध ब्लड, ठीक है ना, विदाउट ऑक्सीजनेटेड, यानी बिना ऑक्सीजन के ब्लड, ठीक है ना, अशुद्ध ब्लड सबसे पहले दायां अलिंद में आया, दायां अलिंद से चला गया दायां नीलय में, ठीक है ना, यानी पहले यहाँ आया, दूसरी दफा में यहाँ आ गया। अब यहाँ से फिर एक वाल्व खुलता है और इस वाल्व का नाम है फुफ्फुस चाप। अच्छा ये बताइए कि फुफ्फुस चाप इसका नाम क्यों रखे हैं, क्यों? क्योंकि आपका एनसीईआरटी बुक कहता है कि यहाँ से जो ये वाल्व खुलता है इसका नाम फुफ्फुस चाप इसलिए रखा गया क्योंकि यहाँ से जो ब्लड जाता है ना ये डायरेक्ट लंग्स में जाता है। यहाँ से कहाँ जाता है? लंग्स में जाता है, यानी फेफड़ों में। और जाहिर सी बात है कि मैंने फेफड़ों के बारे में थोड़ी देर पहले यही डिस्कस कर रहा था कि वहाँ पर ब्लड जब जाता है तो कैसे ऑक्सीजन के साथ संयोग करता है और कैसे जो है ना फिर कार्बन डाइऑक्साइड का निष्कासन होता है, मतलब ये चीज़ें बता चुके हैं। अब यहाँ से शॉर्टकट समझ लीजिए कि जब अशुद्ध ब्लड दायां अलिंद से दायां निलय में जाता है तो यहाँ से फुफ्फुस चाप एक बोले तो वाल्व खुलता है और इस वाल्व का नाम है फुफ्फुस चाप और इसी माध्यम से लंग्स तक चला जाता है, ठीक है ना। ये ब्लड तो लंग्स तक चला गया शुद्ध होने के लिए, मतलब अशुद्ध था तो शुद्ध होने के लिए चला गया। अब शुद्ध होकर के कहाँ से आएगा? यहाँ से, यानी बायां अलिंद में आएगा, यानी लेफ्ट साइड से आएगा। बायां अलिंद में शुद्ध ब्लड यानी ऑक्सीजनेटेड ब्लड, यानी ऑक्सीजन के साथ आ रहा है मतलब रेड है, मतलब कि वो शुद्ध ब्लड हो गया। बायां अलिंद में आएगा, यहाँ से दो रास्ते हैं, आएगा बायां अलिंद में एंट्री करेगा यानी कि तीन नंबर में यहाँ, और फिर उसके बाद से ये वाल्व खुलेगा तो आएगा महाधमनी चाप से होते हुए पूरे शरीर में फैलेगा। मतलब कि यहाँ जो शुद्ध ब्लड थे, जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड थे, यानी जो ऑक्सीजन के साथ ब्लड आया मतलब शुद्ध ब्लड, ये रेड कलर के, ये रेड कलर के हो गए, तो क्या हो गए ये सबसे पहले अब यहां से शुद्ध ब्लड यहां पर आए, कहां पर? बायां अलिंद में आए, और जब बायां अलिंद में आए तो बायां अलिंद से एक वाल्व खुला और आ गए यहाँ बायां निलय में। बायां निलय में आए तो यहाँ पर भी एक वाल्व है जो कि यहाँ से धक्का मारेगा, एक बार जब धड़केगा, एक बार धक्का मारेगा तो फिर ये वाल्व खुलेगा, जिस वाल्व का नाम है महाधमनी चाप। यानी ये चाप जब खुलेगा, ये वाल्व जब खुलेगा तो चला जाएगा एरोटा, मतलब बोले तो पूरे शरीर में, और पूरे शरीर में ये शुद्ध ब्लड जाकर के फैल जाएगा। तो यही है ह्यूमन हार्ट, यही है पंपिंग स्टेशन, जो कि हमने पूरा कंसेप्ट बहुत ही कम समय में समझाने का कोशिश किया। अगर आपको एग्जाम में पूछ दे कि मानव ह्यूमन बोले तो मानव हृदय का सचित्र या नामांकित चित्र के माध्यम से व्याख्या करें तो इस तरीके से आप चित्र बना सकते हैं और इसके बारे में थोड़ी बहुत व्याख्या करके आप आराम से नंबर प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को भी देख लेते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा उत्सर्जन, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट और इस चैप्टर का सबसे लास्ट टॉपिक है जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। जी हाँ, उत्सर्जन क्या है? देखिए उत्सर्जन एक प्रोसेस का नाम है जिस माध्यम से अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकलना समझा जाता है। देखिए अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकलने की प्रक्रिया उत्सर्जन कहलाती है। मतलब कि उत्सर्जन भी क्या है, एक प्रकार की प्रोसेस है जिस प्रोसेस के माध्यम से अपशिष्ट पदार्थ बाहर निकलते हैं। देखिए हमारे शरीर में उत्सर्जी अंग है, जैसे कि त्वचा है, फेफड़ा है, लेकिन इनके साथ साथ सबसे मुख्य उत्सर्जी के रूप में साबित होता है हमारा किडनी, वृक्क, जो कि सबसे मुख्य उत्सर्जी अंग माना जाता है। देखिए मानव में उत्सर्जन और उसका उत्सर्जी अंग वृक्क है, और इसके साथ जो एसोसिएट ऑर्गन होता है जो वृक्क के साथ जुड़ करके, ठीक है ना, मूत्र को बाहर निकालता है, जैसे कि मूत्रवाहिनी, मूत्राशय और मूत्रमार्ग, ये तीन ऐसे एसोसिएट अंग है, एसोसिएट ऑर्गन है जो कि वृक्क के साथ जुड़ करके काम करते हैं। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मानव में जो उत्सर्जन होता है उसके सारी प्रोसेस को और सारी कंसेप्ट को हम लाइन बाय लाइन से समझा रहे हैं। देखिए मनुष्य में जो एक जोड़ा वृक्क होता है ना, इसका आकार जो होता है ना वो सेम के बीज के समान होता है। मतलब मनुष्य में एक जोड़ा वृक्क होता है, यानी दो पीस क्या होता है, किडनी होता है, और इसका आकार कैसा होता है, सेम के बीज, ठीक है ना। 10 सीएम लंबा तथा 5 से 6 सीएम बीन शेप्ड, यानी कि सेम के आकार का चौड़ा और 2।
चलिए बिना देर के हम लोग नेक्स्ट चैप्टर देख लेते हैं। हमारे बायोलॉजी का नेक्स्ट चैप्टर है Niyantran anv samanway, जिसको इंग्लिश में कहते हैं कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। ये सिर्फ बायोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट चैप्टर नहीं है, बल्कि अपने प्रैक्टिसिंग ऑफ लाइफ में अगर बात किया जाए तो ये हमारे प्रैक्टिसिंग ऑफ लाइफ के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर साबित होने वाला है। और साथ ही साथ आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर साबित होने वाला है, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे ऐसे कंसेप्ट है जिस कंसेप्ट से आपका बोर्ड एग्जाम में प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए बिना देर के हम लोग इस चैप्टर को नियंत्रण एवं समन्वय को समझते हैं। तो बात करते हैं कि नियंत्रण एवं समन्वय, it's mean control and coordination क्या है। तो दिस इज अ प्रोसेस, यानी यह एक प्रक्रिया है जिन प्रक्रियाओं के माध्यम से हमारे पूरे बॉडी का कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का कार्य होता है। अब बात करते हैं कि हमारे बॉडी का कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन किन माध्यमों से होता है, यानी किसके द्वारा होता है। तो हमारे शरीर के अंदर एक ऐसा सिस्टम है जिस सिस्टम के माध्यम से हमारे पूरे बॉडी का कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन होता है। अब बात करेंगे कि हमारे बॉडी के अंदर कौन सा ऐसा सिस्टम है जिसके माध्यम से कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, तो हमारे बॉडी में ब्रेन है, ये देख रहे हैं ना सबसे ऊपर वाला भाग, इन्हीं ब्रेन के माध्यम से हमारे पूरे पूरे के पूरे शरीर का कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का काम होता है। तो अब बात करेंगे कि हम बहुत सारे क्रियाकलाप करते हैं, ठीक है ना, और अपने क्रियाकलाप में अपने बहुत सारे क्रिया प्रक्रिया के दौरान हम लोग को चोट लगता है, या फिर हम लोग किसी से अगर झगड़ा झंझट करते हैं तो हम किसी को मारते हैं या फिर पिटाते हैं, या फिर किसी ने अगर हमको चींटी काटा, या फिर कोई कीड़े अगर हमारे स्किन के ऊपर आ गए, मतलब हमारे हाथ पर आकर के बैठ गए, मच्छर आकर के हमारे हाथ पर बैठ गए, तो आखिर मच्छर काटने का एहसास, या फिर किसी ने अगर हमको चींटी काट दिया, चींटी काटने का एहसास, आखिर इसको कहाँ से हमें हमारे इस ब्रेन को पता चलता है? तो मैं बता रहा हूँ, देखिए हमारे शरीर के अंदर ना बिल्कुल जाल की तरह जो है ना नर्वस सिस्टम, बोले तो तंत्रिका तंत्र फैला हुआ है, बिल्कुल मकड़ी की जाल देखें ना, मकड़ी की जाल की तरह हमारे शरीर में तंत्रिका तंत्र बोले तो नर्वस सिस्टम फैला हुआ है, और इन्हीं तंत्रिका तंत्र के माध्यम से सूचना का हस्तांतरण होता है। तो चलिए हम लोग इसको समझते हैं। देखिए नियंत्रण और समन्वय नाम का जो चैप्टर है, तो सबसे पहले सवाल बनता है कि आखिर तंत्रिका तंत्र क्या है। तो देखिए तंत्रिका तंत्र के माध्यम से ही हमारे शरीर के जितने भी भाग हैं, मतलब सिर से लेकर के पैर तक की अगर बात करें, इन सिर से लेकर के पैर तक के बीच में अगर कोई भी क्रिया का प्रतिक्रिया हो रहा है, अगर हम किसी को पीट रहे हैं या पिटा रहे हैं, या फिर कोई चींटी अगर आकर के हमारे पैर पर चढ़ी और पैर पर चींटी चढ़ने के बाद अगर वो काट दी, तो उसको काटने का एहसास हमारे ब्रेन तक कोई तो है जो पहुंचाता है। अगर हम ही यहाँ पर छू रहे हैं तो इस छूने के बाद यहाँ पर हमें मालूम चला कि मैं यहाँ पर छू दिया, तो इसका छूने का एहसास, इसका फीलिंग कोई तो है जो हमारे ब्रेन तक पहुंचा रहा है। तो कुल मिला जुला करके हमारे शरीर के अंदर जो भी क्रिया प्रतिक्रिया, यही नहीं हमारे भोजन का पाचन हो गया, या हमें भूख लग रही है, ठीक है ना, या हमें प्यास लग रही है, भूख लगना, प्यास लगना, या फिर किसी को पीटना या फिर पिटाने का एहसास, यानी हमारे शरीर के अंदर जो भी क्रिया प्रतिक्रिया हो रहा है ना, सारी क्रिया प्रतिक्रिया का कोई तो है जो इस सूचना का हस्तांतरण, बोले तो सूचना का एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाने का कार्य करे, तो वो है तंत्रिका तंत्र। क्या है? तंत्रिका तंत्र। अब बात करते हैं, चूंकि हम लोग जंतु की कैटेगरी में आते हैं तो हम लोग यहाँ पर इस टॉपिक को डायरेक्ट लिख दें जंतु तंत्रिका तंत्र। तो बात आती है कि तंत्रिका तंत्र किसे कहते हैं, तो मेरे बाबू, ठीक है ना, यहाँ पर देखिए तंत्रिका तंत्र एक ऐसा तंत्र, क्या एक ऐसा सिस्टम, एक ऐसा तंत्र जो सोचने, समझने एवं स्मृति रखने के साथ साथ पूरे शरीर पर नियंत्रण रखता है। देख रहे हैं ना, मैंने वही बात जो समझाया वही लिखा कि एक ऐसा तंत्र जो सोचने, समझने एवं स्मृति रखने के साथ साथ पूरे शरीर पर नियंत्रण रखता है, तंत्रिका तंत्र कहलाता है। समझ गए। अब यहाँ पर बात आती है कि हमारे शरीर में, ठीक है ना, जो भी, चूंकि हम लोग सोचने का भी कार्य करते हैं, समझने का भी, और साथ ही साथ हम लोग याद भी रखते हैं। फिर याद रखने के बाद अगर कोई बातें हमसे कह रहा है कि तुमको याद है वो बात मैंने जो बोला था, हाँ हाँ मेरे को याद है, या अभी आप सोचिए कि अभी जो मैं इस वीडियो के माध्यम से जो भी ये नियंत्रण और समन्वय का जो कंसेप्ट मैं समझा रहा हूँ, आपको अगर याद है और यही याद आपको एग्जाम में प्रश्न देखते ही आंसर लिखने के जो याद आएगी, वो याद कराने का काम कोई तो है जो कर रहा है हमारे शरीर के अंदर, तो वो है तंत्रिका तंत्र। तो यही बात है कि एक ऐसा तंत्र जो सोचने समझने और स्मृति रखने के साथ साथ पूरे शरीर पर नियंत्रण करता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, तंत्रिका तंत्र। अच्छा देखिए, ये तंत्रिका तंत्र किससे बना है? क्योंकि हमारा शरीर जो है ना कोशिकाओं से मिलकर बना है और बहुत सारे कोशिका मिलकर के ऊतक का निर्माण करते हैं, फिर यही ऊतक अंग का निर्माण करते हैं और फिर यही अंग एक सिस्टम में जाकर के बैठ जाते हैं जिसे हम लोग अंग तंत्र कहते हैं, और उस पर एक इंटेगुमेंट्री सिस्टम बोले तो सुरक्षा कवच का निर्माण कर दिया जाता है जो एक मानव शरीर का निर्माण हो जाता है। तो यहाँ पर बात आती है कि आखिर जंतु तंत्रिका तंत्र बोले तो तंत्रिका तंत्र माने किससे मिलकर के बना है, तो ये तंत्रिका कोशिका से मिलकर के बना है। तंत्रिका कोशिका का अंग्रेजी नाम है न्यूरॉन, इसको न्यूरॉन कहिए या फिर तंत्रिका कोशिका कहिए, नो प्रॉब्लम। अच्छा, इसकी संरचना कैसी होती है? तो धागानुमा संरचना होती है, बिल्कुल धागानुमा संरचना। अच्छा, एक लट्टू ले लीजिए, लट्टू के ऊपर जो है ना धागा बांध दीजिए, वही धागा नुमा संरचना की ये तंत्रिका कोशिका होती है। इसका अंग्रेजी नाम याद रखिएगा न्यूरॉन। तो न्यूरॉन कहिए, तंत्रिका कोशिका कहिए, बहुत सारे न्यूरॉन मिलकर के नर्वस सिस्टम का निर्माण करते हैं, यानी बहुत सारे नर्व सेल्स मिलकर के, ठीक है ना, क्या करते हैं, नर्वस सिस्टम का निर्माण करते हैं। अब बात करते हैं इसकी थोड़ी सी क्वालिटी को समझ लीजिए। देखिए इसका जो है ना क्वालिटी, इसका गुण समझिए। न्यूरॉन की अगर बात करें तो ये हमारे शरीर की सबसे लंबी कोशिका है। अच्छा, बात यहाँ आती है कि हमारे शरीर की सबसे बड़ी कोशिका क्या है, तो फीमेल अंडाणु है। लेकिन हमारे शरीर की, मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका क्या है, तो शुक्राणु है, मानव शुक्राणु। लेकिन सबसे लंबी, यानी लंबाई की दृष्टि से सबसे लंबी कोशिका क्या है, तो ये है हमारा न्यूरॉन, ठीक है ना। अच्छा, ये कभी विभाजित नहीं होते, इसके अंदर सेल डिवीजन नहीं पाया जाता है, ठीक है ना। क्योंकि लीवर के अंदर सेल डिवीजन पाया जाता है, इसलिए लीवर अगर खराब भी हो गया तो डॉक्टर उसको क्या करता है, ट्रीटमेंट करके उसको लीवर को फिर से रिकवर कर लेता है। लेकिन हमारे इस न्यूरॉन के अंदर सेल डिवीजन नहीं पाने के कारण, ठीक है ना, कहीं ना कहीं से इसमें कोई सेल डिवीजन नहीं पाया जाता है जिसमें इंसान को चोट लगने या इसमें फ्रैक्चर होने के पश्चात इंसान को बचने की कोई चांसेस नहीं होते, ठीक है ना। तो यह कभी विभाजित नहीं होती। सभी प्रकार की गति के लिए जिम्मेदार। अभी थोड़ा देर पहले मैं यही समझा रहा था कि हम जो भी क्रिया प्रतिक्रिया करते हैं ना, ये सभी तरह की क्रिया प्रतिक्रिया और सभी तरह की गति के लिए जिम्मेदार होते हैं। अच्छा, कार्यात्मक समन्वय की इकाई भी कहलाता है। कार्यात्मक मतलब अगर हम कोई भी क्रिया कर रहे हैं, अभी भी हम जो क्रिया कर रहे हैं, तो आखिर ये क्रिया कौन करवा रहा है, कोई तो है हमारे शरीर के अंदर, तो कुल मिला जुला करके ये कार्यात्मक समन्वय की इकाई है। अच्छा, यहाँ पर हम फिगर के माध्यम से इस कंसेप्ट को मैं समझा रहा हूँ, थोड़ा सा समझिए। देखिए, ये है न्यूरॉन। क्या है? न्यूरॉन। अब यही बहुत सारे न्यूरॉन जो है ना हमारे शरीर में जाल की तरह फैला हुआ है, और यही न्यूरॉन हमें चींटी काटने का एहसास या फिर हमें पीटाने का एहसास या फिर हम किसी को पीट रहे हैं और हमें समझ में आ रहा है कि हम पीट रहे हैं, तो ये समझदारी हमारे अंदर कोई तो है जो हमारे शरीर के अंदर है जो इस समझदारी को या फिर पिटाने का या फिर चींटी काटने का एहसास करवा रहा है, तो यही है न्यूरॉन। देखिए, इसको मैंने जूम करके बड़ा कर दिया है और इस फिगर के माध्यम से इस कंसेप्ट को मैं समझा रहा हूँ। देखिएगा, ये न्यूरॉन है, ठीक है ना। एक इकाई भाग को मैं यहाँ पर दिखाने की कोशिश किया हूँ। देखिए, न्यूरॉन की संरचना कुछ इस तरीके से होगी। अगर आपको एग्जाम में पूछ दे कि तंत्रिका तंत्र का एक या तंत्रिका कोशिका का एक चित्र बनाइए तो आप ऐसा ही बनाएंगे। यहाँ देखिए, सबसे पहला बात ये अग्रभाग, ये हो गया मध्य भाग और ये हो गया पश्च भाग, ठीक है ना। इसके तीन भाग हो गए। पहले वाले जो अग्रभाग में है इसमें क्या क्या पाया जाता है, तो देखिए ये जो है ना, ये धागानुमा संरचना, इसको हम लोग द्रुमिका कहते हैं। और यहीं पर सबसे पहले सूचना एक्सेप्ट होता है, मतलब यहीं पर सूचना गेन किया जाता है। मतलब अगर हमने सपोज मान लीजिए कि हम अपने ही हाथ से अपने ही को चींटी काट रहे हैं, तो सबसे पहले अगर हम चींटी काटेंगे तो यहाँ न्यूरॉन है, क्या है, यहाँ न्यूरॉन है, और इस न्यूरॉन के जो ये आगे वाला भाग है ना, अग्रभाग, ये वाला आगे वाला भाग, तो इसका जो द्रुमिका वाला पार्ट है, यानी कि ये जो धागानुमा संरचना है ना, सबसे पहले अगर हम चींटी काटेंगे तो इस द्रुमिका को खबर होगा, अच्छा किसी ने चींटी काटा, अच्छी बात है। यहाँ पर देखिए क्या होगा, सबसे पहले द्रुमिका को खबर होगी, ध्यान से समझिएगा, ये अग्रभाग है और ये अग्रभाग का जो ये दिख रहा है द्रोमिका, यानी जो धागानुमा संरचना, इसको द्रोमिका कहते हैं, इंग्लिश में डेंड्राइट। सबसे पहले हम चींटी काटेंगे तो द्रोमिका के पास जाएगी, इस सूचना को ये एक्सेप्ट करेगा और उसके बाद से ये सूचना को, यानी चींटी काटने का एहसास कोशिका काय के अंदर भेजेगा, जिसको इंग्लिश में कहते हैं सेल बॉडी। अब ये क्या करेगा ना, इसमें छोटे छोटे कण पाए जाते हैं। अब यही कण सूचना को फिर यहाँ से यहाँ गया और इसी सूचना को लेकर के फिर उसके बाद से, ठीक है ना, ये क्या करेगा, इसी रास्ते से आगे बढ़ाएगा। अब यहाँ देखिए कोशिका के अंदर, ठीक है ना, केंद्रक पाया जाता है। जाहिर सी बात है कि कोशिका के अंदर केंद्रक पाया जाता है और भी बहुत सारे उसके कोशिकांग हैं जो हम कोशिका के स्पेशल नहीं पढ़ाना चाहते हैं, बल्कि हम बता दे रहे हैं कि कोशिका में केंद्रक भी पाया जाता है, इसलिए इसमें भी न्यूरॉन के अंदर केंद्रक है। तो केंद्रक हो गया, ये बीच वाले हिस्सा केंद्रक हो गया। अच्छा, यहाँ से सूचना देखिए, द्रुमिका से सबसे पहले चींटी काटने का जो एहसास हुआ वो सबसे पहले किसको पता चला, द्रुमिका को। उसके बाद से कहाँ गया ये सूचना, ये द्रुमिका जो है ना, इस सूचना को कोशिका काय के अंदर भेज दिया और ये कोशिका काय इसमें जो कण है ये क्या किया, सूचना को और आगे बढ़ाया। और यही देखिए, अब यही पार्ट पीछे जा रहा है, ठीक है ना, लास्ट में जा रहा है, तो इसको हम लोग कहेंगे तंत्रिकाक्ष, ठीक है ना, और अंत में जा रहा है, क्योंकि देखिए ये तंत्रिका का जो अंतिम शिरा का जो पार्ट है, ये अंतिम शिरा में जाने के लिए इधर से जा रहा है, तो इसलिए इस पतली नलिका को हम लोग क्या कहेंगे, इस पतली नलिका को तंत्रिकाक्ष कहेंगे, यानी एक्सॉन का ही पार्ट कहेंगे। और यहीं जा करके इधर लास्ट में लड़ीनुमा संरचना एक बना रहा है, जिसको हम लोग तंत्रिका का अंतिम शिरा कहेंगे। क्या कहेंगे, तंत्रिका का अंतिम शिरा कहेंगे, इसको भी एक्सॉन कहेंगे। अच्छा देखिए, यहाँ पर भी तंत्रिकाक्ष को मैंने एक्सॉन ही लिखा है इंग्लिश में, यहाँ पर भी तंत्रिका का अंतिम शिरा एंड ऑफ एक्सॉन है, यानी तो देखिए यही पार्ट जा रहा है और यहीं जा करके लास्ट में लड़ीनुमा संरचना बना रहा है, यानी ये तंत्रिका का अंतिम शिरा है। अच्छा, ये जो बेलन टाइप का है ना, इसको भी कोई सुरक्षा करने का काम कर रहा है, यहाँ पर देख रहे हैं ना, तो इसको कहेंगे मेलिन शीथ, इंग्लिश में भी मेलिन शीथ कहेंगे। अच्छा देखिए, ये जो दो बेलन है ना, ये अगला तीसरा भी बेलन है, इन बेलन के बीच रिक्त स्थान पाया जा रहा है, इन रिक्त स्थान को यानी बीच के अंतराल को नोड ऑफ रैनवियर कहते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए सूचना जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, ठीक है ना, अंतिम शिरा, तंत्रिका के अंतिम शिरा के पास सूचना चला गया। अब यहां पर क्या होगा कि सेम इसी तरह का न्यूरॉन इसके पीछे आकर के लगेगा, क्या होगा, पीछे लगेगा। सपोज मान लीजिए कि ये लग गया, ठीक है ना, ये लग गया और ये तंत्रिका का अंतिम सिरा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर बीच में चूंकि मान लीजिए कि ये एक न्यूरॉन हो गया, ये लास्ट वाला न्यूरॉन हो गया, ठीक है ना, तो इन दोनों के बीच जोड़ हो गया कि नहीं हो गया, ठीक है ना। तो इस तरीका से इस जोड़ को सिनेप्स कहते हैं और इस दरार को सिनेप्टिक दरार कहते हैं। खैर हम आपको बता रहे हैं, यानी मेरा कंसेप्ट ये था कि ये एक न्यूरॉन है, इस न्यूरॉन में सबसे पहले सूचना द्रुमिका के पास जाती है और यही द्रुमिका कोशिका काय के अंदर भेजता है और यही कोशिका काय, ठीक है ना, एक्सॉन के अंतिम सिरा के रास्ते होते हुए, ठीक है ना, यहाँ पर तंत्रिका का अंतिम सिरा, ठीक, यहाँ तक पहुंचाता है। और फिर यहाँ पर एक और न्यूरॉन रहता है जो यही न्यूरॉन, ठीक है ना, के पीछे एक और न्यूरॉन रहता है। इस तरीके से हमारे शरीर में पूरे जाल की तरह ये न्यूरॉन फैला रहता है और यही जाल की तरह फैलना, यही सिस्टम, यही तंत्र पूरा नर्वस सिस्टम कहलाता है, यानी पूरे नर्वस सिस्टम का निर्माण करता है। और इस तरीके से हमारे पूरे शरीर में सूचना का हस्तांतरण ब्रेन तक आसानी से इसी के द्वारा कर लिया जाता है। अब यहाँ पर थोड़ा सा समझ लीजिए, एक न्यूरॉन दूसरे न्यूरॉन, ठीक है ना, एक न्यूरॉन दूसरे न्यूरॉन के बीच रिक्त स्थान होता है जिसे सिनेप्स कहते हैं। यानी कि एक न्यूरॉन दूसरे न्यूरॉन, यानी एक न्यूरॉन के तंत्रिका का अंतिम सिरा और प्लस दूसरे न्यूरॉन के, ठीक है ना, ये अग्रभाग, यानी एक जगह रहेंगे, फिर इसके पीछे भी एक, तो यहाँ जो एक न्यूरॉन दूसरे न्यूरॉन के जो बीच हो रहा है ना, इस बीच के जो माने जोड़ बन रहा है, इसको हम लोग सिनेप्स कहते हैं। क्या कहते हैं? सिनेप्स कहते हैं। और इसी दरार को सिनेप्टिक दरार कहते हैं, या सिनेप्स का ये सिनेप्टिक दरार का ये नो प्रॉब्लम। अच्छा देखिए, सूचना का हस्तांतरण कैसे होता है, तो यहाँ पर विशेष हार्मोन के द्वारा, जिसे जिस हार्मोन का नाम है न्यूरोट्रांसमीटर, यानी कि सूचना का हस्तांतरण जो होता है ना, यानी यहाँ से यहाँ गया, यहाँ से फिर एक और न्यूरॉन के पास गया, फिर इसी तरीके से पूरे एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक होते हुए हमारे ब्रेन तक पहुंचता है। तो आखिर इन दो जोड़ों के बीच एक विशेष हार्मोन क्रिएट होता है, जिस हार्मोन का नाम है न्यूरोट्रांसमीटर। अच्छा, अंतिम शिरा एवं द्रुमिका के बीच कुछ रसायनों का विमोचन होता है और रसायनों का विमोचन विद्युत आवेश के द्वारा होता है, यानी कि यहाँ और यहाँ माने तंत्रिका के अंतिम शिरा और इस न्यूरॉन के अग्रभाग, इन दोनों के बीच जो जोड़ होता है ना, यहाँ पर सिनेप्टिक दरार में विशेष हार्मोन के द्वारा सूचना का हस्तांतरण तो होता है, लेकिन सूचना का जो हस्तांतरण होता है ना, कुछ उसी समय में रसायनों का विमोचन होता है, कुछ केमिकल रिएक्शन होता है, और ये केमिकल रिएक्शन विद्युत आवेश की तरह होता है। जिस तरीके से इलेक्ट्रॉन बड़ा ही तेजी से एक जगह से दूसरे जगह भागता है, मतलब कि आप सोच सोचिए थोड़ा देर के लिए, आप मान लीजिए कि अपने घर पर है और आपके घर से 500 किलोमीटर दूर ट्रांसफार्मर है और वहां से तार, वहां से बिजली का तार का मतलब पोल से होते हुए आपके बिल्डिंग तक पहुंचा है और उस बिल्डिंग से आपने कनेक्शन लिया है और अपने घर में लाइट को आप देखते होंगे। जैसे वहां लाइट ऑन होता है ना, ट्रांसफार्मर से पावर हाउस से जैसे ही लाइट वहां से चलता है, इलेक्ट्रॉन कितना तेजी से आता है, इन अ सेकेंड आप अपने पलक को झपकाएंगे, एकदम एक माने सेकेंड से भी कम समय में इलेक्ट्रॉन दौड़ते हुए आप तक पहुंचता है और बिजली आ जाती है और आपके बल्ब जलने लगते हैं। इन द सेम वे यहाँ पर भी विद्युत आवेश होता है और यहाँ पर एक रासायनिक विमोचन के द्वारा, विद्युत आवेश के द्वारा हमारे सूचना का स्थानांतरण बड़ा ही तेजी से एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक जाता है और फिर हमारे ब्रेन तक पहुंचता है।
तो चलिए बिना देर के हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को देख लेते हैं। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है मानव मस्तिष्क। जी हाँ, बहुत ही जबरदस्त और बायोलॉजी के हिसाब से नहीं बल्कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। जी हाँ, देखिए अगर बात करें मानव मस्तिष्क की तो ये एक विशेष प्रकार की हड्डी के द्वारा इसको रक्षित किया जाता है, जिस हड्डी का नाम है क्रेनियम नामक हड्डी। और इसका जो सेकंड रक्षक वाली जो हड्डी है ना, जिसको हम लोग बोलते हैं मेनिंजोइड। जी हाँ, तो इस चीज़ को दिमाग में बस रखिएगा और हम इस चीज़ को लिखे नहीं, बस इतना ही आपको ध्यान में रखना है कि ब्रेन एक ऐसा सिस्टम है
जिस सिस्टम के माध्यम से हमारे पूरे बॉडी का कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन होता है। जी हाँ, और इससे थोड़ी देर पहले हम यही समझा रहे थे कि हमारे शरीर में नर्वस सिस्टम बिल्कुल जाल की तरह फैला हुआ है और इन्हीं नर्वस सिस्टम के माध्यम से सूचना का हस्तांतरण बड़ा ही आसानी से होता है। और ये सूचना जब ब्रेन तक जाती है ना, तो ब्रेन जो है ना इसकी प्रतिक्रिया प्रतिक्रिया करवाता है। तो फाइनली हमारा जो टॉपिक है ब्रेन, ठीक है ना, ह्यूमन ब्रेन, जो बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक है और इसको हम लोग चलिए समझते हैं। देखिए अगर ब्रेन को हम बात करें तो ब्रेन को यहाँ पर हम दिखाने की कोशिश किए हैं। ये वाला जो हिस्सा है ना, ये वाला मैं ब्लैक से थोड़ा सा चिन्हित करूँ, ये जो आगे वाला हिस्सा है ना इसको अग्र मस्तिष्क कहते हैं, और ये जो देख रहे हैं ना ये बीच वाला, इसको हम लोग मध्य मस्तिष्क कहते हैं, और ये जो पीछे देख रहे हैं ना इसको पश्च मस्तिष्क कहते हैं। बस आसान है, ठीक है ना। और ऐसे आप बनाना चाहें तो इस तरीके से बना देंगे। और देखिए इसको चलिए हम लोग समझते हैं, बिल्कुल चीड़ फाड़ के हम लोग एक एक टॉपिक को बहुत ही अच्छे ढंग से समझते हैं। देखिए जो अग्र मस्तिष्क होता है ना, जो अग्र मस्तिष्क, ये देखिए क्या होता है, ये जो आगे वाला हिस्सा है इसका तीन भाग होता है। पहले वाले भाग को कहते हैं सेरिब्रम। क्या कहते हैं? सेरिब्रम। अब देखिए सेरिब्रम का काम क्या होता है। देखिए हमारा जो अग्र मस्तिष्क है, मस-, मध्य मस्तिष्क है और जो पश्च मस्तिष्क, हमने जो मानव मस्तिष्क को तीन हिस्सों में बांट दिया और इन तीनों के कुछ अपना अलग-अलग पार्ट है, सबका अपना अलग-अलग कार्य भी है। देखिए अगर अग्र मस्तिष्क की बात करें तो इसके सबसे आगे वाला पार्ट की बात करें, यानी अग्र मस्तिष्क के तीन पार्ट हैं, अग्र मस्तिष्क के तीन पार्ट है, सेरिब्रम, थैलेमस और हाइपोथैलेमस। तो बात करते हैं अग्र मस्तिष्क के सेरिब्रम का। तो आखिर सेरिब्रम का कार्य क्या है? तो देखिए ये जो होता है ना, ये मेमोरी बोले तो यादाश्त, और बोले तो जिज्ञासा, बोले तो नई नई सोच को उत्पन्न करता है। यानी हमारे अंदर जो सोच आती है, ठीक है ना, ये हमारे कहाँ से इसका कार्य होता है? सेरिब्रम के द्वारा। यानी सेरिब्रम के द्वारा ही हम नई नई चीज़ों के बारे में सोच पाते हैं। अगर हमारा सेरिब्रम स्ट्रांग है तो हम नई नई चीज़ों के बारे में सोच पाएंगे, हमारी यादाश्त अच्छी रहेगी, आप कुछ भी कहो याद रहेगी, हम कुछ भी आपको पढ़ाएं आपको याद रहेगी। अगर आपका सेरिब्रम स्ट्रांग है तो आपके अंदर नई नई जिज्ञासा आएगी, कुछ नया करने को मन करेगा, यानी जब आपका सेरिब्रम स्ट्रांग है तो। चलिए बिना देर के हम लोग अग्र मस्तिष्क के दूसरे पार्ट को समझते हैं जिसका नाम है थैलेमस। अब देखिए ये थैलेमस जिसका, देखिए अग्र मस्तिष्क का ये जो सेकेंड पार्ट है ना थैलेमस, ये क्या क्या इसका कार्य है? तो ये बाहरी वातावरण को आभास कराता है, जैसे कि गर्मी, ठंडी, चुभन, पिटाई। अब देखिए ये बड़ा अच्छी टॉपिक है, देखिएगा एक्चुअली क्या होता है ना कि ये जो अगर हमारा थैलेमस जो होता है ना, थैलेमस, ये अग्र मस्तिष्क का जो सेकंड पार्ट होता है थैलेमस, ये थैलेमस क्या करता है बाहरी वातावरण का, यानी कि आप मान लीजिए कि अभी ठंडी का माहौल चल रहा है तो ठंडी का आभास आपको हो रहा होगा, आपको माने फील हो रहा होगा कि हाँ ठंडी बहुत ज़्यादा है, ठीक है, तो आप स्वेटर वगैरह पहनते होंगे, ठीक है ना, स्वेटर से भी काम नहीं चलता होगा तो डबल स्वेटर पहनते होंगे, ठीक है ना, उसके बावजूद भी अगर काम नहीं चलता होगा तो जैकेट वगैरह पहन लेते होंगे। तो कुल मिला जुला करके ठंडी का आभास कौन कराता है? थैलेमस कराता है। और तो और अगर गर्मी का मौसम आता है तो फिर आपको गर्मी का एहसास कौन कराता है? कैसे आपको पता चलता है कि गर्मी का मौसम आ गया? कहीं ना कहीं से अगर आपके अंदर थैलेमस एक्टिव है तो वो आपको आभास कराता है कि हाँ गर्मी का मौसम आ गया। अगर जिसका थैलेमस अच्छा नहीं होता है उसको ना गर्मी का एहसास होता है ना ठंडी का। जैसे आप भैंस वगैरह को देखे होंगे, ठीक है ना, भैंस वगैरह ठंडी से उसको असर नहीं, गर्मी से उसको कोई असर नहीं, मतलब बहुत थोड़ा सा उन लोग का थैलेमस जो होता है ना उतना एक्टिव नहीं रहता है, जिसके कारण ना उसे ज़्यादा मतलब गर्मी का ही एहसास हो पाता है और ना ही ज़्यादा ठंडी का ही, ठीक है ना। अब बात करते हैं चुभन और पिटाई। देखिए अगर जिसका थैलेमस अच्छा नहीं होता है ना उसको थुर थार के बराबर कर दो, मतलब उसको कोई मतलब फर्क नहीं पड़ेगा, ना उसको किसी तरीके से पिटाई का समझ होगा और ना ही उसे किसी तरीके की चुभन की और ना ही उसे दिल टूटने का एहसास होगा, <laughs> मतलब कुछ भी नहीं, समझ रहे ना। माने बाहरी, बाहरी वातावरण का हर तरीके का अगर आभास उसे होने की बात आएगी तो ये थैलेमस से ही कंट्रोल किया जाता है। अब बात करते हैं अग्र मस्तिष्क का तीसरा पार्ट, ठीक है ना। ये शरीर के अंदर के टेम्परेचर को आभास कराता है, शरीर के अंदर। अब ये जो था थैलेमस वो बाहर के वातावरण को आभास करा रहा था, लेकिन हाइपोथैलेमस क्या है, देखिएगा ध्यान रखिएगा, ये थैलेमस है, ये हाइपोथैलेमस है, लेकिन अग्र मस्तिष्क का जो तीसरा पार्ट हाइपोथैलेमस है ये शरीर के अंदर के चीजों को आभास कराता है, जैसे कि प्रेम, भूख, प्यास इत्यादि। अगर आपको किसी के प्रति दया आ रही है, किसी के प्रति रोना आ रहा है, मान लीजिए कोई मर गया, ये बातें आपको सुनाई दिया, आपको समझ आया, ठीक है ना, तो ये हाइपोथैलेमस के द्वारा ही जो है ना इसको कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का काम चलता है, मतलब ये हाइपोथैलेमस के द्वारा ही कंट्रोल किया जाता है। जैसे अगर कोई मर गया ना तो आपकी आंखों से आंसू गिरने लगता है। किसी के प्रति अगर आपके अंदर प्रेम जग रही है, किसी के प्रति आपके अंदर दया आ रही है, तो ये हाइपोथैलेमस के प्रति ही क्या किया जाता है, इसका कार्य किया जाता है, ठीक है ना। अगर आपको भूख लग रही है, प्यास लग रही है, इस सबका कार्य किसके द्वारा किया जाता है, हाइपोथैलेमस के द्वारा किया जाता है। अब आते हैं मध्य मस्तिष्क, यानी मानव मस्तिष्क का सेकेंड पार्ट मध्य मस्तिष्क, और इसका भी अपना दो पार्ट होता है। पहला पार्ट है कर्पोरा और सेकंड पार्ट है सेरिब्रल पेंडिकल। अब देखिए कर्पोरा का काम क्या है बाबू, तो कर्पोरा का काम है देखने सुनने के बाद सूचना को सेरिब्रम तक पहुंचाना। यानी अगर हम अपने आंखों से देखते हैं, कान से सुनते हैं, या जो कुछ भी, देखिए आंखों से देखने के बाद या कान से सुनते हैं तो सुनने के बाद कुछ तो रिएक्शन होना चाहिए ना, तो इसका रिएक्शन करने का परमिशन कहां से मिलता है, ये कर्पोरा माने आंखों से देखी हुई चीजों को और कान से सुनी हुई बातों को, ये दोनों को ट्रांसफर कहां करता है, सेरिब्रम के पास। और सेरिब्रम क्या करता है, मेमोरी, जिज्ञासा और नई नई सोच के बारे में उत्पन्न कराता है, ठीक है ना, नई नई सोच के बारे में ये निर्णय करवाता है। तो कहीं ना कहीं से ये जो सेरिब्रम है ना, ये सेरिब्रम क्या करता है, क्या करना चाहिए नहीं करना चाहिए, ये सेरिब्रम तय करता है। यानी कर्पोरा क्या किया, मान लीजिए अगर आपने किसी को बुरा करते हुए देख लिया, देखने के बाद आपके अंदर ये बातें आई कि अरे यार ये बुरा कर रहा है, ठीक है ना, या फिर मान लीजिए कि अगर किसी का गाली देते हुए अगर आपने सुन लिया तो क्या हुआ, अरे यार ये गाली गाली दे रहा है, ठीक है ना, तो ये क्या करता है, ये कर्पोरा सेरिब्रम को भेजता है। अब उस पर जो है ना सेरिब्रम क्या करता है, अब उस पर प्रतिक्रिया करता है। अब ये सेरिब्रम परमिशन देगा कि आपको करना क्या चाहिए, ठीक है ना, तो फिर उस पर आप कोई एक्शन लेते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ देखिए सेरिब्रल पेंडिकल की बात करते हैं, यानी मध्य मस्तिष्क का जो सेकंड पार्ट है, ये कनेक्टेड टू स्पाइनल कॉर्ड। ये जो हमारा स्पाइनल कॉर्ड होता है ना, ये स्पाइनल कॉर्ड से कनेक्ट रहता है, यानी स्पाइनल कॉर्ड इज मतलब ये एक सेकंड ब्रेन के नाम से जाना जाता है, और यही स्पाइनल कॉर्ड के माध्यम से हमारा हाथ पांव वगैरह चलता है। तो ये जो सेरिब्रल पेंडिकल जिसका सही रहता है ना, उसका मतलब समझिए तो हाथ पांव अच्छा से चलता है, यानी हाथ पांव का कंट्रोल सेरिब्रल पेंडिकल के द्वारा होता है, जो स्पाइनल कॉर्ड से कनेक्ट रहता है। अब बात करते हैं पश्च मस्तिष्क की, बहुत ही जबरदस्त है, सुनिएगा। पश्च मस्तिष्क की जो दो पार्ट होता है ना, इसको भी हम लोग समझ लेते हैं। इसका पहला भाग है सेरिबेलम और दूसरा है मेडुला, ठीक है ना। यहाँ देखिए सेरिबेलम की बात करें तो ये बॉडी को बैलेंस करता है। देखिएगा जितने भी ड्रिंकर लोग होते हैं ना, जो वाइन वगैरह पीते हैं, जो ताड़ी शराब वगैरह या फिर मान लेते हैं कि कोई भी नशा करते हैं ना, तो उसका सेरिबेलम जो है ना थोड़ा देर के लिए मतलब निष्क्रिय हो जाता है, जिसके कारण वो मतलब आ, क्या बोलते हैं ना, मतलब हिलते डोलते चलते हैं। और उसे जब पूछिएगा ना, उसे बात कीजिएगा तो वो हिलते डोलते ही बात करेंगे। और जब हिलते डोलते बात करेंगे ना, तो जब आप पूछेंगे कि मतलब आप इतना हिल डोल क्यों रहे हैं, तो वो कहेंगे मैं नहीं हिल डोल रहा हूँ, एक्चुअली आज ऐसा भी लग रहा है कि मतलब धरती डोल रही है। मतलब जिसका सेरिबेलम थोड़ा सा निष्क्रिय हो जाती है या काम करना बंद कर देता है ना, तो कुल मिला जुलाकर उसके बॉडी का बैलेंस खुद खो देता है और वो हिलते डोलते चलता है। तो ये मान करके चलिए कि जिसका सेरिबेलम स्ट्रांग होता है, जैसे आप देखे होंगे खेल मदारी में जो आ, आ, लड़के होते हैं या लड़कियां जो रस्सी पर चलकर दिखाते हैं, कहीं ना कहीं से उसका सेरिबेलम बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होने के कारण ही वो चल पाता है। तो जो बॉडी को बैलेंस करता है वो सेरिबेलम का काम है। अब बात करते हैं मेडुला को। तो देखिए मान लीजिए कि इसका काम है मेटाबॉलिक को कंट्रोल कर, यानी मेटाबॉलिक कैटाबॉलिक को कंट्रोल करता है। यानी कि अगर मान लीजिए अगर हम खाना खा लिए, खाना खा लिए तो खाना क्या होता है ना, मुख गुहिका से होते हुए हमारे आमाशय में जाता है। आमाशय में जाने के बाद भोजन क्या करता है ना, देखिए एक बात समझ लीजिए, एक्चुअली हम लोग जो भोजन करते हैं ना, तो देखिएगा आप थोड़ा सा, या आपने पूर्व से भी सुने होंगे कि खाना अगर आप टेंशन में खा रहे हैं ना तो वो खाना शरीर में नहीं लगता है। पता है क्यों? क्योंकि आप किसी बात को लेकर के बड़ा चिंतित है, सोच रहे हैं, टेंशन में है ना, तो आपका दिमाग जो है ना उसी बात को लेकर के बड़ा चिंतित हो रहा है, जिसके कारण आपका दिमाग उसी टास्क को कंप्लीट करने में बिजी है, जिसके कारण आपका भोजन का पाचन सही तरीके से नहीं हो पाता है। तो यहाँ से डायरेक्ट एक बात क्लियर हो रही है, ये बायोलॉजी खुद इस बात को क्लियर कर रहा है कि जो मेडुला होता है ना, यानी ब्रेन का जो पश्च मस्तिष्क का जो सेकेंड भाग होता है ना, ये आपके मेटाबॉलिक कैटाबॉलिक को कंट्रोल करता है, यानी आपके खान पान यानी आपके डाइजेशन सिस्टम को ये कंट्रोल करता है। सोचिए तो अब जो हमारे पूर्वज कहते हैं, भले वो नहीं पढ़े लिखे हों या पढ़े भी लिखे हों, जो हमारे पूर्वज होते हैं वो पढ़े लिखे भी होते हैं और नहीं भी पढ़े लिखे होते, लेकिन आप सुने भी होंगे कि यार जो टेंशन में आदमी खाना खाता है ना तो शरीर में नहीं लगता है। रीजन इज दैट कि आपका दिमाग किसी और बातों को सोच रहा होता है, जिसके कारण वो जो दिमाग का जो मेडुला वाला पार्ट है ना, जो मेटाबॉलिक और कैटाबॉलिक को कंट्रोल करता है, वो कंट्रोल करने की क्षमता को खो देता है और यह किसी और काम में बिजी हो जाता है, जिसके कारण आपके भोजन का पाचन सही तरीके से नहीं होता है और पेट में तरह तरह के मतलब जो है ना प्रॉब्लम क्रिएट होने लगते हैं, पेट में उसका डाइजेशन सही तरीके से नहीं होने के कारण पेट में गैस बनने लगते हैं। तो कहीं ना कहीं से अगर हम किसी बात को लेकर के चिंतित नहीं है, कुछ टेंशन में नहीं है और बड़े हंसी खुशी से अगर हम खाना खा रहे हैं और ये समझ कर खा रहे हैं कि ये खाना हमारे ये हमारा जो भोजन है, ये हमारा जो खान पान है, ये हमारे सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है और बहुत ही अच्छे ढंग से बड़े ही खुशी से अगर हम खा रहे हैं ना, तो हमारा मेडुला जो है ना उस पर जाकर के वर्क करता है और भोजन का सही तरीके से पाचन कराता है और भोजन सही तरीके से पच जाता है। तो ज़रा सोचिए कि अगर आप टेंशन में खाना खा रहे हैं तो क्या वो खाना शरीर में लगेगा? नहीं लगेगा, क्योंकि आपका डाइजेशन का जो सिस्टम है ना वो बिगड़ जाएगा और पूरी तरीके से भोजन का पाचन नहीं हो पाएगा और पेट में गैस बनने लगेगा। इसलिए आप कभी भी खाना खाएं, खुशी खुशी खाना खाएं और खाना खाने के बाद भी खुश रहें और खाना खाने से पहले भी खुश रहें। तो मेडुला क्या करता है, आपके मेटाबॉलिक और कैटाबॉलिक को कंट्रोल करता है, यानी आपके डाइजेशन सिस्टम को कंट्रोल करता है। तो यहां तक हो गया आपका पूरा मानव मस्तिष्क का पूरा का पूरा जो है ना हर एक एक कंसेप्ट को मैंने समझाने की कोशिश किया, आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए बिना देर के हम लोग नेक्स्ट टॉपिक देख लेते हैं। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है पादप में समन्वय। जैसे कि जंतुओं में जो नियंत्रण एवं समन्वय जो होता है उसका जो नियंत्रण एवं समन्वय बोले तो कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का जो कार्य होता है वो हार्मोन के द्वारा होता है। तो पादपों में भी एक विशेष रसायन के द्वारा बोले तो ये भी एक विशेष हार्मोन के द्वारा भी कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का काम चलता है। तो चलिए इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। पादपों में जो समन्वय होता है ना वो विशेष हार्मोन के द्वारा, जिसे पादप हार्मोन या फाइटो हार्मोन कहते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए इसका जो कार्य क्षेत्र होता है ना ये वृद्धि करना होता है। क्या होता है? वृद्धि करना। लेकिन अगर इसकी गति की बात करें कि इसकी गति कैसी होती है तो मंद होती है। अगर जंतुओं के कंपेरिजन में देखा जाए, मतलब हम लोग मानव में जो अगर नियंत्रण और समन्वय जो होता है ना, हमारी जो कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन जो ब्रेन के द्वारा होता है ना, और जो उसमें तंत्रिका तंत्र भी जो शामिल होते हैं और जो सूचनाओं को हस्तांतरण कराते हैं वो बड़ा ही तेजी से होता है। यानी जो भी हम लोग के अंदर जो गतिविधि होती है ना वो बहुत फास्ट होती है। लेकिन पादपों में जो गति होता है ना वो बहुत, बहुत धीरे होता है मानव की अपेक्षा, यानी कि जीव जंतुओं की अपेक्षा पादप में जो है ना उसका जो मोशन होता है ना, उसकी जो गति होती है वो मंद होती है। तो देखिए बीज से बाहर आना ये भी एक प्रकार की गति है। उद्दीपन के लिए तत्काल अनुक्रिया ये भी गति है, ठीक है ना। वृद्धि प्रेरित गति ये भी है। जैसे इसका एग्जाम्पल है आरोही का पौधा। आरोही के पौधा के लिए अगर आप कोई सहारा देते हैं तो उसकी वृद्धि होना शुरू हो जाती है, तो ये भी एक प्रकार की गति दे-, देखी जाती है। और अनुवर्तन की भी घटना देखी जाती है। यहाँ पर एक सवाल बनता है कि अनुवर्तन किसे कहते हैं। तो देखिए अनुवर्तन की अगर डेफिनेशन लिखना होगा तो बहुत ही सरल भाषा में हम लोग लिख सकते हैं कि बाहरी कारकों से, यानी बाहरी कारणों से होने वाली पौधों में गति को, सुनिएगा ध्यान से, बाहरी कारकों के कारण पौधों में होने वाली गति को अनुवर्तन कहते हैं। तो पौधों में कौन-कौन सी गति होती है भाई? प्रकाश अनुवर्तन होती है, गुरुत्वानुवर्तन होती है, रासायनिक अनुवर्तन होती है, जलानुवर्तन होती है। तो चलिए बात करते हैं प्रकाश अनुवर्तन किसे कहते हैं। इसमें जानते हो क्या होता है बाबू? इसमें होता है प्रकाश अनुवर्तन में, इसमें पौधे प्रकाश की ओर गति करते हैं। देखिए पौधा ले लीजिए, किसी मतलब टब के अंदर आ, मिट्टी वगैरह रख करके अगर पौधा को बहुत बढ़िया से जो है ना उसका जो है ना कि अगर मतलब पौधे बड़े हो गए हैं तो उसको कभी प्रकाश की ओर लेकर के रखिए, मतलब आपको रखने की जरूरत नहीं है। आप जब खिड़की के पास रखेंगे ना तो जिधर से प्रकाश आएगी ना पौधे उधर की तरफ झुकते हुए नजर आएंगे। तो ये क्या है? ये एक प्रकाशानुवर्तन की घटना है। यानी इसमें पौधे क्या करते हैं? प्रकाश की ओर गति करते हैं। मतलब इसका डायरेक्ट तात्पर्य है कि पौधे जो है ना प्रकाश की ओर झुकते हैं, यानी प्रकाश की ओर झुक करके प्रकाश ग्रहण करते हैं। तो इस प्रकार की गति प्रकाशानुवर्तन कहलाती है। अब बात करते हैं गुरुत्वानुवर्तन। ये क्या है? तो पौधे गुरुत्वाकर्षण की दिशा में गति करते हैं। मतलब कि पौधे अगर हैं तो पौधे की जितनी भी जड़ें हैं ना, जहां पर नमी होगी ना वहां पर वो सबसे ज्यादा जो है ना आ, मतलब प्रेरित होने की मतलब आ, घटना आपको दिखाई देगी। मतलब कि गुरुत्वानुवर्तन में ये देखा जाता है कि पौधे जो है ना, पौधे गुरुत्वाकर्षण की दिशा में गति करते हैं। गुरुत्वाकर्षण बल किसमें पाया जाता है? पृथ्वी के अंदर, यानी इस धरती के अंदर गुरुत्वाकर्षण बल पाया जाता है। इसका डायरेक्ट तात्पर्य है कि पौधे जो है ना उसकी जड़ें वो कभी भी मिट्टी की ओर जो है ना गति करती है, इसलिए हम इसे कह सकते हैं कि पौधे गुरुत्वाकर्षण की दिशा में गति कर रहे हैं, अर्थात ये एक गुरुत्वानुवर्तन घटना है, गुरुत्वानुवर्तन घटना है। अब बात करते हैं अगला, ठीक है ना, अगला भी जो गति है, ठीक है ना, अनुवर्तन की ही गति है। तो ये रासायनिक अनुवर्तन। रासायनिक अनुवर्तन में क्या होता है भाई? ये पौधे रासायनिक उद्दीपनों के द्वारा होता है। रासायनिक उद्दीपन जैसे बोले तो परागकण का बीजांड में प्रवेश करना, ये भी एक प्रकार की गति है, ठीक है ना। अब यहाँ पर बात करते हैं जलानुवर्तन। तो जलानुवर्तन से डायरेक्ट इस, इसी में डायरेक्ट नाम है जल, ठीक है ना। तो पौधों में जल, देखिए पौधे जितने भी होते हैं ना वो जल की ओर गति करते हैं। पौधे क्या करते हैं? जल की ओर गति करते हैं, यानी जिधर नमी बने रहेगी। एक तो हम लोगों ने देखिए जलानुवर्तन और गुरुत्वानुवर्तन में क्या अंतर देखा।
ये तो जहां पर नमी बने रहेगी वहां तो मतलब इसकी जड़ें जाएंगी ही जाएंगी, लेकिन इसकी जड़ें मतलब जो है ना मिट्टी की ओर आकर्षित होते हैं, इसका मतलब कि ये गुरुत्वानुवर्तन की घटना हो रही है। और यहां पर जलानुवर्तन की घटना कैसे हो रही है कि पौधे मिट्टी की, पौधे की जड़ें जो है ना वो मिट्टी की ओर तो आकर्षित हो ही रहे हैं, लेकिन जहां नमी है ना, अगर मान लीजिए कि ये, ये मिट्टी है और पौधे की ये तना है और इसकी जो जड़ें हैं ना, ये जड़ें, तो जड़ें तो नीचे की तरफ होंगी ही, ठीक है, लेकिन अगर इधर नमी है ना तो सबसे ज्यादा जड़ें इधर की ओर जाएगी और इसी घटना को हम जलानुवर्तन की घटना कहते हैं। तो I hope कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया। अब चलिए जो हम लोग, अ, पादपों में जो समन्वय, जो, अ, समन्वय का जो काम फाइटो हार्मोन या पादप हार्मोन के द्वारा जो होता है, अब चलिए पादप हार्मोन और फाइटो हार्मोन को भी समझ लेते हैं। तो चलिए बिना देर के हम लोग फाइटो हार्मोन, पादप हार्मोन को पांच वर्गों में विभाजित करके समझ लेते हैं कि आखिर ये हार्मोन किन किन तरीकों से काम करते हैं। तो यहां पर देखिए, रासायनिक संगठन तथा कार्यविधि के आधार पर हार्मोन को, यानी किसको, पादप हार्मोन को पांच वर्गों में बांटा गया। कितने? पांच वर्गों में। पहला को ऑक्सिन कहेंगे, दूसरा को जिब्रेलिन, तीसरे को साइटोकाइनिन और चौथा को एब्सिसिक एसिड और पांचवा को एथिलीन। देखिए हर किसी का अपना कार्य क्षेत्र होता है। देखिए ऑक्सिन जो है ना, जो ये एक ऐसा पादप हार्मोन है ना जो वृद्धि एवं उत्पादन के लिए जिम्मेदार है, ठीक है ना। जिस तरीके से हमारे शरीर के अंदर सभी तरह के हार्मोन पाए जाते हैं और उन सभी तरह के हार्मोन अलग-अलग कार्यविधि है, उसी तरीका से ये भी जो पांच तरह के जो हार्मोन है ना, ये आपसे ऑब्जेक्टिव में भी पूछ लेता है, जो जंतु हार्मोन और पादप हार्मोन दे देता है और उसमें ऑब्जेक्टिव पूछ लेता है कि इनमें से कौन जो है ना पादप हार्मोन का एक उदाहरण है, तो आपको देना पड़ता है। अगर ये पांच हार्मोन को नाम याद कर लेते हैं ना तो आपको छांटना बहुत आसान हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ऑक्सीन जो है ना, ऑक्सीन ये एक ऐसे पादप हार्मोन है जो वृद्धि के लिए जिम्मेदार होता है, यानी कि वृद्धि करवाएगा, ठीक है ना, या फिर उस पौधे का उत्पत्ति करवाएगा। अच्छा, जिब्रेलिन्स की बात करें तो जिब्रेलिन एक ऐसा पादप और फाइटो हार्मोन है जो कि लंबाई के लिए जिम्मेदार होता है, यानी पौधे की लंबाई तो बढ़ना चाहिए, है ना। अच्छा, साइटोकाइनिन एक ऐसा पादप हार्मोन है जो कोशिका विभाजन का काम करता है। जिस तरीके से हमारे शरीर के अंदर जो सेंट्रोसोम लीवर के अंदर पाया जाता है और वो कोशिका विभाजन का काम करता है, इन द सेम वे साइटोकाइनिन भी जो है ना ये एक ऐसा पादप हार्मोन है जो कोशिका विभाजन का कार्य करता है। मतलब कि पौधे की अगर क्षति हो गई तो वहां पर फिर से वो अपना एक टहनी का या फिर एक अपना मतलब जो है ना अपने आप को विकास कर लेगा, और इसी को हम लोग कहते हैं कोशिका विभाजन। अच्छा, अगला जो हार्मोन है वो है एब्सिसिक एसिड। ये एक ऐसा हार्मोन है ना जो वृद्धि रोधक का काम करता है। मान लीजिए कि पौधे अगर बढ़ते बढ़ते चले जाएं, बहुत बड़ा हो जाए, तो उसको तो रोकने का तो कोई तो होना चाहिए हार्मोन जो उसको रोके। हमारे शरीर के अंदर भी कोई हार्मोन है जो वृद्धि रोधक का काम करता है। इन द सेम वे पौधों के अंदर भी एब्सिसिक एसिड एक ऐसा हार्मोन है जो क्या करता है, वृद्धि रोधक का काम करता है, यानी कि ऑक्सीन और जिब्रेलिन्स के खिलाफ जाकर के, यानी उसके उल्टे में जाकर के काम करता है। अब एथिलीन की बात करते हैं, ये गैसियस फॉर्म एक हार्मोन है जो फलों को पकाने हेतु जिम्मेदार होता है। तो I hope कि यहाँ तक आपको बहुत ही अच्छे ढंग से पादप हार्मोन को समझ लिए होंगे। तो चलिए बिना देर के हम लोग नेक्स्ट टॉपिक जंतुओं के हार्मोन के बारे में समझ लेते हैं, जैसे कि हम आपको समझाने के लिए बोर्ड पर बहुत ही अच्छे ढंग से लिख दिए हैं। देखिए यहाँ पर है जंतुओं में हार्मोन। जैसे कि हम जिस तरीके से पादप हार्मोन के बारे में समझे कि और अलग अलग हार्मोन अलग अलग क्रियाविधि अपना दिखा रहे थे, उसी तरीके से हम जंतुओं में भी कुछ हार्मोन पाए जाते हैं जिस हार्मोन का अलग अलग कार्य क्षेत्र होता है। तो देखिए जंतुओं में जो हार्मोन है ना, ये शारीरिक क्रियाओं के नियंत्रण और समन्वय में प्रयुक्त रसायन हार्मोन कहलाते हैं। देखा इसका डिफिनेशन, हार्मोन क्या है भाई? अगर सवाल बनता है कि हार्मोन क्या है, तो शारीरिक मतलब शरीर के अंदर होने वाली जो भी क्रियाएं होती हैं, शरीर के अंदर जो भी होने वाली क्रियाएं होती है ना, उसके नियंत्रण और समन्वय के लिए ये क्या होते हैं, मतलब ये नियंत्रण और समन्वय के लिए ही होते हैं। तो समन्वय में प्रयुक्त रसायन हार्मोन कहलाते हैं। यह हार्मोन, यह हार्मोन अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा स्रावित होते हैं। देखिए दो तरह के हार्मोन क्रिएट होते हैं, एक अंतःस्रावी और एक बहिःस्रावी। तो बहिःस्रावी मतलब जो बाहर दिखाई दे रहा हो, और अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा जो हार्मोन स्रावित होता है वो अंदर ही अंदर अपना क्रियाविधि करता है, मतलब अपना जो भी क्रियाकलाप करना होता है वो अंदर ही अंदर, शरीर के अंदर जो भी हार्मोन क्रिएट होता है वो अंदर की चीजों को कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन करने का काम करता है। यहाँ पर देखिए ये विशिष्ट कार्बनिक यौगिक होते हैं जो अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा जो हार्मोन क्रिएट होता है ना, ये विशिष्ट कार्बनिक हो, यौगिक होते हैं। हार्मोन प्रेरक का कार्य करता है। प्रेरक का कार्य करना मतलब जो कुछ भी हम लोग करते हैं ना वो कहीं ना कहीं से जो माने करने के बाद जो चीजें अंदर फील होती है ना उस चीज का ये काम करवाता है, मतलब उस चीज का फीलिंग भी हमें करवाता है, ठीक है ना। अब आगे बात करते हैं मनुष्य में अंतःस्रावी ग्रंथियां, मतलब जितने भी अंतःस्रावी ग्रंथियों से निकलने वाले जो हार्मोन है वो अलग-अलग ग्रंथियों के माध्यम से हार्मोन निकलते हैं। तो चलिए उन ग्रंथियों के नाम देख लेते हैं। एक है पिट्यूटरी ग्लैंड, जिसको हम लोग कहते हैं मास्टर ग्रंथि के भी नाम से हम लोग जानते हैं। इसका स्थान बोले तो ये कपाल में होता है, कपाल बोले तो यहाँ पर, ठीक है ना। इसके दो मुख्य भाग होते हैं, एक होते हैं अग्रपिंडक और दूसरा होते हैं पश्चपिंडक। तो देखिए अग्रपिंडक और पश्च-, पश्चपिंडक, इन दोनों का अलग-अलग काम है। अग्रपिंडक जो होता है ना वो वृद्धि के लिए, लंबाई के लिए ये होते हैं, ठीक है ना। और प्लस इसका एक और भी काम होता है शुक्राणु अंडाणु का नियंत्रण करवाना। यानी हम जब, अ, युवा अवस्था में आते हैं ना, जब किशोरावस्था में आते हैं, यानी तेरह साल के बाद जब हम लोग किशोरावस्था में आते हैं, तो ये क्या करता है, ये अग्रपिंडक हमारे अंदर, अगर हम लोग मेल हैं तो शुक्राणु और फीमेल है तो मतलब, अ, अंडाणु का ये निर्माण करवाता है और उसका कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन करवाता है, ठीक है ना। मादा की स्तन में दूध का भी निर्माण करवाता है। अगर बच्चे या संतान, अ, मतलब संतान या संतति का जब जन्म दे देती है ना, तो उसके मतलब स्तन से दूध का स्राव यही अग्रपंडी, अ, सॉरी, अग्रपिंडक ही करवाता है, ठीक है ना। अब बात करते हैं सेकंड पश्चपिंडक, ठीक है ना। तो ये पश्चपिंडक का कार्य क्या है, तो इसका है जल संतुलन। यानी हम लोग जब, अ, पानी हम लोग पीते हैं ना तो उसका, उसका हमारे शरीर में, अ, वाटर के लेवल को मेंटेन कराने का काम ये पश्चपिंडक के द्वारा ही होता है। और मादा के बच्चे में भी सहायक होता है, यानी कि यहाँ पर जो पश्चपिंडक है ना, ये मादा के मतलब मादा के शरीर से होने वाले जो बच्चे होते हैं, जो संतान और संतति होते हैं ना, उस माने संतान और संतति करवाने में ये क्या करता है, सहायक होता है, ठीक है। अब चलिए बात करते हैं अगला ग्रंथि के बारे में, ये है थायराइड ग्रंथि, ठीक है ना। इसका स्थान बोले तो ये श्वास नली में होता है। इसका कार्य क्या होता है भाई, तो थायराइड हार्मोन क्रिएट करना। ये थायरॉक्सिन हार्मोन क्रिएट करता है, क्योंकि जब थायरॉक्सिन हार्मोन बहुत अधिक बढ़ जाती है ना तो ये क्या करता है, ये थायराइड ग्रंथि थायरॉक्सिन हार्मोन को नियंत्रित करके रखता है, जिससे हमें घेंघा रोग नहीं होता है, ठीक है ना। क्या ये बातें आपको समझ में आ गई? अच्छा देखिए अब अगला है पाराथायराइड ग्रंथि, ठीक है ना। इसका स्थान बोले तो थायराइड के जस्ट पीछे होता है। रक्त में कैल्शियम की मात्रा को नियंत्रित करता है। क्या करता है, रक्त में मौजूद कैल्शियम की मात्रा। अच्छा देखिए रक्त में जब कैल्शियम की मात्रा बढ़ जाती है ना तो हमें शरीर में, अ, कहीं कहीं स्टोन भी बनना शुरू हो जाता है, इसलिए रक्त में कैल्शियम की मात्रा को नियंत्रित करता है कौन, पाराथायराइड ग्रंथि। अच्छा एड्रिनल ग्रंथि की बात करें तो इसका स्थान होता है वृक्क के ऊपरी भाग, यानी किडनी के ऊपरी भाग। ये भोजन का उपापचय कराता है, ठीक है ना, प्लस हड्डियों में कैल्शियम को पहुंचाता है, यानी भोजन को पचाने वचाने के, अ, साथ साथ मतलब उपापचय कराने के साथ साथ ये हड्डियों में कैल्शियम पहुंचाने का भी कार्य करता है। अब लैंगरहैंस की दीपिका, दीपिका की बात करें तो इसमें इंसुलिन हार्मोन स्रावित होता है, यानी लैंगरहैंस की दीपिकाएं की बात करें तो इसमें इंसुलिन हार्मोन पाया जाता है, इंसुलिन हार्मोन ये स्रावित होता है इसके द्वारा।
और जो होता है ना, तो ये रक्त में ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करता है। क्या करता है? रक्त में मौजूद ग्लूकोज की मात्रा को, यानी शुगर के लेवल को मेंटेन करता है। अगर शुगर बढ़ गया तो आपको शुगर हो जाएगी, मतलब उसी शुगर को शुगर का पेशेंट भी कहा जाता है, ठीक है ना। शुगर बढ़ने के कारण ही किसी को शुगर का पेशेंट भी कहा जाता है, यानी ग्लूकोज की अधिकता के कारण क्या हो जाता है ना, इंसान डायबिटीज का शिकार हो जाता है और बोला जाता है कि आप शुगर के पेशेंट हो चुके हो। तो फिलहाल ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करने के लिए इंसुलिन हार्मोन के द्वारा इसको कंट्रोल किए जाते हैं। अब बात करते हैं अगला ग्रंथि, जनन ग्रंथि। तो जनन कोशिकाओं का निर्माण करवाता है, यानी कि अगर हम किशोरावस्था में आ जाए तो हमारा जननांग का विकास होने लगता है और धीरे धीरे लड़का और लड़की में वृषण और अंडाशय का निर्माण होना शुरू हो जाता है, यानी लड़का में वृषण और लड़की के अंदर अंडाशय का निर्माण होना शुरू हो जाता है। तो I hope कि इस चैप्टर के जो लास्ट टॉपिक था ये बहुत ही अच्छे ढंग से आप समझ गए होंगे और आशा करते हैं कि बहुत ही अच्छा से समझ में आने के बाद आप इस वीडियो को जरूर लाइक करेंगे। तो चलिए बिना देर के हम लोग नेक्स्ट चैप्टर को भी देख लेते हैं।
तो चलिए बिना देर के हम लोग नेक्स्ट चैप्टर को भी देख लेते हैं। नेक्स्ट चैप्टर काफी आसान है, अध्याय एट, Jiv janan kaise karte hai। बहुत ही आसान चैप्टर और इससे एक दो क्वेश्चन देखने को आपको मिल ही जाता है। देखिए सबसे पहला बात कि ये चैप्टर का नाम है Jiv janan kaise karte hai, तो एक सवाल बनता है कि जनन क्या है। देखिए जीव तो सबको पता है कि जीव जिसके अंदर जान है उसको जीव कहते हैं, लेकिन ये जीव जनन कैसे करते हैं, तो ये सवाल एक बनता है। पहला बात कि ये Jiv janan kaise karte hai एक सवाल बनता है। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि आखिर जनन क्या है। तो यहां पर मैंने लिख दिया है कि जनन क्या है। तो देखिए जनन एक ऐसी प्रक्रिया, देखिए जनन एक प्रोसेस का नाम है, ठीक है ना, एक ऐसी प्रोसेस है, एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें जीव अपने ही जैसे संतान और संतति का निर्माण करते हैं, ठीक है ना। फिर से सुन लीजिए, जनन क्या है, एक ऐसी प्रक्रिया जिसके द्वारा जीव अपने ही जैसे संतान और संतति का निर्माण करते हैं। इस प्रक्रिया को, इस प्रोसेस को हम जनन कहते हैं। अब देखिए इसी जनन की प्रक्रिया द्वारा हम इंसान अपने ही जैसे संतान को पैदा करते हैं। कुत्ता अपने ही जैसे संतान को पैदा करता है, शेर है वो भी अपने ही जैसे संतान और संतति का निर्माण करता है। इन द सेम वे हम जितने भी जीव जंतु है ना, सभी अपने ही जैसे संतान को और संतति को क्या करते हैं, जन्म देते हैं। क्यों? क्योंकि जनन एक प्रोसेस है और इसी प्रोसेस को हम लोग अपना करके अपने ही जैसे संतान और संतति को निर्माण करते हैं। तो फिर अगला सवाल है कि आखिर जनन की आवश्यकता क्यों है? तो देखिए जनन की आवश्यकता जिंदा रहने के लिए नहीं बल्कि अपने जो है ना वंश को कामयाब रखने के लिए आवश्यकता है। तो अगर आपसे कोई पूछ दे कि जनन की आवश्यकता क्यों है, तो आप बताइए कि जनन की आवश्यकता इसलिए है ताकि हमारा वंश कामयाब रहे, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए कि सपोज किसी नाम का व्यक्ति है, ठीक है ना, अगर वो अपने ही जैसे संतान और संतति का जन्म नहीं देगा, यानी अपने संतान और संतति को पैदा नहीं करेगा, तो समझिए कि उसका वंश समाप्त हो जाएगा एक समय के साथ, ठीक है ना। तो आने वाले समय में अपने वंश को कामयाब रखने के लिए कि किसी का दादा थे, किसी के परदादा थे, तो ये थे वो थे, ठीक है ना, उनके शरीर से ये बच्चे हैं, इनके शरीर से ये बच्चे हैं, तो ये वंश को कामयाब रखने के लिए, पीढ़ी दर पीढ़ी को कामयाब रखने के लिए हमें जनन की आवश्यकता होती है। अब यहाँ पर है कि ठीक है, तो ये तो बात सही है, तो जीव जनन कैसे करते हैं? तो देखिए दो प्रोसेस अपना करके जीव जो होते हैं ना वो दो प्रोसेस के जरिए जनन करते हैं। अब ऐसा नहीं कि कोई भी जीव दो प्रोसेस को अपनाते हैं, और दो विकल्प है, दोनों में से कोई एक अपना लो। जैसे हम लोग हैं, लैंगिक भी कर सकते हैं और अलैंगिक भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। मतलब दो प्रोसेस होती है जनन की, यानी जनन की दो विधि है जिसके द्वारा जीव अपने ही जैसे संतान और संतति का निर्माण करते हैं, ठीक है ना। तो ये दिए गए विकल्प में से चुनना नहीं है। लैंगिक जनन एक प्रोसेस है और एक अलैंगिक है। तो लैंगिक और अलैंगिक दोनों में अलग अलग किस्म के प्रोसेस होते हैं। तो देखिए लैंगिक जनन में जानते हैं क्या होता है, इसमें सिर्फ एक जनक होते हैं, ठीक है ना। इसमें क्या होते हैं, सिर्फ एक जनन होते हैं। जैसे अमीबा, ठीक है ना, अमीबा क्या है, इसमें अलैंगिक जनन होती है। ये क्या होता है ना, जैसे ही एक समय के साथ बड़ा होता है अपने दो हिस्सों में टूट जाता है, इसमें मतलब इसमें दो जनक की जरूरत नहीं पड़ती है। तो लैंग सॉरी यहाँ पर थोड़ा सा मैं गड़बड़ हो गया। लैंगिक जनन में क्या होता है ना, यहाँ पर देखिए एक चीज मैं थोड़ा सा यहाँ पर देखिए मैं गलत लिख दिया हूँ, यहाँ पर होना चाहिए, यहाँ पर होना चाहिए अलैंगिक, यहाँ पर क्या होना चाहिए अलैंगिक, और यहाँ पर होना चाहिए लैंगिक, ठीक है ना, सॉरी फॉर इट। देखिए अलैंगिक में क्या होता है ना, देखिए यहां पर से फिर से समझिए Jiv janan kaise karte hai, तो दो प्रोसेस के द्वारा, ठीक है ना, अलैंगिक और लैंगिक। तो अलैंगिक में क्या होते हैं ना, एक जनक होते हैं, जैसे कि अमीबा है, एक समय के साथ बड़ा होता है और दो हिस्सों में टूट जाता है और वो अपना विभाजन करके अपने संतान और संतति का निर्माण कर लेता है। तो अलैंगिक में सिर्फ एक जनक होते हैं जिसमें संतान और संतति का निर्माण हो जाता है। लेकिन लैंगिक में क्या होता है ना कि लैंगिक में दो जनक होते हैं, एक मेल और एक फीमेल, यानी दो अपोजिट जेंडर मिलकर के क्या होते हैं, संतान और संतति का निर्माण करते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ देखिए तो ठीक है, तो लैंगिक जनन क्या है, अगर आपसे कोई सवाल पूछ दे कि ठीक है तो लैंगिक जनन क्या है, तो आप बताएंगे कि देखिए लैंगिक जनन, जनन की वह विधि जिसमें दो अपोजिट जेंडर मिलकर के, दो अपोजिट जेंडर मिलकर के यानी दो विपरीत लिंग मिलकर के, यानी एक मेल और एक फीमेल, यानी दोनों मिलकर के अपने ही जैसे संतान और संतति का निर्माण करें, ठीक है ना। तो इस प्रकार की प्रोसेस, इस प्रकार की प्रक्रिया क्या कहलाती है, लैंगिक जनन कहलाती है। तो लैंगिक जनन भी एक प्रोसेस है, ठीक है ना, जिसमें नर और मादा यानी मेल और फीमेल मिलकर के क्या करते हैं, अपने ही जैसे संतान और संतति का निर्माण करते हैं। जैसे देखिए अब इसका थोड़ा सा प्रोसेस समझ लीजिए, जैसे नर और मादा ये दोनों मिलकर के जब अपने ही जैसे संतान और संतति का निर्माण करते हैं ना, तो देखिए अगर कोई पूछेगा कि कैसे करते हैं, तो देखिए इसका कुछ प्रोसेस है जिस प्रोसेस को मैं लिख दिया हूं मोटा मोटी आपको समझाने के लिए। देखिए मेल जो होते हैं ना, मेल ये एक युग्मक का निर्माण करते हैं, क्या करते हैं, युग्मक का। और ये युग्मक का जब निर्माण होता है तो कैसे होता है, तो अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा। देखिए अब जो अलैंगिक जनन हो, अलैंगिक जनन की क्रियाविधि जब होती है ना, तो जिसमें एक जनक भाग होती है, इसमें समसूत्री विभाजन होता है, यानी समान सूत्री विभाजन होता है, ठीक है ना। लेकिन लैंगिक जनक जनन में दो जनक भाग लेते हैं, लेकिन इसमें अर्धसूत्री विभाजन होता है। ये प्रोसेस को याद रखिएगा। अलैंगिक में एक जनक भाग लेते हैं लेकिन समसूत्री विभाजन होता है, और लैंगिक में दो जनक भाग लेते हैं मेल फीमेल, लेकिन इसमें अर्धसूत्री विभाजन होता है। तो यहाँ देखिए नर और मादा यानी मेल और फीमेल दो मिल करके अपने ही जैसे संतान और संतति का निर्माण कैसे करते हैं, तो अर्धसूत्री विभाजन होता है। यानी इन दोनों के बीच जब सेक्सुअल रिलेशनशिप बनता है तो इसमें क्या होता है, अर्धसूत्री विभाजन होता है, जिसे ना जो नर है यानी मेल है, इस ये एक युग्मक का निर्माण करेगा अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा। और देखिए अर्धसूत्री विभाजन जो होता है ना, ये ऐसे तो छियालीस क्रोमोसोम होते हैं, ठीक है ना, लेकिन जोड़े में तेईस होते हैं। तो ये क्या करते हैं, छियालीस में से आधा कट करके तेईस जो है ना अर्धसूत्री विभाजन होकर के ये तेईस युग्मक का निर्माण करते हैं, और ये भी तेईस युग्मक का निर्माण करती है। यानी कि मादा के सॉरी मेल के यानी नर के जो है ना टेस्टोस्टेरोन से युग्मक का निर्माण होगा और मादा के गर्भाशय से युग्मक का निर्माण होगा और अर्धसूत्री विभाजन होता है। तो इसलिए यहाँ पर तेईस जो है ना, तेईस जोड़ा, यहाँ पर जोड़े में तो था छियालीस, सॉरी मतलब तेईस मिल करके तेईस जोड़े थे तो छियालीस क्रोमोसोम हो गए, तो इसमें से आधा मतलब विभाजन होगा तो तेईस निकल करके आएगा। तो ये मादा क्या किया, तेईस जो है ना अपना अर्धसूत्री विभाजन कर दिया। और यहाँ पर जो था छियालीस, ठीक है ना, यहाँ पर मैं छब्बीस लिख दिया, छियालीस, तो ये भी आधा जब विभाजन करेगा तो तेईस हो जाएगा, तेईस दूना छियालीस, तो ये तेईस क्रोम, क्रोम, क्रोमोसोम को यहाँ पर माने युग्मक के रूप में निर्माण करेगा, और ये मादा जो है तेईस क्रोमोसोम युग्मक के रूप में निर्माण करेगी। अब ये दोनों मिलकर के क्या किया, युग्मक का निर्माण कर दिया। अब ये युग्मक और ये युग्मक
का नाम रखा जाएगा। अगर नर के शरीर से युग्मक का निर्माण हुआ है तो हम नर युग्मक कहेंगे, और मादा के युग मादा के शरीर से अगर युग्मक का निर्माण हुआ है तो हम कहेंगे मादा युग्मक। अब देखिए ये नर युग्मक और मादा युग्मक, ठीक है ना, ये दोनों मिल करके क्या करते हैं ना, निषेचन की घटना करते हैं। लेकिन इस नर युग्मक और मादा युग्मक का भी नाम होता है। देखिए नर युग्मक को हम शुक्राणु भी कहते हैं और मादा युग्मक को अंडाणु कहते हैं। लेकिन शुक्राणु और अंडाणु, अब तो आप यहाँ तक आने के बाद समझ ही गए होंगे कि लैंगिक जनन में दो जनक अपोजिट भाग लेकर के अपने ही जैसे संतान और संतति का निर्माण करते हैं, जिसमें एक तरफ मेल और दूसरी तरफ फीमेल होते हैं। मेल के शरीर से शुक्राणु निकलता है और फीमेल के शरीर से अंडाणु निकलता है, और शुक्राणु टेस्टोस्टेरोन माने टेस्टिस से निकलता है और यहाँ से गर्भाशय से अंडाणु निकलता है। अच्छा, ये जो शुक्राणु होता है ना, शुक्राणु का अपना क्वालिटी होता है। देखिए ये आकार में छोटा होता है, और एक चीज़ याद कीजिए, हम बहुत पहले बताए थे कि शरीर की सबसे छोटी कोशिका शुक्राणु होता है और मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका अंडाणु होता है। तो यहाँ पर देखिए ये आकार में छोटा होते हैं और ये चलनशील होते हैं और इसका आकार कुछ ऐसे होता है। लेकिन अंडाणु का समझ लीजिए, ये मानव शरीर का सबसे बड़ा कोशिका है, ये बड़ा है और यहाँ देखिए ये स्थिर होता है और इसका आकार कुछ माने इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होता है। अच्छा देखिए शुक्राणु और अंडाणु मिलकर के क्या कर रहे हैं, यहाँ पर निषेचन की घटना कर रहे हैं। इस निषेचन को हम लोग संगलन की भी घटना कहते हैं, ठीक है ना। तो शुक्राणु अंडाणु मिल गया तो हम लोग क्या कहेंगे, युग्मनज कहेंगे या संगलन कहेंगे या निषेचन कहेंगे। अब ये एक प्रोसेस के बाद भ्रूण का निर्माण होता है, ठीक है ना, भ्रूण का, और तब जाकर के आफ्टर नाइन मंथ एक संतान और संतति का निर्माण हो जाता है। तो I hope कि जो भी हमने समझाने की कोशिश की आप समझ गए होंगे। चलिए बिना देर किए अब हम लोग आगे भी समझ लेते हैं। तो अब हम देखेंगे कि पुष्पी पादपों में कैसे लैंगिक जनन होता है। तो फाइनली पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन की जो क्रियाविधि है कुछ इस तरीके से, जो मैं आपको फिगर के माध्यम से दिखाने की कोशिश किया। जैसे कि मान लीजिए कि कोई भी पुष्प ले लीजिए, इसके दो जनन अंग होते हैं। जैसे पुष्प के दो जनन अंग होते हैं, एक को कहते हैं पुमंग, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, नर। देखिए जिस तरीके से लैंगिक जनन मानव में दो जनक मिलकर के अपने ही जैसे संतान और संतति का निर्माण कर रहे थे, इन द सेम वे इसमें भी, इस पुष्प के अंदर भी दो जनन अंग पाए जाते हैं, ठीक है ना। एक को जयांग कहते हैं और दूसरे को पुमंग कहते हैं। अच्छा, पुमंग और जयांग को कैसे हम समझेंगे कि एक पुरुष है और एक न, थी स्त्री है? तो पुमंग से पुरुष याद रखिएगा, पुमंग से पुरुष यानी नर, और जयांग ऑटोमेटिक स्त्री याद आ जाएगी। तो यहाँ जयांग हो गया स्त्री वाला भाग और पुमंग हो गया आपका नर वाला भाग। तो ये है फूल का कुछ स्ट्रक्चर, जैसे कि आप देख रहे हैं ये वाली जो हिस्सा है ना, ये वाली, ये प्रत्येक हिस्सा जो है ना ये पुमंग कहलाती है। लेकिन ये जो दिख रहा है ना, ये वाला जो हिस्सा दिख रहा है इसको हम लोग जयांग कहते हैं, ये स्त्री वाला भाग है, और ये जो है ना ये पुरुष वाला भाग है। अच्छा ये देखिए इसके ऊपर वाला जो ये पत्तियां दिखाई दे रहा है ना, पत्ती के आकार जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है ना, इसको हम लोग दलपुंज कहते हैं। और ये वाला जो हिस्सा दिख, दिख रहा है ना, इसको हम लोग बाह्य दल कहते हैं, यानी बाहरी वाला दल कहते हैं। अच्छा ये दलपुंज और बाह्य दल ये दोनों क्या है, सहायक अंग कहलाते हैं, ठीक है ना। लेकिन जनन में भाग कौन कौन लेते हैं, जयांग और पुमंग, यानी सहायक अंग जो दलपुंज है और बाह्य दल है ये कभी भी जनन में भाग नहीं लेते हैं, यानी जनन की प्रक्रिया में भाग नहीं लेते हैं। जनन की प्रक्रिया में दो पुष्पी जनन अंग भाग लेते हैं, एक को कहते हैं जयांग और दूसरी को पुमंग कहते हैं। अब देखिए पुष्प के दो जनन अंग, एक को कहते हैं पुमंग और दूसरे को क्या कहते हैं, जयांग, जैसे कि मैंने लिख दिया हूं। अब देखिए इसके अलग अलग हिस्से करके कैसे इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, ये चीजें मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। देखिए ये हो गया आपका क्या चीज, पुमंग, ठीक है ना। बहुत सारे पुंकेसर मिलकर के क्या करते हैं, पुमंग का निर्माण करते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये पुमंग हो गया। पुमंग क्या है, ये वाला भाग को हम लोग तंतु कहेंगे, और ये वाला जो भाग दिख रहा है ना, इसको हम लोग क्या कहते हैं, पराग कोश कहते हैं। और इसमें छोटे-छोटे जो कण पाए जाते हैं ना, जिसको हम लोग पराग कण कहते हैं, यानी पराग कोश में ही पराग कण पाया जाता है। अब यही पराग कण यानी ये पुमंग का भाग है, ठीक है ना, पुमंग के सारे भाग हैं। और इस पुमंग से जाहिर सी बात है कि माने पुरुष वाली ही, मतलब जो है कि सीधी सी बात है कि इसके सारे मटेरियल निकलेंगे। तो यहाँ जो ये पुमंग है ना, इस पुमंग से जो है ना क्या होता है, जिस तरीके से मेल से शुक्राणु निकलता है, इस तरीके से मान करके चलिए कि इससे भी शुक्राणु निकलता है, यानी कि ये कण को शुक्राणु मान लीजिए, यही कण शुक्राणु के रूप में क्या करते हैं, ये जयांग के पास जाते हैं। और जयांग ये वाला हिस्सा जैसे कि मैंने आपको समझाने की कोशिश ही किया था, तो जाहिर सी बात है कि मेल फीमेल जिस तरीके से अपना रिलेशनशिप बना करके संतान और संतति का निर्माण करने की प्रोसेस को जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले समझाया, उसी तरीके से ये पुष्पी पादपों में भी देखने को मिलता है। जैसे कि यहाँ देखिए, ये परागकण को आप थोड़ा देर के लिए शुक्राणु समझ लीजिए, और ये क्या समझ लीजिए, इसमें जो है ना ये वाला, ये स्त्री का एक पार्ट समझ लीजिए। तो यहाँ से परागकण यानी ये कण शुक्राणु निकल करके कहाँ जा रहा है, जयांग के पास जा रहा है, ठीक है ना। अब यहाँ जयांग को हम क्या कहते हैं, स्त्री, स्त्री भाग। तो यहाँ देखिए परागकण, ठीक है ना, परागकोश से परागकण निकल करके कहाँ जा रहा है, यहाँ देखिए यहाँ वर्तिकाग्र में जा रहा है। ये वाला हिस्सा जो है ना, देखिए अब जयांग का भी कुछ भाग को समझ लीजिए, ये वाली हिस्सा को हम लोग वर्तिकाग्र कहते हैं। और ये जो वर्तिकाग्र वाली जो हिस्सा होती है ना, वो चिपचिपा होता है, यानी इसके कण आकर के इस पर चिपक जाते हैं, ठीक है ना। और कुछ देर तक रहने के बाद जिस तरीके से मेल और फीमेल के सेक्सुअल रिलेशनशिप के दौरान बहुत सारे शुक्राणु निकलने के बाद, माने हजारों लाखों की संख्या में शुक्राणु निकलने के बाद कोई एक ही शुक्राणु अंडाणु में प्रवेश करके संतान और संतति का निर्माण करते हैं, इन द सेम वे इसमें भी बहुत सारे परागकण आकर के इस वर्तिकाग्र पर बैठते हैं, और ये सभी कण इस बीजांड के अंदर नहीं पहुंच पाते हैं, यानी कि इसके कोई एक ही कण, ठीक है ना, इस बीजांड, इस भ्रूण कोश के अंदर पहुंच पाते हैं। तो यहाँ देखिए ये वर्तिकाग्र जो होता है ना, ये काफी चिपचिपा होता है और ये कण इस पर आकर के चिपक जाते हैं। और ये क्या करते हैं ना, ये वाली जो भाग है ना, इसको वर्तिका कहते हैं, ये वाली भाग, ये नलिका जो होती है ना, और इस नलिका से अगर ये कण जा रहा है ना तो इसको पराग नलिका, और कौन सा कण जा रहा है, यानी पराग कण जा रहा है, तो इसलिए इसका हम नाम रखें पराग नलिका, हम नहीं रखें, आपका एनसीईआरटी बुक कह रहा है। अब यहाँ पर देखिए ये वाली जो भाग है ना, ये वाली भाग, इसको हम लोग क्या कहते हैं, ये वाली भाग को हम लोग भ्रूण कोश कहते हैं, चूंकि इसमें भ्रूण का निर्माण होगा ना, इसमें एक नए पुष्पी पादप का निर्माण होगा ना, तो इसलिए इसको हम लोग भ्रूण कोश कहेंगे। अब ये वाली जो हिस्सा देख रहे हैं ना, ये वाली हिस्सा, इसको हम लोग क्या कहते हैं, यहाँ देखिए, यहाँ पर अगर भ्रूण का निर्माण हो रहा है तो इसको भ्रूण कहेंगे, और ये वाले हिस्सा को, इस बीच वाले हिस्सा को हम लोग बीजांड कहते हैं, ठीक है ना, और इसी को हम लोग अंडाणु भी कहते हैं। तो हमने क्या समझाने की कोशिश किया कि थोड़ा देर के लिए इसको शुक्राणु मान लीजिए और इसको हम अंडाणु कहेंगे, ठीक है ना, यानी इसी कण का नाम इसमें आकर के यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर मान लीजिए कि ये शुक्राणु है, ये अंडाणु के साथ आकर के मिल गए, तो यहाँ पर क्या होगा, एक भ्रूण का निर्माण होगा और एक समय के साथ नए पुष्पी पादप का निर्माण हो जाएगा। तो ये रहा आपका प्रोसेस। फिर से देखिए, समझने की कोशिश कीजिए। अब ये क्या होता है ना कि ये कण फिर से समझने की कोशिश कीजिए, ये जो कण है ना, ये कण ये क्या करते हैं, कहाँ पहुंचता है, आपके वर्तिकाग्र पर पहुंचता है। यहाँ पर क्या होता है, चिपचिपा मटेरियल पाया जाता है जो जाकर के यहाँ पर कण चिपक जाते हैं और बड़े ही आसानी से नीचे जाते हैं और जाने के बाद इस तरीके से घूम करके एक चक्र लगा करके, ठीक है ना, यहाँ कहाँ पहुंचते हैं, बीजांड के एरिया में पहुंचते हैं और यहाँ पर एंट्री, एक कोई कण एंट्री करेगा और नए पुष्पी पादप का निर्माण हो जाएगा। ये रहा आपका पुष्पी पादपों में लैंगिक। अच्छा, एक और चीज थोड़ा सा मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये जो पराग कण होता है ना, ये दो तरीकों से जो है ना, मतलब बीजांड के अंदर प्रवेश करता है। कैसे कैसे, देखिए जो परागकण की घटना होती है ना, यहाँ पे याद आ गया तो मैं समझा दे रहा हूँ। परागकण यहाँ पर समझने की कोशिश कीजिएगा, ये दो तरीके से होता है। एक होता है स्वपरागण, स्वपराग परागण, और एक होता है परपरागण, पर परागण। अच्छा देखिए, स्वपरागण में क्या होता है ना कि अगर तेज हवा बहता है ना, तो जैसे ये जो है ना ये वाला, तो इस पर जितने भी परागकण होंगे ना, इसके कण निकल करके इस वर्तिकाग्र पर पहुंच जाएंगे और सेल्फ पुष्पी पादप का निर्माण कर लेंगे। यहां पर हो गया ये स्वपरागण। लेकिन परपरागण में कौन सी घटना होती है, हालांकि इस स्वपरागण में भी लैंगिक घटना समझी जाएगी और परपरागण में भी लैंगिक घटना समझी जाएगी। तो स्वपरागण में क्या हुआ, स्वयं से ही परागकण का मतलब इस कण का स्थानांतरण हुआ। लेकिन परपरागण में क्या होता है, ये दूसरों के द्वारा कण को मतलब क्या है ना वर्तिकाग्र पर पहुंचाया जाता है। जैसे कि मान लीजिए कि जैसे तितली होती है या कोई मान लीजिए कि चिड़िया होती है जो इस पर बैठती है इस फूल पर, और उसके पंखों पर क्या होते हैं, जैसे किसी भी फूल के ऊपर देखिएगा थोड़ा सा हाथ में मतलब उस कलर आ जाते हैं, तो वही कण जो होते हैं ना तो उसके पंख पर लग जाते हैं और वो फिर क्या करते हैं ना कि वहाँ से यहाँ से उठ करके यहाँ पर जैसे बैठती है लोग, तो ये क्या करता है, वो जो उसके पंख में लगे जो मतलब पराग कण होते हैं ना, ये किस में चले जाते हैं, वर्तिकाग्र में चले जाते हैं। और फिर वही प्रोसेस जिस तरीके से मैंने थोड़ी देर पहले समझाने की कोशिश किया, वही प्रोसेस यहाँ पर होती है और नए पुष्पी पादप का निर्माण हो जाता है। फाइनली यहाँ तक जो कुछ भी मैं समझाने की कोशिश किया आपको समझ में आया होगा। तो चलिए बिना देर के हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को भी देख लेते हैं। तो चलिए बिना देर के हम लोग नेक्स्ट चैप्टर देख लेते हैं। हमारा इस बायोलॉजी का सबसे आखिरी चैप्टर और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और आपके एग्जाम की पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। तो चलिए इस चैप्टर को देखते हैं। हमारा चैप्टर का नाम है Anuvanshikta anv jaiv vikash। बहुत ही शानदार चैप्टर है और बहुत ही कम समय में इसको भी मैं समझा देना चाहता हूँ, क्योंकि आपका एग्जाम बहुत करीब है और रिवीजन के तौर पर और क्रैश कोर्स के तौर पर आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप देखते हैं और पूरे कंसेप्ट को समझ लेते हैं तो कोई भी क्वेश्चन आंसर करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो देखिए यहाँ पर बात आती है कि Anuvanshikta क्या है। देखिए मेरी आदत है कि जो चैप्टर का नाम रहता है ना, उस चैप्टर से दो चार क्वेश्चन मैं जरूर बना लेता हूँ और आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए Anuvanshikta एवं जैव विकास की जब बात है ना, तो सबसे पहले हम समझेंगे कि Anuvanshikta क्या है और फिर जैव विकास क्या है। तो यहाँ पर देखिए Anuvanshikta क्या है, तो यहाँ पर मैं एक बहुत ही सिंपल और साधारण भाषा में लिखने की कोशिश किया हूँ कि जनकों के माध्यम से, और जनक किसे कहते हैं भाई, जो जनन की प्रक्रिया में भाग लेता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, जनक कहते हैं। तो जनकों के माध्यम से उनके संतानों में अनुवांशिक गुणों का हस्तांतरण ही Anuvanshikta कहलाता है। शायद आपको समझ में आ गया होगा। यानी कि सपोज मान लीजिए कि अगर मैं अभी कुंवारा हूं और मेरी जब शादी होगी तो जब हमारे और हमारी वाइफ के सम्मेलन से, मतलब बोले तो एक जननिक प्रक्रिया द्वारा, मतलब बोले तो जनन की प्रक्रिया द्वारा अगर हम लोग की संतान और संतति का निर्माण हो रहा है, तो जाहिर सी बात है कि हमारा और हमारी होने वाली जो पत्नी है उसका, हम दोनों की अनुवांशिक गुण, यानी हम लोग का जो नेचर है, हमारे हमारे जो स्किन के कलर है या उसके जो स्किन के कलर होगा, या हमारे जो बालों का जो रंग होगा या उसके जो बालों का रंग होगा, ठीक है ना, या हमारे जो नाक, ठीक है ना, आंख, ओंठ या फिर कान, या फिर उसके जो अगर बाल करली है या फिर नाक है या फिर ओंठ है या कोई भी, या त्वचा का रंग है, ये जाहिर सी बात है कि अपना जो संतान होने वाला होगा ना, चाहे संतान हो या संतति हो, लड़का हो या लड़की, उसमें अनुवांशिक गुणों का स्थानांतरण होगा, यानी कि जैसा बाप वैसा बेटा या बेटी थोड़ा बहुत मिलता जुलता हो जाता है, या फिर मतलब अगर पिता के समान नहीं होगा तो माता के समान जरूर होगा, या फिर इन दोनों का कुछ ना कुछ रंग लेकर के पैदा होगा, या कुछ ना कुछ अनुवांशिक गुण बोले तो मतलब माता पिता का कुछ गुण लेकर के वो पैदा होता है, और वही गुण जो माता पिता से संतान में जो ट्रांसफर होता है ना, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, Anuvanshikta कहते हैं, ठीक है ना। अब बात करते हैं कि ठीक है तो जैव विकास क्या है, ठीक है, तो देखिए जैव विकास क्या है, सजीव जगत में होने वाली परिवर्तन। सजीव जगत समझ रहे हैं ना, यानी कि एक ऐसी दुनिया जिसमें सजीव रहते हैं, ठीक है ना, जैसे हम और आप हैं, इस दुनिया में हम लोग रह रहे हैं ना, तो हम लोग क्या है, हम लोग का ये एक सजीव जगत है। तो सजीव जगत में होने वाली परिवर्तन की दर जैव विकास कहलाती है, यानी उसमें जो भी परिवर्तन हो रहा है, अगर मान लीजिए कि कल तक हमारे अंदर कोई परिवर्तन नहीं था, आज हम बहुत कुछ सीख गए, तो कहीं ना कहीं से हमारे अंदर एक विकास हुआ, विकास देखने को मिला, तो यही परिवर्तन, यानी कल जो हम थे वो आज नहीं है, तो यही परिवर्तन क्या है, जैव विकास होता है। अब बात करते हैं कि ठीक है, तो जब परिवर्तन होता है तो परिवर्तन मीन्स बोले तो कुछ ना कुछ विभिन्नता देखने को मिला, तो विभिन्नता भी दो तरीके से होती है, यानी जो परिवर्तन होता है ना, जो जैव विकास होता है ना, वो दो तरीके से होता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए जो विभिन्नता देखने को मिलता है, यानी जो परिवर्तन देखने को मिलता है ना, वो दो तरीके से। पहला तो होता है जननिक विभिन्नता, जिसको हम लोग अनुवांशिक विभिन्नता के नाम से भी जानते हैं। जननिक विभिन्नता कहिए चाहे अनुवांशिक विभिन्नता कहिए, बात एक ही है। अब ये जननिक विभिन्नता और अनुवांशिक विभिन्नता कैसा होता है, तो ये अनुवांशिक गुणों के आधार पर होता है। जैसे कि माता पिता अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दौरान अपने संतान और संतति का निर्माण कर रहे हैं, तो उस उस दौरान संतान और संतति में मिलने वाला जो गुण होता है ना, वो माता पिता के अनुवांशिक गुण होता है, और वहीं अनुवांशिक गुणों के आधार पर आंखों का रंग होता है, शारीरिक गठन होता है, शरीर की लंबाई होता है, त्वचा का रंग होता है। सपोज मान लीजिए कि अगर मान लीजिए कि एक मेल है और एक फीमेल है, मान लीजिए दोनों की शादी हुई, ठीक है ना, और मेल जो है ना मतलब अपने लंबाई में कम से कम छह फीट का है, ठीक है ना, और जो फीमेल है ना ये बेचारी नटरी है, मतलब बोले तो नटखट है, और ये बेचारी मात्र साढ़े चार फीट की ही है। तो ये दोनों के जनन की प्रक्रिया द्वारा जो संतान और संतति का निर्माण होगा ना बाबू, तो ये क्या होगा, जरूरी नहीं है कि वो लड़की होगी या लड़का होगा तो वो नटरी ही होगी, नटखट ही होगी, ऐसा कुछ नहीं है। हो सकता है कि पिता का अनुवांशिक गुण लेकर के लंबा पैदा हो सकता है, या माता का अनुवांशिक गुण लेकर के वो नटखट पैदा हो सकती है, यही ना हो सकता है। तो यही चीज है कि अनुवांशिक गुणों के आधार पर आंखों का रंग, देखिए कभी कभी क्या होता है ना कि लड़का का आंखों का रंग काला है और मान लीजिए कि उसकी वाइफ की, उसकी पत्नी का आंखों का रंग भूरा है, तो जाहिर सी बात है कि मतलब उसके बच्चे जो होंगे वो या तो काला नहीं तो भूरा आंख वाले हो जाएंगे, है ना, यही चीज होती है, या शारीरिक गठन या लंबाई या फिर त्वचा का रंग वगैरह भी। अगर मान लीजिए कि अगर लड़का गोरा है, ठीक है ना, और लड़की काली है, तो जरूरी थोड़ी ना है कि लड़का मतलब गोरा ही पैदा होगा, हो सकता है कि काला भी पैदा हो सकता है, ठीक है ना। अगर लड़की गोरी है और लड़का काला है तो जरूरी नहीं है कि सिर्फ गोरा ही पैदा होगा, नहीं, काला भी हो सकता है। और वो जरूरी नहीं है कि सिर्फ माँ का ही गुण लेकर के पैदा होगा, या जरूरी नहीं है कि वो पिता का ही गुण लेकर के पैदा होगा, ऐसा कुछ नहीं होता है बाबू। बस अनुवांशिक गुणों के आधार पर जो संतान और संतति जो पैदा होते हैं ना, वो अपने माता पिता का ही गुण लेकर के पैदा होते हैं, ठीक है। क्योंकि इससे पहले वाली हम लोग टॉपिक में ये भी समझ चुके हैं कि जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है ना, जो जनन की प्रक्रिया होती है ना, उसमें आ, मेल हो या फीमेल हो, इन दोनों के बीच जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है ना, इस रिप्रोडक्शन के दौरान अर्धसूत्री विभाजन होता है और जो अनुवांशिक गुणों का स्थानांतरण होता है ना, वो माता पिता से बच्चों में होता है। तो ये चीजें मैं बहुत पहले समझा चुका हूँ और उसी उस टॉपिक की ओर नहीं जाना चाहता हूँ। तो आप समझ गए कि जननिक विभिन्नता और अनुवांशिक विभिन्नता क्या है, यानी जो अनुवांशिक गुणों के आधार पर संतान और संतति के अंदर देखने को मिलता है उसे हम लोग अनुवांशिक या जननिक विभिन्नता कहते हैं। अब बात करते हैं एक और विभिन्नता, जैसे कि कायिक विभिन्नता। कायिक समझते हैं ना, काया, काया मतलब शरीर, ठीक है ना, इसको उपार्जित विभिन्नता के नाम से भी हम लोग जानते हैं। अब देखिए ये, ये कैसा, मतलब ये किस प्रकार की मतलब विभिन्नता देखी जाती है जीव जगत में, तो देखिए ये बाहरी वातावरण से, ये अनुवांशिक विभिन्नता से काफी अलग होता है। मतलब कोई जरूरी नहीं है कि पापा जी अगर बहुत अच्छे पुजारी हैं या नमाजी है तो बेटा नमाजी ही पैदा होगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। ये तो हम लोग समाज में आकर के ना अपनी कल्चर को और अपने संस्कार को सीखते हैं ना। मान लीजिए कि माँ बाप दोनों यानी माता पिता दोनों ही बहुत अच्छे भगवान के भक्त हैं या मतलब अल्लाह के बहुत बरगजीदा नेक बंदे हैं, ठीक है ना, दोनों बहुत अच्छे बंदे हैं, तो जरूरी नहीं होगा कि औलाद जो पैदा होगा, जो संतान पैदा होगा या जो संतति पैदा होगी वो भी अल्लाह ताला के बहुत ही बरगजीदा और नेक बंदा पैदा होगा। जरूरी नहीं है कि जो भगवान का भक्त है वो भी भक्ताइन या भक्त बहुत ही अच्छे भक्त जो है ना पैदा होगा, ऐसा नहीं है। मतलब वो जो संतान पैदा होगा वो अगर पैदा होता है तो अगर उसका उपार्जित जो विभिन्नता देखने को मिलती है, जो कायिक विभिन्नता देखने को मिलती है, वो कहीं ना कहीं से उसके समाज से वो इफेक्ट होता है, ठीक है। मतलब मैं ये समझाना चाहता हूं ना कि जो अनुवांशिक विभिन्नता होता है वो माता पिता से लेकर के पैदा होता है, और जो उपार्जित और जो क्या बोलते हैं कायिक विभिन्नता है ना वो हमारे समाज और हमारे वातावरण से मिलता है। मतलब कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले यही ना समझा रहा था कि जरूरी नहीं है कि अगर माता पिता भगवान के भक्त हैं तो बच्चा भी भगवान के भक्त ही पैदा हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं। वो समाज में रह करके या अपने माता पिता से ही शिक्षा दीक्षा लेकर के वो भगवान का भक्त बनता है। अगर गलत संगत पड़ गया तो जाहिर सी बात है कि वो भगवान का भक्त नहीं होगा, ठीक है ना, अल्लाह ताला के बरगजीदा एक बंदा नहीं होगा, वो होगा तो बड़ी ही बेकार और बहुत ही घटिया किस्म का लड़का हो सकता है। आप जरूरी नहीं है कि आप बहुत ग्रेजुएट हैं और आपकी वाइफ भी ग्रेजुएट हैं तो आपका बच्चा भी ग्रेजुएट ही पैदा होगा, नहीं, उसे आकर के जन्म लेने के बाद उसे पढ़ना होगा, उसे स्ट्रगल करना होगा और उसे डिग्री लेने के बाद ग्रेजुएट बनना होगा। ये जरूरी नहीं है कि अगर आप इंजीनियर हैं तो आपका लड़का भी इंजीनियर पैदा होगा, ऐसा कुछ नहीं है। अब वो समाज के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कौन सा समाज में रह रहा है और उसकी समाज का इफेक्ट उसके ऊपर क्या आ रहा है, उसके हिसाब से उसके अंदर बदलाव देखी जाती है और यही बदलाव उपार्जित विभिन्नता या कायिक विभिन्नता कहलाती है। अब बात करते हैं अगला टॉपिक अनुवांशिकी क्या है। तो देखिए विज्ञान की जिस शाखा में अनुवांशिकी और विभिन्नता का जब अध्ययन हम लोग करते हैं ना तो इसी प्रकार के अध्ययन अनुवांशिकी कहलाती है। अब बात आती है अगला जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, देखिएगा लिंग निर्धारण कैसे करते हैं। अच्छा मान लीजिए कि जरूरी नहीं है कि लड़का और लड़की अगर उसको देखने के बाद ही हम लोग लिंग निर्धारण करेंगे, ठीक है ना, ऐसा नहीं होता है। मतलब लिंग निर्धारण करने के लिए, ठीक है ना, उसका मतलब देखिए अब छोटा बच्चा होता है ना कि अब मान लीजिए छोटा बच्चा है तो सपोज मान लीजिए कि छोटे बच्चे तो ना लड़का ही दिखते हैं ना लड़की दिखते हैं, मतलब शकल सूरत से तो हम लोग लगभग अंदाजा लगा ही लेते हैं। बट लिंग निर्धारण करने के लिए मेंडल ने अपना एक प्रयोग बताया बहुत ही अच्छे ढंग से, उसको आगे भी समझना है, लेकिन फिलहाल अभी हम यहाँ पर एक संक्षेपण में बहुत ही अच्छे ढंग से मैं समझा देना चाहता हूँ। देखिए लिंग निर्धारण जीनी संरचना और लक्षण प्रारूप के हिसाब से होता है, ठीक है ना। जीनी संरचना क्या है भाई, जिसको इंग्लिश में कहते हैं जीनोटाइप, लक्षण प्रारूप को इंग्लिश में कहते हैं फीनोटाइप। बस ये ध्यान में रखिएगा, जीनी संरचना को जीनोटाइप और लक्षण प्रारूप को फीनोटाइप कहते हैं। अब यहाँ से उठकर आ जाइए यहाँ समझने के लिए। देखिए जनक किसे कहते हैं, जो जनन की प्रक्रिया में भाग लेते हैं। तो जाहिर सी बात है कि जनन की प्रक्रिया में, माने लैंगिक जनन की प्रक्रिया में दो ही अपोजिट जेंडर होंगे, एक तो मेल होंगे और दूसरा फीमेल होंगे। तो मेल और फीमेल दोनों तो अर्धसूत्री विभाजन करेंगे, चलिए हो गया। मान लीजिए कि मेल के अगर मेल है तो उसका एक्स वाई कोड याद रखिएगा, मतलब शुक्राणु एक्स वाई होता है, और फीमेल है तो उसके अंडाणु डबल एक्स होता है। तो अगर डबल एक्स देखने को मिलेगा तो लड़की है, और एक्स वाई देखने को मिलेगा तो समझ जाइएगा कि लड़का है। तो मेल क्या करेगा, इसके पास एक्स वाई है ना क्रोमोसोम, अगर मान लीजिए आधा आधा हिस्सों में बट गया तो एक्स अलग हो जाएगा और वाई अलग हो जाएगा, जाहिर सी बात है। चलिए ये अलग होगा। फिर फीमेल के अंडाणु से दो हिस्सों में बटेगा तो एक्स एक्स अलग हो जाएंगे। अब क्या होगा, कि जैसे कि लैंगिक जनन की प्रक्रिया और लैंगिक जनन की क्रिया विधि को मैंने आपको समझाया था कि उसमें क्या होता है ना कि शुक्राणु अंडाणु के साथ मिलता है, तभी जाकर के ना संतान और संतति का निर्माण होगा। तो यहाँ पर देखिए ये एक्स जो है ना, ये एक्स गर्भाशय में जाकर के इस अंडाणु से एक्स से मिलेगा। तो जाहिर सी बात है कि अगर मेल का अगर एक्स और वाई ये दोनों जब अलग होते हैं तो अगर एक्स जाकर के अंडाणु में मिल गया तो पहले से तो फीमेल के गर्भाशय में अंडाणु का सिक्रीशन हुआ है, तो जाहिर सी बात है कि उसके पास मात्र एक्स एक्स ही है, भले अलग अलग है लेकिन एक्स है। तो अगर आपका शुक्राणु एक्स वाला भाग जाकर के अगर इस एक्स से मिल गया तो डबल एक्स मिल करके क्या बनाएगा, लड़की बनाएगा, ठीक है, यानी कि लड़की पैदा होगी। अगर यही एक्स फिर इस एक्स के साथ जाएगा तो भी लड़की ही बनाएगी, ठीक है ना। लेकिन ये वाई, अगर वाई, अगर आपका शुक्राणु वाई वाला हिस्सा जाकर के उसके एक्स से मिल जाए तो एक्स प्रभावी होता है, इसलिए मैंने क्या कर दिया, पहले एक्स लिख दिया, या वाई एक्स भी लिख सकते हैं लेकिन एक्स लिख दिया। तो एक्स और वाई, अब आप इससे अंदाजा लगे कि मैंने थोड़ी देर पहले यही बताया था कि एक्स और वाई क्या होता है, लड़का। तो यहाँ अगर आपका वाई शुक्राणु जाकर के उसके एक्स अंडाणु से मिलता है तो एक्स और वाई मिलकर के क्या कर रहा है, कौन सा संतान को पैदा कर रहा है, लड़का, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर देखिए, फिर यहाँ पर ये एक्स है ना, फिर यही वाई जाकर के अगर एक्स के साथ अभिक्रिया कर रहा है, मतलब कि मिल रहा है और निषेचन की घटना हो रही है, तो फिर भी यहाँ पर एक्स और वाई यानी कि लड़का ही बन गया, देख रहे हैं ना। तो ये तो मैंने एग्जाम्पल के तौर पर समझाया कि कैसे निषेचन की घटना होती है और कैसे शुक्राणु अंडाणु के साथ मिलकर के किसी लड़का या किसी लड़की, मतलब बोले तो किस तरीके से हम लोग लिंग निर्धारण करते हैं, किस तरीके से जेंडर डिसीजन करते हैं और किस तरीके से जेंडर तय होता है कि लड़का होगा कि लड़की होगी, यही सब चीजें, ठीक है ना, देखने को मिलता है। और देखने के बाद हम लोग एक सही डिसीजन पर पहुंचते हैं कि लड़का होगा कि लड़की होगी। अब आइए यहाँ पर देखते हैं जीनोटाइप। तो जीनोटाइप क्या होगा, जीनी संरचना, क्या क्या जीनी संरचना देखने को मिलेगी, कौन सी संरचना देखने को मिले, तो देखने को मिला डबल एक्स डबल एक्स दो बार और एक्स वाई एक्स वाई दो बार, यानी कि लक्षण प्रारूप हमें क्या दिखाई दिया, माने डबल एक्स से क्या लक्षण मिला, डबल एक्स से लक्षण यही मिला कि लड़की है, और डबल एक्स वाई से लक्षण क्या मिला कि लड़का है। तो यहाँ पर देखिए आपको लड़की और लड़का का लक्षण मिला। तो I hope कि यहाँ तक जो भी कंसेप्ट समझाने की कोशिश की है आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए आगे की टॉपिक देख लेते हैं। तो अब जो हमारा अगला टॉपिक है ना वो है मेंडल का प्रभाव। देखिएगा बहुत ही शानदार तरीके से जो है ना Anuvanshikta और उससे होने वाले लंबाई और जो है ना नटखट होने का बहुत ही अच्छा मतलब जो है ना एक प्रूफ दिया है। तो यहाँ पर देखिए मेंडल का Anuvanshikta के नियम, या फिर इसको कह सकते हैं प्रथम नियम, या फिर इसको कह सकते हैं पृथक्करण का नियम। मतलब कि भले ही शब्द अलग-अलग हैं बट जितने भी शब्द हैं अलग-अलग हैं, लेकिन बात एक ही है। मतलब आप मेंडल के Anuvanshikta के नियम कहिए या प्रथम नियम कहिए या मेंडल के पृथक्करण का नियम कहिए, बात एक ही है। अब यहाँ थोड़ा सा मेंडल के बारे में थोड़ा सा जान ले और तब हम लोग समझेंगे कि ये Anuvanshikta को किस तरीके से अपने प्रैक्टिकल ऑफ लाइफ को बहुत ही अच्छे ढंग से समझाया है, मतलब प्रैक्टिकल करके समझाया है। देखिएगा ग्रेगर जॉन मेंडल, यानी बोले तो मेंडल का पूरा नाम ग्रेगर जॉन मेंडल, जिनकी जन्म हुई 1822 में और बेचारे अठारह सौ चौरासी में ही बेचारे मर गए। अब ऑस्ट्रिया देश के ब्रून नामक, ऑस्ट्रिया देश के ब्रून नामक स्थान में ईसाइयों के एक मठ पादरी हुआ करते थे, मतलब बोले तो पादरी मतलब एक पुजारी हुआ करते थे, ठीक है। आनुवंशिकी के जनक कहलाने लगे क्योंकि Anuvanshikta के बारे में इन्होंने बहुत ही अच्छे ढंग से रिसर्च किया और अपने प्रैक्टिकल को जो लोगों के बीच रखा, लोगों को ये विश्वास भी जगे कि सही बात है, ठीक है। अठारह सौ छियासठ में मटर के पौधों पर प्रयोग किया। अब आप कहेंगे कि सर मटर के प्रयोग पर, आ, मटर के पौधों पर इन्होंने प्रयोग करके और अपने biology का एक हिस्सा कैसे बन गए। तो मैं बता रहा हूँ ये मटर का प्रयोग क्यों किया, मटर के पौधों का ही प्रयोग क्यों किया। बिकॉज देखिए होता क्या है ना कि अगर हम हैं, चाहे आप हैं, चाहे जीवन में कभी कोई ऐसा व्यक्ति जो पढ़ लिख करके एक बहुत बड़ा साइंटिस्ट बने, तो जरूरी नहीं है कि पूरे जिंदगी के एपिसोड को जानने के लिए किसी व्यक्ति पर ही वो मतलब कहीं ना कहीं से मतलब जरूरी नहीं है कि वो किसी व्यक्ति पर ही प्रैक्टिकल करेगा। अच्छा एक बात बताइए, आपकी आयु अंदाज से कितना हो सकता है, मेरी आयु अंदाज से कितना हो सकता है? अब तो ऐसा नहीं है, अगर मान लो कि आज से 200 साल या 500 साल पहले लोग अगर 100-150 बरस जिया करते थे या 200 साल जिया करते थे, ठीक है ना, तो मान के चलो कि उस समय सभी लोग ना 200 साल जिया करते थे, और अभी भी अगर हम लोग 60 से 70 या 80 साल अगर जी रहे हैं, लकली अगर 100 साल भी जी गए तो लगभग लगभग सब लोग भी लकली 100 साल जी रहे हैं। जिस तरीके से आपके साथ ऊपर वाले ने लक फिट किया, उस तरीके से दूसरे के साथ भी लक फिट किया। तो एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति का प्रैक्टिकल या फिर उसका लिंग निर्धारण करना या फिर उसके कहने का मतलब कि लंबा, लंबा होने का और नाटा होने का सबूत निकालने के तौर पर अगर वो पूरा दिन इंतजार करता कि इसका पूरा का पूरा लाइफ एपिसोड देख लें या 2-3 जनरेशन देख लें, तो ये संभव नहीं था। इसलिए इन्होंने क्या किया कि मटर के पौधे का प्रयोग किया। देखिए प्रयोग संख्या 1 में क्या इन्होंने दिखाया, मतलब जनक के तौर पर शुद्ध लंबा वाली एक मटर का पौधा ले लिया और शुद्ध बौना वाली, और एक खेत में इन दोनों तरह के मटर के पौधे को रोपण किया। अब जाहिर सी बात है कि जिस तरीके से लैंगिक जनन के दौरान शुक्राणु और अंडाणु का निषेचन होता है, उस तरीके से इसमें भी होगा। और इन्होंने इस तरीके से प्रैक्टिकल करके खुद से रिसर्च किया और लोगों के बीच बताने की भी कोशिश किया और समझाने की भी कोशिश किया कि कैसे कोई व्यक्ति लंबा हो जाता है अपने माता पिता का अनुवांशिक गुण लेकर के, और कैसे कोई लड़का बौना हो जाता है अपने माता पिता का गुण लेकर के, ठीक है ना। और ये जरूरी नहीं है कि सिर्फ माता पिता का ही गुण उसके बच्चों में जाता है, ऐसा नहीं होता है। ये भी हो सकता है कि अगर मान लीजिए कि लड़का के दादाजी मतलब उसके पापा के पापा उसके दादा लगेंगे, तो जरूरी नहीं है कि अगर माँ बाप दोनों अगर लंबे हैं तो लड़का लंबा ही होगा, ये जरूरी नहीं है, नाटा भी हो सकता है। तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि वो उसका लड़का नहीं है, ये कहना गलत है, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे समाज में ऐसा उत्पीड़न मतलब या ऐसी कमेंटबाजी मतलब मैं सुनता हूँ, या मान लीजिए कि दोनों गोरा है, मतलब हस्बैंड वाइफ बेचारा गोरा है, लड़का अगर काला पैदा हो गया तो लोग कहते हैं कि मतलब ये मतलब लड़का इसी का है कि किसका है, है ना। लेकिन ऐसा नहीं सोचना चाहिए। एक्चुअली क्या होता है ना कि कुछ अनुवांशिक गुण ऐसा होता है जो लड़का के दादा से चल करके उसके पापा में वो प्रभावी ना होते हुए उसी में रहता है और वो जाकर के अपना प्रभाव उसके बच्चों के ऊपर दिखा देता है। मतलब सपोज देखिए, थोड़ा सा समझिए, मैं इसे हट करके थोड़ा सा मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। जैसे सपोज मान लीजिए कि दादाजी हैं, ठीक है ना, दादाजी और दादाजी के लड़के हैं, ठीक है ना, लड़का है, ठीक है ना, और इनके लड़का से एक और लड़का पैदा हो रहा है। तो अगर दादाजी गोरे थे और ये काला है और इसकी लड़-, इसकी वाइफ भी काली मिल गई, ठीक है ना, काली मिल गई, और ये लड़का भी, लड़का भी काला है, ठीक है ना, तो जाहिर सी बात है कि लड़का, देखिए दादाजी गोरे थे, समझिएगा बात को, दादाजी गोरे थे और इनका लड़का जो है ये काला था, और शादी जब करने के लिए हम लोग गए तो भाई लड़का काला है तो लड़की भी काली मिल गई। अब इन दोनों के शरीर से जो बच्चा पैदा होगा जरूरी नहीं है कि काला ही होगा। अब ये हो गया बेचारा गोरा, <clears throat> समझिएगा। अब ये सबको डाउट होने लगा कि भाई ये लड़का इसी का है कि नहीं है, लेकिन ये कहना गलत है, ठीक है ना, बिकॉज ये दादाजी का जो अनुवांशिक गोरा होने का जो प्रभाव था ये लड़का के अंदर छिपा हुआ था, लेकिन जब इसका लड़का हुआ ना तो ये प्रभाव छोड़ दिया। इन द सेम वे कि कुछ ऐसे होते हैं प्रभाव जो पूर्वज से चल करके आकर के उसके संतान में होते हैं और फिर उसका जब संतान होता है तो वो प्रभाव छोड़ देता है, ठीक है ना। तो प्रयोग संख्या 1 और प्रयोग संख्या 2 के अनुसार इन्होंने जो लंबा और बौनापन का जो प्रैक्टिकल करके दिखाने की कोशिश किया कुछ इस तरीके से समझिए। देखिए ये शुद्ध लंबा माने अपने आप में शुद्ध लंबा और ये शुद्ध बौना ले लिया, और जिस तरीके से लैंगिक जनन की क्रिया विधि द्वारा शुक्राणु और अंडाणु का अर्धसूत्री विभाजन के दौरान एक और एक्स क्रोमोसोम जाकर के अगर एक्स अंडाणु के साथ मिल रहा है तो जिस तरीके से लड़की हो, हो रही थी, और जिस तरीके से वाई क्रोमोसोम मिल करके जाकर के एक्स क्रोमोसोम अंडाणु के साथ मिल रहा है तो लड़का हो रहा था। इन द सेम यहाँ पर भी शुद्ध लंबा और शुद्ध बौना वाला क्रोमोसोम की यहाँ पर क्या किया गया है, आ, मतलब अलग अलग करके समझाया गया है। यहाँ पर देखिए शुद्ध बौना तो कैपिटल टी से मेंडल ने दिखाया कि कैपिटल टी दोनों शुद्ध लंबा कहलाएगा, और शुद्ध बौना को स्मॉल टी से दिखा दिया यानी डबल टी। अब ये क्या होगा, अर्धसूत्री विभाजन यानी आधा आधा हिस्सों में बढ़ जाएगा। अब यहाँ पर क्या हुआ, कैपिटल टी इधर आ गया, कैपिटल टी इधर आ गया, यहाँ पर जो दो स्मॉल टी था वो भी अलग अलग हो गए। अब ये क्या हुआ, जब इन लोगों के बीच निषेचन होगा, मतलब जिस तरीके से लैंगिक जनन की क्रियाविधि द्वारा निषेचन हो रहा था, मान लीजिए पौधों के अंदर हुआ, तो देखा गया कि ये जो टी था, मतलब वृक्षारोपण के दौरान मटर के पौधे लंबे और बौने दोनों तरह के रोपण किए गए थे, लेकिन देखा गया कि बहुत सारे लंबे हो गए और बहुत सारे बौने हो गए। तो वही चीज यहाँ पर वो समझाने की कोशिश की, यहाँ पर समझिए, मान लीजिए कि ये इसके साथ जाकर के मिला तो यहाँ पर क्या हो गए, कैपिटल टी और स्मॉल टी, समझिएगा ध्यान से, तो कैपिटल टी और स्मॉल टी हो गए तो ये क्या हो गए, संकर लंबा हो गए, समझिएगा क्या हो गया, संकर लंबा, यानी कि टी प्रभाव डालेगा और ये स्मॉल टी को दबा देगा, तो ये संकर लंबा हो गए, क्या हो गए, संकर लंबा हो गए। अब यहाँ पर फिर यही टी इस टी के साथ मिला, ये भी संकर लंबा हो गए, फिर ये टी इस टी के साथ मिले, ये भी संकर लंबा हो गया, फिर ये टी इस टी के साथ मिले, लो, मतलब एक शुद्ध लंबा और एक शुद्ध बौना का बहुत सारे, मतलब एक शुद्ध नहीं, मतलब शुद्ध बौना और शुद्ध लंबा का, मतलब शुद्ध लंबा और शुद्ध बौना का मटर के पौधों को लाइन बाय लाइन से जब रोपण किया गया तो देखा गया सारे के सारे संकर लंबा हो गए, मतलब एक भी बौना देखने को नहीं मिला, मतलब लगभग लगभग शुद्ध लंबा के बराबरी में सब लोग लंबे हो गए। ठीक है, अब क्या किया कि यही संकर लंबा को ला करके जनक मानते हुए दो हिस्सों में बांट करके फिर प्रयोग संख्या दो में देखा, मतलब उसी मटर के पौधे, यानी जो संकर लंबा थे ना, उसी मटर के पौधे को एक बार और खेती करके देखा मेंडल ने, और देखा तो उसमें भी क्या हुआ, अब उसमें भी इसी तरीके से निषेचन की घटना हुई। तो मान लीजिए कि ये संकर लंबा है ना, देख लीजिए ये संकर लंबा है, ये भी संकर लंबा है, अब ये दोनों के बीच होगी भाई घटना, अब देखना है क्या हो रहा है। अब यहाँ पर ये दो हिस्सों में बटा, ये भी दो हिस्सों में बटा। अब ये जो टी था ना, ये देखिएगा, ये जो टी था इस टी के साथ अभिक्रिया हुई, यानी संगलन की घटना हुई, निषेचन की घटना हुई, और ये टी इस टी के साथ मिला तो कैपिटल टी कैपिटल टी दो बार मिल गए, मतलब कि देखिए ये शुद्ध लंबा के समान होगा कि नहीं। तो फिर यहाँ आकर के सेकंड प्रयोग में देखा कि लो मैंने तो संकर लंबा बोया था, अब ये तो देख रहे हैं कि शुद्ध लंबा हो गया, फिर अपने पुराने जनक के समान और पुराने जनक के लंबाई के समान हो गए, तो ये हो जाएंगे शुद्ध लंबा। ठीक है, इस तरीके से फिर ये टी आकर के इस टी से मिला तो देखा कि लो ये हो गया संकर लंबा, संकर लंबा मतलब डुप्लीकेट लंबा, संकर लंबा। यहाँ देखिए कैपिटल टी स्मॉल टी, यानी कि टी कम प्रभावी होगा और कैपिटल टी बड़ा प्रभावी होगा, इसलिए ये संकर लंबा हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए इस टी को लिया तो फिर इस टी से अभिक्रिया हुआ तो फिर यहाँ पर संकर लंबा हो गए, लो संकर लंबा हो गए। लेकिन जब इस टी को इस टी के साथ हुआ तो देखो फिर शुद्ध बौना बन गए, यहाँ पर देखो शुद्ध शुद्ध बौना हो गए, देखे ना, मतलब सेकेंड प्रयोग में कुछ लंबा जो शुद्ध मिला, कुछ लंबा जो संकर डुप्लीकेट लंबा मिला, और कुछ बौना जो शुद्ध बौना मिला। मतलब यहाँ आप देख सकते हैं कि पहले प्रयोग में कैसा था, पहले प्रयोग किया गया शुद्ध लंबा और शुद्ध बौना को तो सिर्फ संकर लंबा मिला, और सेकंड प्रयोग में किया गया संकर लंबा को लेकर के, और दोनों के बीच निषेचन की प्रैक्टिकल देखी गई, दोनों में मतलब संकर लंबा और संकर लंबा की पौधे को रोपण किया गया, तो खेती के दौरान देखा गया कि जो मटर के पौधे हुए हैं वो कुछ शुद्ध लंबा हो गए, कुछ संकर लंबा हो गए, कुछ शुद्ध बौना हो गए। तो आई होप कि इस बायोलॉजी टॉपिक को जो मैंने लास्ट में और इस टॉपिक को बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने जो समझाने की कोशिश किया आपको समझ में आ गया होगा। बायोलॉजी का ये लास्ट टॉपिक आपसे एग्जाम में पूछता है। ये बायोलॉजी का लास्ट टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपके समाज में मतलब रहकर लंबा और बौना अगर कोई बच्चा हो रहा है तो उसको समझाने के लिए भी, या आस पड़ोस के लोगों को मतलब त्वचा का रंग देख करके, या मान लीजिए कि किसी की शादी हुई है, ठीक है ना, और उसका बेटा या बेटी उसके माँ बाप से अलग हैं, उसके कंफ्यूजन को दूर करने के लिए कंसेप्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। तो इस कंसेप्ट को आप अपने तक नहीं रखिए, अपने दोस्तों में भी जरूर शेयर कीजिए। तो आई होप कि ये बायोलॉजी का पूरा का पूरा एपिसोड जो मैंने समझाने की कोशिश किया आपको बहुत ही अच्छे ढंग से समझ में आ गया होगा। तो चलिए बिना देर किए हम इस चैप्टर को यहीं पर समाप्त करते हैं। पूरा का पूरा बायोलॉजी चैप्टर समाप्त हो गया। अब आप एग्जाम की तैयारी अच्छे ढंग से करके जाइए और एग्जाम दीजिए। बेस्ट ऑफ लक। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।